मैनपुरी कौन है यहाँ मैनपुरी से? हेलो, गुड आफ्टरनून, नमस्कार एवरीवन। हाँ जी, चलिए पहले तो अपने अपने ग्रुप में बेटा शेयर कर दीजिए कि क्लास शुरू हो गई है, फिर आगे बात करते हैं। यस, आ जाओ बेटा जल्दी से। बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर, बहुत ही डिमांडिंग चैप्टर, बच्चों की लगातार डिमांड आ रही थी मैम biotechnology biotechnology biotechnology. कुछ बच्चों ने कल कमेंट किया कि मैम ह्यूमन फिजियोलॉजी क्यों छोड़ दिया, ह्यूमन फिजियोलॉजी पहले कंप्लीट कराइए। तो बेटा मैं आपसे ये कहना चाहती हूँ कि ये हफ्ता यानी कि सैटरडे संडे हम बायोटेक कर लेते हैं, अगले हफ्ते बेटा मैं आपका human physiology back back to pavilion आ जाएंगे हम लोग, ठीक है। तो ये हफ्ते हम लोग बायोटेक एक बार खत्म कर देते हैं क्योंकि बच्चों की काफ़ी डिमांड थी। इंपॉर्टेंट तो बेटा ये है ही। अगर मैं NEET 2019 की बात करूं तो आपके सिर्फ इस एक चैप्टर से, एक यूनिट से, biotechnology एक छोटी सी यूनिट, छोटी सी यूनिट है, ठीक है, जिसके अंदर दो छोटे छोटे चैप्टर्स हैं, biotechnology principles and processes and applications of biotechnology. अच्छा, दूसरी बात मैं आपको बताना चाहती हूँ, ये चैप्टर उतना हवा है नहीं जितना तुमने बना करके रखा हुआ है, इतना सिंपल चैप्टर है ये। दूसरी बात, यहाँ से बहुत ही लिमिटेड क्वेश्चंस आते हैं और वो ही आएंगे, उससे बाहर कुछ नहीं आएगा, है ना। बहुत ही इजी चैप्टर, बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर। NEET में बेटा 2019 में इन दो चैप्टर्स से मिला के, मतलब biotechnology यूनिट से बेटा आपके आठ क्वेश्चन आए थे। कैन यू बिलीव, आठ आठ क्वेश्चन मतलब बत्तीस नंबर, सोचो बत्तीस नंबर। यस, चलिए तो सबसे पहले राधे राधे, राधा यादव आई है कि नहीं, चलिए बताओ। यस, राधे राधे पहले तो सबको, हाँ गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून, नमस्कार, वालेकुम अस्सलाम बेटा, जो बच्चे लिख रहे हैं उनके लिए। ओहो, राधा यादव, राधे राधे बेटा, <laughs> जय श्री राम। और बोलो, निवारी, निवारी क्या है भैया? हाँ, आ हा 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 हा, ठीक है, जल्दी से आ जाइए। Rishi, M K official, Vaishali, miss exception, Nihit. एक तो ये लाल रंग से तुम लोगों ने जो अपने नाम चमका रखे ना बेटा, नहीं दिखाई दे रहे हैं बड़ी मुश्किल से। हाँ, विशाल, राज, दिनेश, करुणा, श्वेता, विनोद, महेश, कल्पना, श्रेया, रीनू, अरुण, मुस्कान, राधा जी। चलो यहीं देख लेते हैं भैया, वहां तो ना दिख रहे तुम्हारे नाम, इसी में देख लेते हैं। Okay fine. Milan, Navya, Sandeep, senior life study, Nidhi, Rajasthan blogger, Ranjana, Raveena, Hansraj, Santosh, अच्छा, ऐसा लग रहा है बहुत अरसे बाद आपकी क्लास हो रही है, ठीक है। हाँ अंकित सिंह, ये तुम्हारा प्यार है भैया जो हमें इतना क्लोज रखे हुए है इतनी दूरी के बाद भी। हाँ Arohi, Ankita, Ankit, Shivani, Krishna, Sita, Divya, Satyam, doctor Priyanka Maurya, okay, knowledge, Pallavi, dream doctor, emotional damage, काय काय। एक तो तुम लिख रहे हो जय श्री महाकाल, बेटा जो महाकाल के भक्त होते हैं ना वो इमोशनली इतनी जल्दी डैमेज नहीं होते हैं, है ना। तो इमोशनली स्ट्रांग एक बार को अपना नाम लिखोगे तो ज्यादा अच्छा लगेगा। Mohammad Kaif, hello, then engineer Sahil भैया, आरती कुमावत, डी भाई फैक्ट, महेश गहलोत, विशाल, कुलदीप, एम के ऑफिशियल, आर्यन त्रिपाठी, ओहो नमस्ते बेटा, महावीर, कृष्णा, कान्हा जी, संतोष, दिनेश, शीबा, शालिनी, रंजना, रैपर, नदान एमबीबीएस, अजय, नेहा, महेन, कीर्ति, अविनाश, नंदिनी, देन है अपनी सीनियर लाइफ स्टडी, मैं बढ़िया, बिल्कुल बढ़िया, सुशांत, मिस्टर राज, रूबा, जिशान, नितिन, अंजलि, कैफ, यश, विशाल, मोहम्मद सईद, राजस्थान भैया बहुत हो गया, ठीक है, अमर, प्रवीण भैया, या तो हम नाम ले लें या हम पढ़ा लें, तो मुझे लगता है तुम लोग भी पढ़ाने पे ज़्यादा जोर दोगे, नहीं कि मैडम पढ़ा लो, नाम वाम तो नाम में तो क्या ही रखा है। और जिसने ऐसा बोला था ना नाम में क्या ही रखा है, वो भी नीचे अपना नाम लिख के गया था, विलियम शेक्सपियर, है ना। चलिए, yes, good morning, good afternoon, नमस्कार, हेलो, वालेकुम अस्सलाम। चलिए शुरू करते हैं बेटा जैव प्रौद्योगिकी सिद्धांत एवं प्रक्रम। और जैसा कि मेरी आदत है किसी भी चैप्टर को शुरू करने से पहले उसका वेटेज बताने की, तो NEET 2019 की अगर मैं बात करूं बेटा, जो कि मुझे लगता है बहुत ही इंपॉर्टेंट ईयर था क्योंकि वो एम्स का आखिरी साल था, है ना। NEET 2019 में जैव प्रौद्योगिकी इकाई से बेटा, जैव प्रौद्योगिकी जो इकाई है जिसके अंदर आपके दो चैप्टर्स आते हैं, दो अध्याय आते हैं, एक तो जैव प्रौद्योगिकी सिद्धांत एवं प्रक्रम, दूसरा आता है बेटा जैव प्रौद्योगिकी के उपयोग, है ना, या अनुप्रयोग। तो इस इकाई से बेटा आपके आठ क्वेश्चन आए थे, है ना। इससे कितने आए थे आपके? आठ प्रश्न आए थे। तो हल्के में लेने वाला ये चैप्टर बिल्कुल भी नहीं है। भारी में इसलिए मत लेना क्योंकि मैं पढ़ा रही हूँ, है ना। मुझे खुद पर बहुत भरोसा है, तुम्हें मुझ पर भरोसा होना चाहिए, है ना। तो जल्दी से लिख दो, अगर मुझ पर भरोसा है तो पहले तो एक बार थम्स अप करो, दूसरा लाइक करो जाकर के। यस मैडम, आप पे भरोसा है, आप हो तो इस चैप्टर से हमारा एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। इसके बाद बेटा मैं आपको विकास और मानव स्वास्थ्य रोग पढ़ाऊंगी, क्योंकि वो भी दो ऐसे चैप्टर हैं जिनका बच्चों को एक क्विक रिवीजन चाहिए, है ना। चलो तो हाँ जी कान्हा जी, ठीक है। तो इस हफ्ते बेटा हम लोग करेंगे ये दो biotechnology कंप्लीट करेंगे, आ, एक चैप्टर आज एक कल।
अगले हफ्ते बेटा हम लोग एक दिन पढ़ेंगे एवोल्यूशन, एक दिन पढ़ेंगे मानव स्वास्थ्य रोग, ठीक है। और मैं बता दूं बेटा ट्वेल्थ में बेशक चैप्टर्स कम है, लेकिन जितने चैप्टर्स हैं उनका वेटेज बहुत ज्यादा है। अगर मैं बायोटेक की बात करूं, बोल रही हूँ यहाँ पे मिनिमम बेटा यहाँ से पांच से आठ प्रश्न आते हैं, ठीक है। अगर मैं बात करूं आपके एवोल्यूशन की तो मिनिमम दो, तीन, मैक्सिमम पांच क्वेश्चन आते हैं। हेल्थ एंड डिजीज की बात करूं तो मिनिमम दो, मैक्सिमम चार क्वेश्चन आते हैं। ह्यूमन रिप्रोडक्शन और रिप्रोडक्टिव हेल्थ, हाँ जी रोहित जी स्वागत है। हाँ, ह्यूमन रिप्रोडक्शन और रिप्रोडक्टिव हेल्थ दोनों को मिलाकर के मिनिमम तीन और मैक्सिमम छह क्वेश्चन आते हैं। तो ये बेटा बेशक कम है चैप्टर्स आपके छह, एनिमल हस्बेंड्री छोटा सा पार्ट है, लेकिन उस छोटे से पार्ट से बेटा दो क्वेश्चन आते हैं। सोचो सिर्फ पशुपालन से आपके दो क्वेश्चन आते हैं, तो हल्के में लेने लायक बिल्कुल भी नहीं है और इजी बहुत है, ठीक है। तो इस इजी पार्ट को बेटा हम शुरू करते हैं कवर करना। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि आज हम पढ़ने क्या वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे भैया परिचय की, कि जैव प्रौद्योगिकी होती क्या है। फिर हम बात करेंगे जैव प्रौद्योगिकी के प्रकार कितने हैं, दो प्रकार की होती है जैव प्रौद्योगिकी, है ना। जैव प्रौद्योगिकी के प्रकार कितने प्रकार की होती है जैव प्रौद्योगिकी। फिर बेटा हम बात करेंगे थोड़े से इसके इतिहास की। इतिहास के बाद बेटा हम बात करेंगे जैव प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में उपयोग होने वाले उपकरण कौन-कौन से हैं, कौन-कौन से टूल्स की मदद से हम biotechnology करते हैं, ठीक है। जैव प्रौद्योगिकी के उपकरण कौन से हैं, उस उपकरण में बेटा हम तीन चीजें पढ़ेंगे, एंजाइम्स, फिर हम बात करेंगे संवाहक की, और फिर हम बात करेंगे परजीवी की, ठीक है। ये हो गए आपके उपकरण, है ना। फिर हो गए बेटा आपके कॉम्पिटेंट होस्ट, है ना, एक होस्ट परजीवी। फिर बेटा हम बात करेंगे आपके आर डीएनए टेक्नोलॉजी या पुनर्योगज डीएनए तकनीक की प्रक्रिया क्या है, ठीक है। एक बार मुझसे ये चैप्टर पढ़ के देख लो, ठीक है, एक बार मुझसे ये चैप्टर पढ़ के देख लो, उसके बाद लिख के ले लो, ले लो, समझ में आ जाएगा। और इस चैप्टर से संबंधित आपके कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। और मैं क्या गारंटी दूं बता दो, ठीक है। बायोमोलिक्यूल्स के कुछ पीवाईक्यूज में डाउट है, ठीक है मिलन, मैं आज तो अपना प्राणी जगत का पीवाईक्यू वाला सेशन आएगा, कल वाली क्लास में बायो बायोमोलिक्यूल्स का पीवाईक्यू है, तो उसमें मैं सारे पीवाईक्यूज कवर कर लूंगी, तो I hope फिर कोई डाउट नहीं रहेगा, ठीक है मिलन, ओके। चलिए, तो थम्स अप बच्चों के आ चुके हैं, बच्चे आर सुपर एक्साइटेड। हाँ, तीस दिन में 200 प्लस NEET क्वालिफाई करना है, 200 प्लस तो अकेले बायो पढ़ के ही आ जाएगा। चलो तो बात करते बेटा जैव प्रौद्योगिकी की। तो जैव प्रौद्योगिकी तो हिंदी का टर्म है, लेकिन biotechnology इंग्लिश का टर्म है। और ये जो biotechnology बेटा टर्म है, ये biotechnology शब्द किसने दिया था? ये दिया था आपके कार्ल एरेकी ने। किसने दिया था ये शब्द आपका? कार्ल एरेकी ने। ठीक है, छोटी सी बात, यहां से प्रश्न नहीं आएगा, पहली बात। दूसरा, जैव प्रौद्योगिकी के जनक किन्हें कहा जाता है? इनके पिताजी कौन है? तो इनके पिताजी हैं आपके पॉल बर्ग। ठीक है, क्यों कहा जाता है बेटा जैव प्रौद्योगिकी के जनक पॉल बर्ग को, अभी हम उस पर भी बात करेंगे। अब जैव प्रौद्योगिकी होती क्या है? मैम आप मस्त पढ़ाते हो, सचिन सैनी, धन्यवाद। ठीक है, वैसे मुझे पता है ये बात, हाँ? कुछ वो बताओ जो मुझे नहीं पता है। हाँ, तो <laughs> biotechnology शब्द दिया था कार्ल एरेकी ने, और इनके पिताजी कौन है? इनके पिताजी हैं अपने पॉल बर्ग अंकल। ठीक है, अब जैव प्रौद्योगिकी होती क्या है? When I write the term biotechnology, अगर मैं शब्द लिखती हूँ बेटा biotechnology, तो सीधी सी बात है, दो शब्दों से मिलकर के बना है, जैव और प्रौद्योगिकी। जब बेटा हम बात करते हैं जैव की, तो बायो जीव की सबसे छोटी इकाई क्या है? जग जाहिर बात है, जीव की सबसे छोटी इकाई है आपकी सेल, यानी कि कोशिका। ठीक है, और प्रौद्योगिकी क्या है ये तो सबको पता है। ऐसा बोलते हैं कि अगर भीड़ में ऐसे पत्थर मारो तो किसी ना किसी इंजीनियर पे ही जाके गिरेगा, है ना, इतने इंजीनियर हैं आज की डेट में। तो ये बेटा इंजीनियर इंजीनियर करते क्या हैं? इंजीनियर इंजीनियरिंग करते हैं। ठीक है, वो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके आ, कुछ भी चीज नहीं बनाते हैं। तो टेक्नोलॉजी मतलब क्या होता है बेटा? कुछ भी जोड़ना तोड़ना, कुछ भी उसमें मतलब करना। जैसे घर में क्या होता है, एक छोटा सा बच्चा होता है, मेरे घर में भी अभी एक है ना, अभी वो लेकिन कुछ ज्यादा ही छोटा है, वो कुछ उठाता कुछ, एक लिख रहा है मैम आप बहुत बुरा पढ़ाती, ये नहीं पता होगा आपको। <laughs> हाँ, ये थोड़ा नया हो गया यार, चलो तो मैं सुधारने की कोशिश करूंगी। हाँ जी, तो घर में एक छोटा बच्चा होता है, तो उसको जब थोड़ा सा वो खेलने लग जाता है तो उसको खिलौने लाके दिए जाते हैं, हाँ या नहीं? उसको खिलौने लाके दिए जाते हैं। उसके बाद बेटा वो एक दो दिन तो उससे खेलता है, उसके बाद वो क्या करता है, वो उस खिलौने को तोड़ना चाहिए। अगर लड़का है तो घर में अक्सर उसको कार लाके दी जाती है, लड़की है तो अक्सर उसको एक डॉल ला करके दी जाती है। जो भी आपने ला करके दिया, सपोज आपने कार ला के दी है, तो वो क्या करेगा, एक दो दिन तो उसे चलाएगा रिमोट से, जैसे आप बोलोगे वैसे दौड़ाएगा। तीसरे दिन जब आप इधर उधर होगे, वो क्या करेगा, सबसे पहले रिमोट खोलेगा, उसके सेल निकालेगा, फिर रिमोट में अगर कुछ और निकालने लायक होगा तो कोशिश उसको भी निकालने की करेगा। उसके बाद वो क्या करेगा, फिर वो कार का एक एक दरवाजा खोलेगा, सबसे पहले कार के अंदर की वो बैटरी निकालेगा जिससे वो चल रही थी, क्योंकि वही इजीली निकलती है ना। फिर वो उसकी डिग्गी खोलेगा, उसका दरवाजा खोलेगा, उसकी सीट उखाड़ेगा, कुछ भी करेगा। तो जब बच्चे घर में ये कलाकारी करते हैं तो माँ बाप के मुंह से सबसे पहला शब्द एक ही निकलता है, चाहे माँ बाप कितने भी पढ़े हों, चाहे माँ बाप अनपढ़ हों, लेकिन उनके मुंह से एक शब्द जरूर निकलता है, ये बड़ा होके क्या बनेगा, जल्दी बताना, ये बड़ा होके क्या बनेगा? हम्म, ये बेटा बड़ा होके बनेगा इंजीनियर। ठीक है, तो इंजीनियर कौन होता है? जो कुछ भी तोड़ता जोड़ता है, है ना। चलिए, तो प्रौद्योगिकी मतलब क्या होता है बेटा, इसमें आप कुछ ना कुछ तोड़ना या जोड़ना, ऐसा कर रहे हो, ठीक है। मैं एकदम सिंपल लैंग्वेज में भी समझा रही हूँ। अब बेटा सेल के अंदर आप ये प्रौद्योगिकी लगा रहे हो, आप कार के अंदर नहीं लगा रहे हो, ठीक है, आप डॉल के अंदर नहीं लगा रहे हो, आप लगा रहे हो सेल के अंदर। अब सेल के अंदर क्या होता है, तो सेल के अंदर या तो स्वयं पूरा सेल हो सकता है स्वयं, या बेटा इसका कोई सेल ऑर्गेनल हो सकता है, यानी कि इसका कोई कोशिकांग हो सकता है, ठीक है। या तो स्वयं पूरी कोशिका हो सकती है, या कोशिका के अंदर उपस्थित कोई अंग होगा जिसको हम कोशिकांग बोलते हैं, सेल ऑर्गेनल हो सकता है, या बेटा इसके अलावा कोई उसका बायोमोलिक्यूल हो सकता है जो कि सेल के अंदर प्रेजेंट है, है ना, जिसको हम क्या बोलते हैं, जैव अणु। अब सेल के अंदर कौन कौन से जैव अणु हैं, इसमें बेटा मेनली हम बात करते हैं डीएनए या आरएनए की, क्योंकि अगर आप किसी भी सेल का डीएनए आरएनए बदल देते हो तो उसका पूरा काम करने का तरीका ही बदल जाता है। जो डीएनए बनाओगे उस हिसाब से आरएनए, उस हिसाब से प्रोटीन बनेगा, और जो प्रोटीन बनेगा उस हिसाब से उसका कार्य बदलेगा, है ना। तो जैव प्रौद्योगिकी होती क्या है, किसी सेल या सेल ऑर्गेनल या बेटा बायोमोलिक्यूल। मैम एक बार एटी का पूरा फुल फॉर्म बता दो। अरे यार किसी को एटी वाली हरकतें तो करने दो तब मैं करती हूँ। ओके ठीक है, एनसीईआरटी कवर करो प्लीज। बेटा लिख के ले लो मैंने क्या बोला, एक बार मुझे पढ़ा लेने दो, फिर एनसीईआरटी तुम्हारी एक एक लाइन कवर हो जाएगी, चिंता मत करना, ठीक है। तो किसी कोशिका या कोशिकांग या उसके अंदर उपस्थित किसी जैव अणु के साथ अगर आप किसी भी तरीके की तकनीक का इस्तेमाल करते हैं तो उसका क्या मतलब है बेटा, उसका मतलब है biotechnology. क्लियर है? ठीक है, कितनी सिंपल सी चीज है। यही चीज बेटा डेफिनेशन के फॉर्म में आपकी एनसीईआरटी में दी हुई है कि क्या है जैव प्रौद्योगिकी। किसी भी कोशिका कोशिकांग, बेटा डीपीपी मिलेगी जब इसका पीवाईक्यू होगा उसमें, ठीक है। किसी भी कोशिका या कोशिकांग या उसके अंदर उपस्थित किसी जैव अणु के साथ यदि आप कुछ भी काटना छाटना जोड़ना घटाना करते हो, उसके साथ अगर आप किसी तरीके की टेक्निक का इस्तेमाल करते हो तो वो हो गई आपकी biotechnology. बस खत्म, ज्यादा हमें यहाँ पे बात करनी नहीं है। अब हम बात करेंगे कि जैव प्रौद्योगिकी कितने प्रकार की होती है। तो जैव प्रौद्योगिकी बेटा दो प्रकार की होती है। एक होती है आपकी परंपरागत, परंपरागत या पुरानी जैव प्रौद्योगिकी जिसको हम बोलते हैं ट्रेडिशनल या ओल्ड biotechnology. दूसरी हो गई बेटा आपकी आधुनिक या नई जैव प्रौद्योगिकी, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं मॉडर्न biotechnology और न्यू biotechnology, ठीक है। तो जैव प्रौद्योगिकी दो प्रकार की होती है। अभी दो प्रकार क्या है ये भी तुम्हें पता है, कुछ मैं नया नहीं पढ़ा रही हूँ, तुम्हें सब पता है, बस तुम्हें इस चैप्टर को पढ़ने का तरीका नहीं आता है, ठीक है। एनसीईआरटी के हिसाब से बेटा अगर तुम इस चैप्टर को पढ़ोगे तो लिख के ले लो, तुम्हें कुछ समझ में नहीं आएगा, लेकिन एक बार मेरे हिसाब से पढ़ लो तो पूरी एनसीईआरटी तुम्हें समझ में आएगी, बस तुम्हें एक बार एनसीईआरटी को रीड करना है।
ठीक है, तो पुरानी जैव प्रौद्योगिकी क्या है और नई जैव प्रौद्योगिकी क्या है। नई तो बेटा आज की डेट में हम कर ही रहे हैं। होता क्या है इसमें, अगर आप किसी भी तरीके से कोशिकांग में कोई, या हम बात करते हैं डीएनए में आपने कोई बदलाव किया, हमने क्या बोला, हम जैव प्रौद्योगिकी में कोशिका या कोशिकांग या बेटा किसी जैव अणु में कुछ बदलाव करते हैं। सपोज आपने उसके डीएनए में कोई बदलाव किया, ठीक है। अब डीएनए में बदलाव करने का एक सबसे अच्छा एग्जाम्पल लेते हैं कि आपने एक कुत्ते की नई ब्रीड बनाई, ठीक है, आपने दो अलग-अलग कुत्तों के बीच में इंटरकोर्स कराया और आपने उसकी एक नई ब्रीड बनाई कि, और आपने ये सोचा कि यार मैं ये वाला जो कुत्ता बना रहा हूँ ना, जैसे आपने एक कुत्ता लिया, वो कुत्ता दिखने में बहुत अच्छा है, खूब अच्छा, मोटा ताज़ा एकदम खूब अच्छा खासा है, ठीक है, उसका बिल्ड अच्छा है, इतना अच्छा बिल्ड है कि लोग उसे देख करके डर जाएंगे, है ना, ठीक है। दूसरा, वो उसका फर बहुत अच्छा है, ठीक है, उसका फर बड़ा बड़ा है, शाइन है उसके फर में, कुत्ते के में, ठीक है। तो आपने उस कुत्ते की क्या क्वालिटी देखी, दो क्वालिटी देखी, एक कि वो बिल्ट अच्छा है उसका, ठीक है, मैं अगर इसका प्रोडक्ट बनाऊंगा तो मेरा जो कुत्ता है उससे देख के दुनिया डर जाएगी, है ना, जल्दी कोई घर में मेरे चोरी करने नहीं आएगा। दूसरा आपने क्या देखा कि इसका फर की क्वालिटी बहुत अच्छी है, ठीक है, इतना शाइन है इसके फर में, दो चीज, ठीक है। वहीं आपने दूसरा कुत्ता देखा, दूसरे कुत्ते के कान बहुत अच्छे हैं, तो आपने क्या सोचा यार मेरे को अब वो अलग अलग है और आप दोनों अफोर्ड नहीं कर सकते अपने घर में, तो आपको एक कुत्ता चाहिए और आपने उसको बनाने के लिए क्या किया, आपने दो अलग अलग कुत्तों के बीच में मीटिंग की, जिसमें आपने ये सोच करके इनके बीच में मीटिंग कराई कि ये वाला कुत्ता तो छोटा है, है ना, इसका फर भी छोटा है, ऑल्दो शाइन इसमें भी है लेकिन इसका फर छोटा है, पर इसके कान बहुत अच्छे हैं, तो मुझे एक ऐसा कुत्ता चाहिए जिसमें ये तीन लक्षण हो, और भी उनमें और भी बहुत सारे लक्षण होंगे अलग अलग कुत्तों में, लेकिन उसने ये सोच करके उनके बीच में मीटिंग करवाई कि मुझे एक ऐसा कुत्ता चाहिए जिसके कान भी बड़े बड़े हों, ठीक है, उसका फर भी खूब बड़ा और शाइनी हो और उसका बिल्ट भी अच्छा हो। ऐसा सोच करके बेटा आपने उनकी मीटिंग कराई, लेकिन आपने वो मीटिंग कराने के बाद जो तीन लक्षण सोचे थे वो तीनों उसमें आए, इस बात की कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि आपने क्या किया है, आपने परंपरागत मीटिंग कराई है, आपने उसके डीएनए में बदलाव तो किया लेकिन उस डीएनए में बदलाव उस हिसाब से नहीं हो पाया जैसा आपने चाहा था वो। तो परंपरागत या आद, जो पुरानी जैव प्रौद्योगिकी है इसमें क्या होता है, आज भी बेटा गांव में किसान जो गाय की नई ब्रीड बनाने की कोशिश करता है, जो गाय नई बनाने की कोशिश करता है कि इन इन गाय और सांड के बीच में मीटिंग कराओ तो हमारी आने वाली गाय उससे अच्छी होगी, है ना। लेकिन हमेशा किसान को अपने हिसाब से अपने अनुकूल गाय मिल जाए या जो सोच करके उसने मीटिंग कराई थी वो ही गाय मिल जाए, इसकी कोई गारंटी नहीं है। और जहां बात आती है गारंटी नहीं है, वो है आपकी बेटा परंपरागत या पुरानी जैव प्रौद्योगिकी। समझ में आया? थम्स अप करते चलना, कोई फालतू कमेंट्स मैं नहीं देख रही हूं अभी, ठीक है। तो यहाँ पे बेटा क्या होता है, यहाँ पर वांछित जीन के साथ वांछित जीन पहली बात तो आ भी सकते हैं, नहीं भी आ सकते हैं। राइट और रॉन्ग का मतलब क्या है कि हो सकता है आपने जो सोचा था वो जीन अगली पीढ़ी में चले जाएं, हो सकता है नहीं जाएं, पहली बात। दूसरा, यहां पर अवांछित जीन जो आप नहीं चाहते थे उनके भी आने की संभावना है और हो सकता है नहीं आए। ठीक है, ये होता है बेटा आपकी पुरानी या परंपरागत जैव प्रौद्योगिकी, जिसमें आपने दो अलग-अलग ब्रीड को मिला करके एक नई ब्रीड बनाने की कोशिश की। अब वो कोशिश आपकी पूरी तरीके से सफल हुई इसकी कोई गारंटी नहीं है। जैसे एक छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं मधुमेह का। किसका एग्जाम्पल लेते हैं बेटा हम? मधुमेह का। सबको पता है मधुमेह क्या होता है बेटा? मधुमेह होता है आपका डायबिटीज मेलाइटस। ठीक है, किसकी कमी से होता है जल्दी से बता दो बेटा, मधुमेह किसकी कमी से होता है? तो आप सबको पता होगा ये होता है बेटा आपके इंसुलिन हार्मोन की कमी से। किसकी कमी से होता है? ये होता है बेटा आपके इंसुलिन की कमी से, है ना। तो मधुमेह होता है आपके इंसुलिन की कमी से, और इस इंसुलिन की कमी को पूरा करने के लिए, इंसुलिन तो हार्मोन है, हार्मोन बेटा, और ये पेप्टाइड हार्मोन है यानी कि प्रोटीन है, ठीक है, तो इसको बनाने के लिए डीएनए चाहिए, सीधी सी बात है, है ना। तो ये बेटा अगर किसी के शरीर में इंसुलिन नहीं बन रहा है, इंसुलिन नहीं बन रहा है, तो उस कंडीशन में उसने क्या किया, या तो बाहर से इंसुलिन लेगा, वो तो आज की डेट में है ना कि हमने आ, मतलब मॉडर्न biotechnology की मदद से कुछ हार्मोन्स आर्टिफिशियली बना दिए हैं, लेकिन पहले ऐसा नहीं था। पहले बेटा इस इंसुलिन की कमी को पूरा करने के लिए साइंटिस्ट ने क्या किया, इन्होंने कुत्तों का इंसुलिन निकाला। कुत्तों के पास भी पैनक्रियाज है, हाँ, अग्नाशय उनके पास भी है ना, उन्होंने उनके अग्नाशय से इंसुलिन निकाला और उस इंसुलिन को हमारे अंदर डाला, ठीक है, उस इंसुलिन को हमारे अंदर डाला। तो हमारे अंदर जो मधुमेह था वो तो कंट्रोल हो गया, क्योंकि इंसुलिन ने आके अपना काम किया। उसका काम क्या था? ब्लड में ग्लूकोज को कम करना, उसने वो काम किया। लेकिन उस इंसुलिन के साथ साथ कुछ ऐसी प्रोटीन्स भी हमारे शरीर में आ गई जो कि हमें नहीं चाहिए थी, और उसकी वजह से कुछ ऐसी रिएक्शंस हमारी बॉडी में हुई जिससे बहुत ही खतरनाक खतरनाक बीमारी हुई। This is what, this is पुरानी जैव प्रौद्योगिकी। ये क्या है बेटा? ये है पुरानी जैव प्रौद्योगिकी। हाँ, पिग से भी निकाला था, स्लॉटर हाउसेस से बेटा, सुअर से भी निकाला था, कुत्तों से भी निकाला था, सबसे निकाला था, ठीक है। तो ये है बेटा आपकी परंपरागत या पुरानी जैव प्रौद्योगिकी, जिसमें वांछित जीन आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता है, और अवांछित जीन भी आ सकता है, पूरी पूरी संभावना है, ठीक है। ये है आपकी पुरानी जैव प्रौद्योगिकी। अब नई जैव प्रौद्योगिकी क्या है? तो नई जैव प्रौद्योगिकी में बेटा यहां पर हमने क्या किया है, यहां पर हमने रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनाया। क्या बनाया यहाँ पर हमने? पुनर्योगज डीएनए बनाया, जिसको हम शॉर्ट में आरडीएनए लिख देते हैं, ठीक है। ये जो पुनर्योगज डीएनए है, इसमें हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि इसमें वांछित जीन ही आएगा, ठीक है, इसमें वांछित जीन आएगा ही आएगा, और अवांछित जीन की अगर बेटा मैं बात करूं तो वो इसमें नहीं ही आएगा, कंफर्म है। This is new biotechnology. ठीक है, तो हम दोनों में एक कॉमन एग्जाम्पल ले लेते हैं। यहाँ पर हमने इंसुलिन लिया, ठीक है, किससे लिया बेटा यहाँ पर हमने इंसुलिन, यहाँ पर हमने लिया इंसुलिन सुअर से या कुत्तों से, ठीक है, और उसको बेटा हमने डाल दिया मानव में। जबकि यहाँ पर बेटा हमने, यहाँ पर हमने ह्यूमुलिन बनाया। क्या बनाया बेटा? ह्यूमुलिन। ह्यूमुलिन एक तरीके का इंसुलिन है और ये ह्यूमुलिन बेटा हमने आरडीएनए तकनीक से बनाया। यहाँ पर इंसुलिन भी आपको मिल जाएगा क्योंकि हमने वांछित जीन वो लिया था जो इंसुलिन बनाने वाला है, और यहाँ पे कोई दूसरी चीज अंदर नहीं आएगी, लेकिन कोई अवांछित जीन अंदर ना आए इसके लिए भी दो कंडीशंस हैं, और उन्हीं दो सिद्धांतों पर बेटा आपकी ये पूरी जैव प्रौद्योगिकी आधारित है। ठीक है, तो अवांछित जीन ना आए उसके लिए बेटा दो सिद्धांत दिए गए हैं आपकी जैव प्रौद्योगिकी में, और वो सिद्धांत है पहला अनुवांशिक इंजीनियरिंग जिसको हम बोलते हैं जेनेटिक इंजीनियरिंग, और दूसरा है आपका केमिकल इंजीनियरिंग जिसको हम बोलते हैं रासायनिक अभियांत्रिकी। ठीक है, तो केवल वांछित जीन ही आपके शरीर के अंदर एंटर करें आधुनिक जैव प्रौद्योगिकी के हिसाब से, तो वो बेटा दो सिद्धांतों पर आधारित है। तो आपकी जैव प्रौद्योगिकी के दो ही सिद्धांत हैं, पहला आनुवांशिक अभियांत्रिकी, दूसरा रासायनिक अभियांत्रिकी। आनुवांशिक अभियांत्रिकी क्या होता है बेटा? आनुवांशिक अभियांत्रिकी का मतलब है, अरे रे मैं कहती हूँ ना एनसीईआरटी बहुत बेकार है इस चैप्टर में, मुझे तो बिल्कुल अच्छी नहीं लगती। पहला जेनेटिक इंजीनियरिंग का क्या मतलब हुआ बेटा यहाँ पे? आनुवांशिक अभियांत्रिकी का मतलब हुआ कि जेनेटिक मतलब आपने जीन्स के साथ पहले तो इंजीनियरिंग की, मतलब आपने जीन्स के अंदर कोई तो बदलाव कराया। जीन्स क्या है आपके? डीएनए। ठीक है, आपने डीएनए में बदलाव कराया, ये हो गया आपका आनुवांशिक अभियांत्रिकी। आपने डीएनए में अपने हिसाब से जीन इंट्रोड्यूस कराया। ठीक है, दूसरा है बेटा आपका केमिकल इंजीनियरिंग। केमिकल इंजीनियरिंग का क्या मतलब होता है? एक बार आपने डीएनए में अपने हिसाब से बदलाव करा लिया, उसके बाद उस पूरी प्रक्रिया के दौरान कोशिश आपको सिर्फ एक करनी है कि वो जो बदलाव हुआ है उसमें किसी भी प्रकार का, किसी भी प्रकार का कोई दूसरा रसायन, अब रसायन आपके जैव अणु सारे रसायन ही तो हैं, तो कोई भी दूसरे प्रकार का उसमें प्रोटीन या डीएनए या आरएनए मतलब नहीं जुड़ना चाहिए। ठीक है, हाँ श्रद्धा, इसीलिए बोलती हूँ कि अभी मेरे हिसाब से चलो। स्टैनली कोहेन 1973 नहीं है, नीलंबर 1972 है। ठीक है, तो केमिकल इंजीनियरिंग का क्या मतलब है कि पूरी प्रक्रिया के दौरान आपको प्रक्रिया के दौरान स्टेराइल कंडीशन मेंटेन करनी है। स्टेराइल कंडीशन का क्या मतलब होता है कि जो जीन के साथ आप खेल रहे हो स्टेराइल कंडीशन को बनाए रखना है, केवल वो ही जीन वहां पर रहें, इसके अलावा कोई भी जीन ना तो वहां आए ना उससे बाहर निकले। पीडीएफ आपको pw के ऐप पर मिलेगी। हेमराज चौहान, हाँ हंसराज चौहान। एक तो ये लाल रंग से नाम हटाओ यार, लाल रंग पता नहीं इतना क्या तुम्हें प्यारा लग रहा है। हाँ क्लियर है बेटा? तो आपकी जैव प्रौद्योगिकी के दो ही सिद्धांत हैं। मैम हिंदी में लिखिएगा प्लीज। तो हिंदी है बेटा आपकी आनुवांशिक अभियांत्रिकी, हिंदी में ऑलरेडी आपकी बुक में लिखा हुआ है इसलिए मैंने नहीं लिखा। आनुवांशिक अभियांत्रिकी, और दूसरा है बेटा आपका रासायनिक अभियांत्रिकी। अच्छा मुझे ना आपके शुरुआत के बस डेढ़ घंटे सीरियस चाहिए, सिर्फ डेढ़ घंटे, उसके बाद तो सब हवा में हो जाएगा, तुम लोगों को पता ही नहीं लगेगा, इतना इजीली तुम्हें ये चैप्टर समझ में आने वाला है। ठीक है, थम्स अप कर दो जल्दी से। हाँ बिल्कुल, बहुत ही अच्छी बात है बेटा, कमेंट्स मत करो जिसको सच में, हाँ तो पिंक भी नहीं दिख रहा है हंसराज, पिंक भी नहीं दिख रहा है। Praveen yes, Arohi, Kanchan, Sindhu, eleventh NEET Hindi medium का बैच कब आएगा बेटा? सब लॉन्च जैसे ही होगा, आप लोगों के पास ही न्यूज़ आनी है, आप ही लोगों में वो बैच आना है, आप ही लोगों के लिए आना है, तो आप लोगों को पता लग जाएगा। हाँ मैम फास्ट पढ़ाएं, धन्यवाद भैया। ये अगर तुम ना बताते तो शायद मैं भूल ही जाती फास्ट फास्ट पढ़ाना है, है ना, वन शॉट है बेटा, फास्ट पढ़ाना है, मुझे ज़्यादा जल्दी है। ठीक है, तो आपकी दो सिद्धांतों पर बेटा नई जैव प्रौद्योगिकी आधारित है, और वो दो सिद्धांत हैं आपकी अनुवांशिक अभियांत्रिकी और आपकी रासायनिक अभियांत्रिकी। अब थोड़ी सी नजर डालते हैं इसके इतिहास पे, कहाँ से चालू हुआ ये जैव प्रौद्योगिकी। ठीक है, तो इतिहास में बेटा आपको दो चीजें जाननी है। सबसे पहला तो जैसा मैंने बोला कि पॉल बर्ग अंकल जो हैं उनको हम क्या बोलते हैं, इनको हम बोलते हैं जैव प्रौद्योगिकी के जनक। ये जैव प्रौद्योगिकी के पापा हैं। ठीक है, नमस्ते बोलो अंकल से, ये जैव प्रौद्योगिकी के जनक, ऐसे बोलो नमस्ते अंकल, हम्म, हाथ जोड़ के। तो ये जो जैव प्रौद्योगिकी के जनक हैं, काहे हैं ये जैव प्रौद्योगिकी के जनक, वो जरूरी है। इन्होंने बेटा सबसे पहले 1971 में क्या किया था, एक सिमियन वायरस है, हाँ मैम गन शॉट दीजिए, यहीं से उड़ा दें क्या, हाँ जल्दी से। इन्होंने क्या किया था बेटा, पॉल बर्ग अंकल ने 1971 में एक सिमियन वायरस है, क्या है बेटा, सिमियन वायरस। इन्होंने क्या किया था, सिमियन वायरस का एक जीन निकाल करके ई कोलाई, चाचा जी नहीं है अंकल, अंकल, हम्म, इन्होंने क्या किया था बेटा, 1971 में एक सिमियन वायरस है, सिमियन वायरस जिसका नाम है, विषाणु है, है ना, इसका नाम है एस वी फोर्टी। इन्होंने सिमियन वायरस का एक जीन निकाला, ठीक है, इसका एक जीन निकाला और इस जीन को बेटा इन्होंने किसके अंदर डाला, ई कोलाई के अंदर। जैसे अभी हमने नमस्ते अंकल बोला पॉल बर्ग को हाथ जोड़ करके, इसी तरीके से बेटा एक सलामी ई कोलाई के लिए, मतलब एक नहीं दोनों हाथों से सलामी दो। इसने तुम्हारे लिए जितनी कुर्बानियां दी है ना, जिसकी वजह से अब तुम इसको गाली भी दे सकते हो। अगर तुम थैंकफुल हो biotechnology के लिए तो दोनों हाथों से सलामी दो, और अगर तुम मतलब थैंकफुल नहीं हो, biotechnology पसंद नहीं है, लेकिन अभी मत बोलना पसंद नहीं है, चैप्टर मेरा हो जाए उसके बाद बोलना मैडम पसंद है कि नहीं है, है ना, तो आप इसको गाली दे सकते हो। लेकिन मैं बोलूंगी thank you बोलो, क्योंकि आज की डेट में हम इसके लिए आभारी हैं, बहुत ज़्यादा आभारी हैं, है ना। तो जो ई कोलाई है बेटा, इस ई कोलाई ने तुम्हारे लिए जितनी कुर्बानियां दी हैं, तुम्हें जैव प्रौद्योगिकी आए, तुम्हारे लिए अच्छी अच्छी चीजें बन सकें, उसके लिए बेटा ये सारी कुर्बानियां इस ई कोलाई ने ही दी हैं, ठीक है। तो ये ई कोलाई के अंदर बेटा सिमियन वायरस का एक जीन डाला गया। कैसे डाला गया? एक लैम्डा फेज बैक्टीरियोफेज। बैक्टीरियोफेज समझते हो? यस, बैक्टीरियोफेज होते हैं बेटा आपके जीवाणु भोजी। इनको हम क्या बोलते हैं बेटा? जीवाणु भोजी। जैसे हम तो जीवाणुओं से बीमार हो जाते हैं, हाँ या नहीं? हम जीवाणु से बीमार होते हैं ना, बहुत सारे जीवाणु ऐसे जो हमें बीमार करते हैं, है ना। तो उन जीवाणुओं को कौन बीमार कर सकता है? उन जीवाणुओं को बीमार करने की क्षमता होती है बेटा कुछ वायरसेस में, कुछ विषाणुओं में। उन विषाणुओं को बेटा हम बैक्टीरियोफेज बोलते हैं या जीवाणु भोजी बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सिमियन वायरस का जीन एक लैम्डा फेज नाम के जीवाणु भोजी की मदद से, मतलब इसका हमने जीन निकाला, इस जीन को हमने लैम्डा फेज में बिठाया और उसको लैम्डा फेज की मदद से उस जीन को बेटा हमने इस ई कोलाई में ट्रांसफर किया, ठीक है। तो सबसे पहले अगर जीन के साथ किसी ने खिलवाड़ करने की कोशिश की तो वो थे आपके पॉल बर्ग अंकल। इसीलिए बेटा हम पॉल बर्ग अंकल को फादर ऑफ biotechnology यानी कि जैव प्रौद्योगिकी के जनक कहते हैं, क्योंकि सबसे पहले जैव प्रौद्योगिकी यानी जीव के साथ अगर किसी उसके जैव अणु के साथ <laughs> खेलने की कोशिश की थी तो वो की थी आपके सिमियन, ये पॉल बर्ग अंकल ने। संदीप को इतनी गुस्सा आ रही है इकोलाई के ऊपर, है ना। तो इकोलाई बेटा एक जीवाणु है, इकोलाई एक जीवाणु है आरोही, ठीक है। तो यहाँ पे इन्होंने क्या किया, सबसे पहले इन्होंने खेला तो उसके साथ कैसे खेला, इन्होंने एक सिमियन नाम का, सिमियन वायरस नाम का एक विषाणु था, एस वी फोर्टी जिसका नाम था, उसमें से इन्होंने एक छोटा सा जीन का टुकड़ा निकाला, उस जीन के टुकड़ों को इन्होंने ई कोलाई में डाला। अब ई कोलाई में डायरेक्ट नहीं डाल सकते थे तो उन्होंने एक बैक्टीरियोफेज की मदद ली, एक जीवाणु भोजी की मदद ली। तो जीवाणु भोजी क्या है, वास्तव में ये विषाणु है, ऐसे विषाणु जो जीवाणुओं को संक्रमित करते हैं, ऐसे विषाणु हैं। तो इन्होंने एक लैम्डा फेज नाम के जीवाणु भोजी की मदद से उस जीन को ई कोलाई के अंदर पहुंचाया।
समझ में आया? हाँ, जो बेटा ये चैप्टर पहली बार पढ़ रहा है ना, मैं उसकी भी गारंटी ले रही हूँ कि समझ में आएगा, ठीक है। पॉलबर्ग अंकल जी हो गए, फिर अपने ई कोलाई इक्कीस तोपों की सलामी डिजर्व करते हैं। अब हम बात करते हैं दूसरा, हम यहाँ पे बात करेंगे आर डीएनए टेक्नोलॉजी की, है ना। तो इसके इतिहास में एक चीज हम और जानेंगे और वो है बेटा आपकी उन्नीस सौ बहत्तर में एक आए थे आपके Stanley Cohen, Stanley Cohen and Herbert Boyer. ये भी अंकल जी हैं, इनको नमस्ते बोलो, है ना। नमस्ते बोलते जाओगे तो पहचान होती जाएगी, पहचान होती जाएगी तो नाम दिमाग में बैठते जाएंगे, है ना। और नाम दिमाग में बैठ जाएंगे तो बेटा आसानी होगी NEET में डसने में, ठीक है। यस, ई कोलाई का पूरा नाम है Escherichia coli, Escherichia coli, fine. चलिए, तो स्टैनली कोहेन और हर्बर्ट बॉयर ने सबसे पहले आर डीएनए बनाया था। क्या बनाया था इन्होंने? सबसे पहले आर डीएनए। आर का मतलब होता है बेटा रिकॉम्बिनेंट, रिकॉम्बिनेंट या हिंदी में हम इसको बोलते हैं पुनर्योगज। कहीं कहीं आप लोगों को काइमेरिक नाम भी देखने को मिलेगा, तो काइमेरिक डीएनए भी बेटा हम इसी को बोलते हैं, ठीक है। हाँ, तो सबसे पहले जो आर डीएनए या रिकॉम्बिनेंट डीएनए या पुनर्योगज डीएनए बनाया था वो बनाया था उन्नीस सौ बहत्तर में स्टैनली कोहेन और हर्बर्ट बॉयर ने। इन्होंने रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनाया कैसे था? क्या होता है रिकॉम्बिनेंट डीएनए? रिकॉम्बिनेंट एक होता है डीएनए, एक होता है ऐसा डीएनए जिसमें दो अलग अलग डीएनए के जीन जुड़े हुए हैं, उनको बेटा हम बोलते हैं रिकॉम्बिनेंट डीएनए। इन्होंने क्या किया, एक जीवाणु है सैल्मोनेला टाइफीम्यूरियम, सैल्मोनेला टाइफीम्यूरियम, ये एक जीवाणु है, ठीक है। इन्होंने इस जीवाणु का प्लाज्मिड लिया। क्या लिया बेटा? इन्होंने इस जीवाणु का प्लाज्मिड लिया, ये रहा प्लाज्मिड, ठीक है। इन्होंने एक और जीन लिया और उस जीन का नाम था प्रतिजैव प्रतिरोधी जीन, यानी कि एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन, प्रतिजैव प्रतिरोधी जीन। इन्होंने इस प्रतिजैव प्रतिरोधी जीन को, ये है बेटा प्रतिजैव प्रतिरोधी जीन, ये रहा सैल्मोनेला टाइफीम्यूरियम का प्लाज्मिड, इन दोनों को इन्होंने जोड़ा। क्या किया, ये सैल्मोनेला टाइफीम्यूरियम का प्लाज्मिड हो गया, ठीक है, ये रहा सैल्मोनेला टाइफीम्यूरियम का प्लाज्मिड, और इसके साथ बेटा इन्होंने जोड़ दिया क्या, इन्होंने जोड़ दिया प्रतिजैव प्रतिरोधी जीन। इन दोनों को जोड़ने से जो बना बेटा उसको हमने क्या बोला, इसको हमने बोला आर डीएनए। समझ में आया? यस। इस आर डीएनए को इन्होंने क्या किया, इन्होंने ई कोलाई के अंदर डाल दिया। किसके अंदर डाला? ई कोलाई के अंदर। ई कोलाई क्या है? ई कोलाई एक जीवाणु है, ठीक है। तो इस ई कोलाई के अंदर इन्होंने बेटा क्या डाल दिया, इसके अंदर इन्होंने इस आर डीएनए यानी कि रिकॉम्बिनेंट डीएनए को डाल दिया। ये इसका अपना खुद का डीएनए, ठीक है। समझ में आया? जल्दी बता दो। यस, ये चीज समझ में आई। प्रतिजैव प्रतिरोधी जीन एक ऐसा जीन जिसकी वजह से ये जो जीवाणु है ई कोलाई, अब ये प्रतिजैव से मरेगा नहीं, ठीक है। अब इसको अगर आप कोई एंटीबायोटिक, कौन सा एंटीबायोटिक वो फिक्स होगा, जिस भी प्रतिजैव के लिए प्रतिरोधी होगा, अगर आप इसको वो वाला एंटीबायोटिक में डालोगे ई कोलाई को, तो ये ई कोलाई नहीं मरेगा। समझ में आया? अभी रेस्ट्रिक्शन एंजाइम वगैरह सब पढ़ाऊंगी विनोद, चिंता नहीं करो भैया, भरोसा रखो, शांति से बैठो, ठीक है। यहां तक समझ में आया? क्लियर है? स्टैनली कोहेन, हर्बर्ट बॉयर ने सबसे पहले आरडीएनए बनाया। वो आरडीएनए बना कैसे? वो आरडीएनए बना आपके सैल्मोनेला टाइफिम्यूरियम जीवाणु के प्लाज्मिड को एक प्रतिजैव प्रतिरोधी जीन से जोड़ करके, ठीक है। और इसको बेटा हमने किसके अंदर डाल दिया? ई कोलाई के अंदर। तो फिर से मैंने जैसा कि बोला 21 तोपों की सलामी तो डिजर्व करता है, फिलहाल दो हाथ की सलामी तो हम दे ही सकते हैं इसको, ठीक है। चलिए इतिहास में थोड़ी सी हम बात और करेंगे, वो ये कि 1963 में आर्बर, स्मिथ और नथान, नमस्ते बोलो अंकल को, 1 2 3। 1963 में आर्बर, स्मिथ और नथान, ये तीनों क्या कर रहे थे? ये तीनों जीवाणुओं पे ऐसे ही पढ़ रहे थे, मजा आ रहा था इनको, है ये हमारी तरह नहीं थे। M S K you are new, welcome भैया। मतलब हम ऐसे बताते हैं न्यू न्यू न्यू, मैडम स्वागत नहीं करोगे हमारा? बिल्कुल करेंगे भैया, अभी रुको, फूल बिछाएंगे तुम्हारे स्वागत में, है ना, ठीक है। आर्बर, स्मिथ और नथान, नमस्ते अंकल। इन्होंने क्या किया बेटा, ये तीनों पढ़ रहे थे जीवाणु। किस पे पढ़ रहे थे? ये पढ़ाई कर रहे थे जीवाणु पे, ठीक है। ये पढ़ाई कर रहे थे किस पे? एक जीवाणु पे। इस जीवाणु पे अध्ययन के दौरान इनको दो चीजें मिली। अगर ये दो चीजें नहीं मिलती तो शायद आज की डेट में जैव प्रौद्योगिकी एग्जिस्ट नहीं करती, ठीक है। क्योंकि मिल गई इसलिए बेटा जैव, जैव प्रौद्योगिकी यानी biotechnology आज की डेट में एग्जिस्ट करती है। क्या थी? सबसे पहले तो बेटा इन्होंने ये देखा कि इनके पास है क्या? प्लाज्मिड। प्लाज्मिड केवल और केवल जीवाणुओं में होते हैं। क्या होते हैं बेटा? प्लाज्मिड केवल और केवल जीवाणुओं में होते हैं। तो इसको मैं ऐसे लिखूंगी कि जीवाणु अनुसंधान के दौरान जब बैक्टीरियाज पे रिसर्च चल रही थी, जीवाणु अनुसंधान के दौरान दो खोज हुई जिस पर आपकी जैव प्रौद्योगिकी आधारित है, जिस पर जैव प्रौद्योगिकी आधारित है, ठीक है। और क्या है ये बेटा दो खोज? सबसे पहली है बेटा आपकी प्लाज्मिड। क्या होता है प्लाज्मिड, इस पर बात करते हैं। तो प्लाज्मिड बेटा जीवाणुओं के अंदर पाए जाने वाले, सबसे पहली बात बेटा ये केवल जीवाणुओं में पाए जाते हैं, केवल जीवाणु में, ठीक है। ना तो ये विषाणुओं में पाए जाते हैं, ना ये कवक में पाए जाते हैं, ना ये हमारे अंदर, ना ही किसी पादप के अंदर, ठीक है। हाँ जी। दूसरी बात बेटा, ये डबल स्ट्रैंडेड होते हैं, यानी कि द्विरज्जुकी होते हैं, डबल स्ट्रैंडेड सर्कुलर, है ना, द्विरज्जुकीय वृत्ताकार extra chromosomal DNA, extra chromosomal. अब एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए क्या होता है वो मैं समझा सकती हूँ, उसकी हिंदी में नहीं जानती। हाँ, इसका मतलब बेटा ये होता है कि किसी भी जीवाणु के पास एक तो अपना नॉर्मल डीएनए होता है जो कि उसका क्रोमोसोमल डीएनए है। क्रोमोसोमल डीएनए मतलब ये वो डीएनए है जो कि वास्तव में उसकी सभी क्रियाओं को नियमित या उसका सभी क्रियाओं का नियंत्रण कर रहा है, ठीक है। हमारे अंदर हमारी कोशिकाओं का नियंत्रण कौन करता है? केंद्रक करता है। केंद्रक के अंदर कौन करता है? न्यूक्लियस करता है, मतलब सॉरी केंद्रक के अंदर आपका डीएनए करता है, जेनेटिक मटेरियल, आनुवांशिक पदार्थ। तो इसी तरीके से बेटा जितने भी आपके ये जीवाणु हैं उनके सबके अंदर एक नॉर्मल डीएनए है ना, जो उसकी क्रियाओं का नियमन कर रहा है। उस डीएनए को बेटा हम क्रोमोसोमल डीएनए बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Chromosomal DNA. इस क्रोमोसोमल डीएनए के अलावा एक और डीएनए बेटा जीवाणुओं में पाया जाता है जिसको हम बोलते हैं एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए, यानी कि क्रोमोसोमल के अलावा एक और एक्स्ट्रा डीएनए इनके पास होता है which is known as plasmid. ये एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए हमेशा वृत्ताकार होगा, सर्कुलर होगा, द्विरज्जुकीय होगा, डबल स्ट्रैंडेड होगा, ठीक है। तो पहली खोज बेटा जो जीवाणु अनुसंधान के दौरान हुई जिस पर आपकी जैव प्रौद्योगिकी आधारित है वो है आपकी प्लाज्मिड, जो केवल और केवल जीवाणुओं में पाए जाते हैं। और बेटा आ, फोड़ देते हैं मिलन, मैं एक चीज बोलना चाहूंगी बेटा, बॉटनी जिस दिन तुम लोगों को समझ में आ जाए ना मेरे को भी पढ़ा देना, बॉटनी मुझे नहीं आती है, फिलहाल ये पढ़ लें, ठीक है, धन्यवाद। आगे बेटा, तो ये एक प्लाज्मिड बेटा हमने देखा किसके अंदर, आपके जीवाणुओं के अंदर। प्लाज्मिड क्या है? क्रोमोसोमल डीएनए के अलावा एक और डीएनए इसमें अंदर उपस्थित होता है जिसको हम बोलते हैं एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए, जो कि हमेशा वृत्ताकार और द्विरज्जुकी होता है, ठीक है। दूसरी चीज बेटा, इसके पास एक और क्षमता है कि ये इंडिपेंडेंट, इंडिपेंडेंट को हिंदी में क्या बोलते हैं, स्वतंत्र रूप से गुणन कर सकता है एवं जनन के दौरान प्रत्येक पुत्री कोशिका, पुत्री कोशिका बोलते हैं ना डॉटर सेल्स को, कोशिका में स्थानांतरित होते हैं, स्थानांतरित होते। ठीक है, तो इसकी एक खास बात क्या है? एक खास बात तो ये है कि मेन डीएनए कब डिवाइड करेगा? जब इसको एक से दो बनना होगा, हाँ या नहीं? जब इसको एक से दो बनना होगा जनन के दौरान, तो ये अपने दो भाग करेगा और उस टाइम ये दोनों कोशिकाओं में चला जाएगा। लेकिन इसके अलावा जो ये एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए जिसको हमने प्लाज्मिड बोला, ये भी प्रत्येक कोशिका के अंदर जाएगा, ये भी इसकी खास बात है। ठीक है, और ये, ये कब गुणन करेगा? जनन के दौरान। लेकिन ये अपनी मर्जी से कभी भी गुणन कर सकता है प्लाज्मिड, इसको कोई फर्क नहीं पड़ता पिताजी डिवाइड कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, इसने डिवाइड करना है और ये करेगा, इसको कोई फर्क नहीं पड़ता पिताजी जब डिवाइड करेंगे तभी हम डिवाइड करें ना, हमें तो करना है, हम करेंगे, खत्म हो गया। ठीक है, तो ये हो गया बेटा आपका प्लाज्मिड। इस प्लाज्मिड के अलावा जीवाणु अनुसंधान के दौरान एक और चीज पता लगी, और वो दूसरी चीज थी बेटा आपके प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम। क्या थे बेटा आपके? रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम। ये भी बेटा किसमें पाए जाते हैं? जीवाणुओं में। ठीक है, प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियस देखा जाए तो एक तरीके से उनका डिफेंस मैकेनिज्म था। डिफेंस मतलब उनकी प्रतिरोधक प्रतिरोधक क्षमता थी। ठीक है, किसके लिए? जो भी बाहर से कोई एंटीजन प्रतिजन उनके अंदर जा रहा है, ये उससे बचने के लिए इनके अंदर एक प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियस उपस्थित होता था। ये प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियस को बेटा खोजने के लिए ही आर्बर स्मिथ और नथान को उन्नीस में इन्होंने रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम खोजे थे, जिसके लिए इनको नोबेल प्राइज मिला। ठीक है, रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम जो थे बेटा वो इन्होंने ही खोजे थे, जिसके लिए इनको नोबेल प्राइज मिला। इन्होंने क्या देखा कि जो डीएनए होता है या जो भी जीवाणु है बेटा, इस जीवाणु के पास अपना एक डिफेंस मैकेनिज्म है। ठीक है, अपनी जो भी प्रतिजन है उनसे लड़ने की क्षमता है। जैसे हमारे पास डिफेंस मैकेनिज्म क्या है, हमारा इम्यून सिस्टम, हाँ या नहीं, हमारे पास इम्यून सिस्टम है ना, बीमारी से लड़ने की क्षमता है हमारे पास, उसके लिए हमारे पास एक अलग तंत्र बना हुआ है इम्यून सिस्टम जिसको हम बोलते हैं, ठीक है। इसी तरीके से बेटा इनका भी एक इम्यून सिस्टम है। उस इम्यून सिस्टम में दो चीजें हैं, एक तो है बेटा आपका प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम, क्या है बेटा आपका रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम। इसके अलावा बेटा इसके पास एक मिथाइलेटिंग एजेंट है, क्या है, मिथाइलेटिंग एजेंट। करते क्या है जरा उस पर ध्यान देते हैं, इनको हम बोल देते हैं एमए। ये क्या है बेटा, ये इसका खुद का डीएनए है, ठीक है, ये इसका खुद का डीएनए है। ये कोई विषाणु इस पर आया, ठीक है, ये एक विषाणु आकर के इस पर बैठा, ठीक है, और इस विषाणु ने अपना डीएनए या अपना आरएनए जो भी था इसको इसके अंदर डाला। किसके अंदर, किसके अंदर डाला बेटा, इसको डाला इन्होंने जीवाणु के अंदर। जीवाणु के अंदर सपोज ये आरएनए था, तो सबसे पहले तो इस आरएनए, आरएनए ने रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज से डीएनए बनाया, ठीक है। रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन क्या होता है, डीएनए से आरएनए बनना। रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन क्या होगा, आरएनए से डीएनए बनना। तो इसने सबसे पहले क्या किया, इस आरएनए से डीएनए बनाया और ये डीएनए जाकर के बेटा इसके डीएनए में कहीं जुड़ जाएगा, और जब ये इसके डीएनए में कहीं जुड़ जाएगा तो ये जीवाणु इस डीएनए के हिसाब से काम करेगा, अपने हिसाब से काम करना भूल जाएगा, है ना। तो ये ऐसा ना कर पाए, कौन, ये विषाणु इस जीवाणु को संक्रमित ना कर पाए, उसके लिए बेटा इसके पास दो चीजें हैं। पहला तो है रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज और दूसरा है मिथाइलेटिंग कारक, ठीक है। रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज, रेस्ट्रिक्शन मतलब जो रेस्ट्रिक्टेड साइट पे, यानी कि प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लिएज प्रतिबंधित स्थल पर जाकर के न्यूक्लिएज मतलब न्यूक्लिक अम्ल को काटता है। न्यूक्लिक अम्ल क्या है, आरएनए डीएनए। तो इस रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज ने क्या किया, इसने एक प्रतिबंधित स्थल पर जाकर के इस ई कोलाई को, सॉरी ये जो भी डीएनए आया विषाणु से, उसको काट दिया, ठीक है। अब ये कहीं अपने डीएनए को ना काट दे, क्योंकि ये भूल जाता है, इतना पागल हो जाता है ना बाहर वाले को देख करके कि ये बिल्कुल मारने तोड़ने पे आ जाता है। और जब ये मारने तोड़ने पे आता है तो ये भूल जाता है कि कौन अपना है कौन पराया। इसने पराया को तो मार दिया, लेकिन कहीं ये अपने को ना मार दे, इसके लिए बेटा ये मिथाइलेटिंग एजेंट घर की मम्मी, जब पापा को गुस्सा आता है, पापा घर में बच्चों को मारना शुरू करते हैं, तो मम्मी बेचारी घूमती है, नहीं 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 इसको छोड़ दो, इसको छोड़ दो, है ना, मारो नहीं मारो नहीं मारो नहीं, ऐसा ही होता है ना। या चलो इसको घर की दादी बोल देते हैं, जब पापा मारते हैं तो दादी तो बचाती है, मम्मी एक बार को और शिकायत करेंगे, अरे ये ऐसा ये ऐसा, इसको मारो और मारो, है ना। लेकिन दादी तो बेचारी बचाती है ना, नहीं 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 बच्चा है मेरा, मेरा लाल, मेरा नाती, मेरा पोता है ना, तो दादी तो बचाएँगी। तो यहाँ पर बेटा जो मिथाइलेटिंग एजेंट ये दादी है, ये क्या करेगा, यही प्रतिबंधन स्थल अगर इसका यहाँ पर उपस्थित है, तो मिथाइलेटिंग एजेंट यहाँ पर मिथाइल समूह को जोड़ देगा, ठीक है। ये जगह जगह पर जहां पर इस प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियस का प्रतिबंधित स्थल है, जहां जाकर के ये अपने डीएनए को काट देगा या काट सकता है, मिथाइलेटिंग एजेंट क्या करेगा, वहां पर मिथाइल समूह को जाकर के जोड़ देगा। गोंडा से कौन है भैया यहाँ पे? हाँ हाँ, नहीं मैम उर्दू और लैटिन में पढ़ा रही हैं। कौन है ये जो हिंदी में पढ़ाओ हिंदी में पढ़ाओ? मैं अंग्रेज हूँ, वैसे मैं हूँ, ठीक है। चलिए क्लियर हुआ बेटा। तो रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस क्या है? रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एक ऐसा एंजाइम है, एंडोन्यूक्लियस, न्यूक्लियस मतलब जो न्यूक्लिक अम्ल को काटता है, ठीक है, और एंडो मतलब जो अंदर से न्यूक्लिक अम्ल को काटता है, ठीक है, अंदर से मतलब कहीं बीच से काट रहा है न्यूक्लिक अम्ल को, लेकिन इसका नाम है प्रतिबंधित एंडोन्यूक्लियस, मतलब ये एंडोन्यूक्लियस को भी, मतलब न्यूक्लिक अम्ल को भी एक प्रतिबंधित स्थल पे ही काटेगा। तो वो बेटा मैं फास्ट पढ़ाऊंगी हिमांशु, मैं स्टार्टिंग में मैंने क्या कहा, डेढ़ घंटे मुझे झेल लो, उसके बाद मैं एक बार फास्ट हो जाऊंगी तो यूं खत्म हो जाएगा, ठीक है। चलिए, तो ये बेटा प्रतिबंधित स्थल पे जाके एंडोन्यूक्लियस यानी कि न्यूक्लिक अम्ल को बीच से काटेगा। अब यही प्रतिबंधित स्थल, जब ये पागल होता है ना एंडोन्यूक्लियस, तो ये भूल जाता है कौन अपना कौन पराया। जब ये बाहर वाले को मारेगा तो ये अपना भी मारने, मार सकता है, तो ये अपना ना मारे तो उसके लिए मिथाइलेटिंग कारक बेटा क्या करता है, ये अपने प्रतिबंधन स्थल जहां जहां उसको दिखते हैं वहां जाके मिथाइल समूह जोड़ देता है, ये बचा लेगा उसको, है ना। तो मिथाइल समूह के जुड़ने की वजह से रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस अपने डीएनए को नहीं मार पाता, लेकिन बाहर वाले डीएनए को मार देता है। समझ में आया? तो इस प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियस का इस जैव प्रौद्योगिकी में बहुत बड़ा रोल है। तो जीवाणु अनुसंधान के दौरान दो ऐसी खोज हुई थी जिस पर आपकी जैव प्रौद्योगिकी आधारित है। पहली हो गई बेटा प्लाज्मिड और दूसरी हो गई आपकी, क्या हुआ ये, क्या हुआ, और दूसरी हो गई आपकी प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम। समझ में आया? जल्दी से थम्स अप कर दो बेटा, प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम्स। यस, क्लियर। चलिए आगे बढ़े, बढ़ो मैडम, मरता क्या नहीं करता, और और हमारे पास है भी क्या ऑप्शन, बढ़ना ही पड़ेगा। principles बेटा मैंने आपको करवा दिए, किस पर आपकी ये एथू <laughs> है। चलो तो यहाँ तक सबको क्लियर है। अभी तक हमने क्या पढ़ा, हमने सबसे पहले बात की बेटा परिचय की, क्या होती है जैव प्रौद्योगिकी। फिर हमने बात की कि जैव प्रौद्योगिकी बेटा आपकी कितने प्रकार की होती है। फिर हमने बात की बेटा कि जैव प्रौद्योगिकी जो दोनों प्रकार है उसमें पुरानी जैव प्रौद्योगिकी के क्या नुकसान है जो कि नई जैव प्रौद्योगिकी में नहीं है। फिर हमने बात की इसके इतिहास पर। अब हम बात करें, फिर हमने सिद्धांत पे भी बात कर ली कि सिद्धांत किन दो सिद्धांतों पर आपकी जैव प्रौद्योगिकी आधारित है। तो ये आधारित है आपकी अनुवांशिक अभियांत्रिकी और रासायनिक अभियांत्रिकी, यहाँ तक क्लियर है। अब बेटा हम बात करेंगे जैव प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में उपयोग होने वाले कौन कौन से उपकरण हैं।
आज की डेट में यस, इस बार NEET सबसे ज़्यादा रिकॉर्ड तोड़ परफॉर्मेंस होने वाली है इस बार भाई। कंपटीशन बहुत खतरनाक है, 21 लाख से ज़्यादा बच्चों ने इस बार NEET का फॉर्म फिल किया है, ठीक है। 21 लाख से ज़्यादा बच्चों ने इस बार NEET का फॉर्म फिल किया है, तो भैया खतरनाक कंपटीशन है इस बार, ध्यान रख लो अपना। हाँ जी, जैव प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में हम इतनी सारी जो भी हम कर रहे हैं, कहीं काट रहे हैं, कहीं जोड़ रहे हैं, कहीं आरडीएनए बना रहे हैं, कैसे कर रहे हैं, इसके लिए बेटा हमें तीन तरीके के हथियार चाहिए, तीन तरीके के टूल्स चाहिए। कौन कौन से हैं वो टूल्स? सबसे पहला है बेटा आपके एंजाइम्स, ठीक है, हमें बहुत सारे एंजाइम्स चाहिए इसके लिए, एंजाइम्स। दूसरा है बेटा आपके वेक्टर्स, जिनको हम बोलते हैं संवाहक। और तीसरे हैं बेटा आपके होस्ट, जिसको हम बोलते हैं परजीवी। बस ये तीन टॉपिक आप समझ लो, इसके बाद जैव प्रौद्योगिकी हलवा है, हलवा, ठीक है। और मैं बता दूंगी कहाँ से क्वेश्चन आते हैं तुम्हारी NEET में, वहां से नहीं आएगा बाहर कहीं पे भी, चिंता मत करना, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें बेटा एंजाइम्स, तो कौन कौन से एंजाइम्स बेटा यहाँ पर इस्तेमाल होते हैं, इसमें आपके सात एंजाइम्स हैं। सबसे पहला है बेटा आपका लाइसिंग एंजाइम्स, लाइसिंग एंजाइम्स। फिर हो गए बेटा आपके न्यूक्लिएज, फिर हो गए आपके एल्केलाइन फॉस्फेटेज, एल्केलाइन फॉस्फेटेज, फिर हो गए बेटा आपका लाइगेज, देन फॉस्फोराइलेज, फिर हो गया आपका बेटा पॉलीमरेज, एंड लास्ट हो गया बेटा आपका रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज।
अभी हम तीनों इन सातों के फंक्शन एक बार देख लेते हैं, करते क्या क्या हैं, ठीक है। हम पूरी जैव प्रौद्योगिकी में इन सात एंजाइम का ही काम करते हैं। इंपॉर्टेंट चैप्टर बता दीजिए प्लीज सुधा। सारे चैप्टर इंपॉर्टेंट है और जो पढ़ा रही हूँ तो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो पहले ये पढ़ लो, ठीक है। तो सबसे पहले बेटा हम इसमें देखेंगे लाइसिंग एंजाइम्स। क्या देखेंगे हम? लाइसिंग एंजाइम्स। लाइसिंग एंजाइम्स का मतलब क्या है और इनका काम क्या है, पहले वो देख लेते हैं। इनका काम है कोशिका के आनुवांशिक पदार्थ तक पहुंचाना, ठीक है। क्यों पहुंचाना? क्योंकि भैया बच गए, है ना, क्योंकि हमें वांछित जीन चाहिए। तो जो भी आपकी कोशिका जिसमें से आपको अपने वांछित जीन को निकालना है, जिसके अंदर आपका वांछित जीन है, उस वांछित जीन के या कोई भी कोशिका जिसके अंदर आपका जीन है जो आपको चाहिए, वो वांछित जीन हो गया, जो आपको चाहिए वो वांछित जीन है ना। तो उस कोशिका के वांछित जीन को आप कहां से निकालोगे? उसके डीएनए को काट के निकालोगे ना। तो आनुवांशिक पदार्थ क्या हुआ? डीएनए हुआ ना। तो किसी भी कोशिका के जो भी स्रोत कोशिका है वो आपकी, अब ये स्रोत कोशिका क्या हो सकती है बेटा? ये स्रोत कोशिका या तो आपकी कवक कोशिका हो सकती है, चलो ये स्रोत कोशिका या तो आपकी जीवाणु कोशिका हो सकती है, बैक्टीरियल सेल, ठीक है, या बेटा ये आपकी कवक कोशिका हो सकती है, ठीक है, फंगल सेल, या बेटा ये आपकी पादप कोशिका हो सकती है, प्लांट सेल, या फिर ये आपकी जंतु कोशिका हो सकती है, एनिमल सेल, ठीक है, या ये क्या हो सकती है आपकी जंतु कोशिका हो सकती है जिसको हम बोलेंगे एनिमल सेल। यहां तक क्लियर है? तो ये स्रोत कोशिका कुछ भी हो सकती है। स्रोत कोशिका या तो बेटा आपकी ये हो सकती है जीवाणु कोशिका, या ये हो सकती है आपकी कवक कोशिका, या ये हो सकती है आपकी कोई भी पादप कोशिका, या फिर बेटा ये जंतु कोशिका, ठीक है। अब इस कोशिका से आपको अपना डीएनए निकालना है। अब डीएनए कहां से निकालोगे? डीएनए उसके, सॉरी, उससे आपको अपना जीन निकालना है। जीन कहां से निकालोगे? जीन उसके डीएनए से निकालोगे। तो उस डीएनए तक पहुंचो तो, हाँ या नहीं, उसके डीएनए तक पहुंचेंगे ना। तो बेटा जैसे ही हम बात करते हैं जीवाणु कोशिका की, तो जीवाणु कोशिका में आपको पता है एक कोशिका भित्ति होती है। क्या होती है? कोशिका भित्ति। और उसी कोशिका द्रव्य में बेटा उसका डीएनए पड़ा होता है, ये तो सबको पता है, हाँ या नहीं? सबको पता है ना। जग जाहिर बात है कि जीवाणु कोशिका में कोशिका भित्ति है किसकी बनी हुई? जल्दी से बता दो, पढ़े हुए हो ना तुम लोग, जल्दी बताओ किसकी कोशिका भित्ति बनी होती है जीवाणु में? जल्दी जल्दी, यस, जीवाणु में कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? जल्दी, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। हाँ, आपसे बात कैसे करें, क्लास में करो, आप लोग जब ये लेक्चर खत्म हो जाएगा कमेंट सेक्शन में जो भी आपके डाउट्स हैं वो लिख सकते हैं, मैं कमेंट सेक्शन में आपके डाउट्स का जवाब जरूर दूंगी, ठीक है। चलिए, हाँ बिल्कुल रहेगा, बिल्कुल रहेगा आदित्य। तो जीवाणु कोशिका की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? लाइसोजाइम तो बेटा एंजाइम है जिसका हम इस्तेमाल करेंगे। पेप्टिडोग्लाइकेन, यस राइट यादव। तो इसकी कोशिका भित्ति किसकी बनी है बेटा? पेप्टिडोग्लाइकेन की, पेप्टिडोग्लाइकेन की इसकी कोशिका भित्ति बनी हुई है, ठीक है। अब इस पेप्टिडोग्लाइकेन की कोशिका भित्ति को तोड़ने के लिए आपको जिस एंजाइम की जरूरत पड़ती है वो है आपका बेटा लाइसोजाइम। क्या होगा आपका? लाइसोजाइम। इस लाइसोजाइम से आप इसको ब्रेक करोगे और कहां पहुंच जाओगे? इसके कोशिका द्रव्य में। और आपको सबको पता है भैया कि जीवाणु का जो आनुवांशिक पदार्थ है वो उसके कोशिका द्रव्य में पड़ा है, ठीक है। पहुंच गए आनुवांशिक पदार्थ तक, हाँ या नहीं? मैंने क्या बोला, लाइसिंग एंजाइम का सिर्फ एक काम है कि जो जो भी आपकी स्रोत कोशिका है जिसके डीएनए में से आप वांछित जीन निकालोगे, ये आपको केवल उसके डीएनए यानी कि अनुवांशिक पदार्थ तक पहुंचाएगा। और जीवाणु कोशिका, कोशिका में अनुवांशिक पदार्थ कोशिका द्रव्य में फैला पड़ा हुआ है, तो उस कोशिका द्रव्य तक पहुंचने के लिए आपको सिर्फ उसकी कोशिका भित्ति को काटना है और पेप्टिडोग्लाइकेन की बनी हुई कोशिका भित्ति को आप लाइसोजाइम एंजाइम की मदद से तोड़ेंगे। तो यहाँ पर जीवाणु कोशिका के लिए लाइसिंग एंजाइम कौन सा हुआ? आपका लाइसोजाइम, ठीक है। अब बात करते हैं कवक कोशिका की। तो कवक कोशिका की बेटा भित्ति किसकी बनी हुई है? इसकी भित्ति बनी हुई है, जल्दी बता दो। कवक कोशिका की भित्ति है, ये प्लाज्मा झिल्ली है, इसके अंदर बेटा ये इसका केंद्रक है और इस केंद्रक के अंदर पड़ा हुआ है इसका आनुवंशिक पदार्थ, ठीक है। तो आपको बेटा कहाँ पहुंचना है? आपको इसके आनुवंशिक पदार्थ तक पहुंचना है। तो सबसे पहले बेटा आप क्या करोगे, इसकी कोशिका भित्ति किसकी बनी है? काइटिन की। किसकी बनी है? काइटिन। तो काइटिन की कोशिका भित्ति को तोड़ने के लिए तुम किस लाइसिंग एंजाइम का इस्तेमाल करोगे? काइटिनेज का। किसका इस्तेमाल करोगे? काइटिनेज का, ठीक है। पहुंच गए मैडम, कोशिका भित्ति तोड़ दी। अब क्या तोड़ना है आपको? प्लाज्मा झिल्ली तोड़नी है, ठीक है। तो इसकी प्लाज्मा झिल्ली किसकी बनी है? प्लाज्मा झिल्ली बेटा इसकी बनी है लिपिड और प्रोटीन की, हाँ या नहीं? वसा और प्रोटीन की, ठीक है। तो वसा को हम यहाँ पे लिपिड लिख दें, इजी रहेगा पढ़ाने में और तुम्हें समझने में। तो ये किसकी बनी है? लिपिड की बनी है और प्रोटीन की बनी है। किसकी बनी है? लिपिड की और प्रोटीन की। तो लिपिड की तोड़ने के लिए मुझे क्या चाहिए? लाइपेज, हाँ या नहीं? तो कौन सा लाइसिंग एंजाइम इस्तेमाल करूंगी इसकी प्लाज्मा झिल्ली तोड़ने के लिए? लाइपेज। और प्रोटीन की तोड़ने के लिए प्रोटीएज। कौन सा? प्रोटीएज, ठीक है। तो यहाँ पे बेटा मैंने इसका क्या कर दिया, मैं इसकी भी प्लाज्मा झिल्ली को तोड़ करके कहाँ पहुंच गई, इसकी प्लाज्मा झिल्ली को तोड़ करके मैं पहुंच गई अंदर कोशिका द्रव्य में। लेकिन अब इसका कोशिका द्रव्य में थोड़ा ना है आनुवंशिक पदार्थ, इसका आनुवंशिक पदार्थ कहाँ है बेटा, इसका आनुवंशिक पदार्थ है न्यूक्लियस के अंदर, यानी कि केंद्रक के अंदर। तो केंद्रक झिल्ली किसकी बनी है जल्दी से वो बता दो। केंद्रक झिल्ली भी बनी है लिपिड और प्रोटीन की, है ना। तो केंद्रक झिल्ली को तोड़ने के लिए भी मैं क्या इस्तेमाल करूंगी, मैं उसके लिए भी इस्तेमाल करूंगी आपका लाइपेज और प्रोटीएज, हाँ या नहीं। तो मैं कहाँ पहुंच गई, इसके कोशिका द्रव्य तक। तो सबसे पहले मैंने मैंने काइटिनेज की मदद से इसकी भित्ति को तोड़ा, फिर मैंने प्रोटीएज और लाइपेज की मदद से इसकी झिल्ली को तोड़ा, प्लाज्मा झिल्ली को। फिर बेटा मैंने प्रोटीएज और लाइपेज की मदद से इसकी केंद्रक झिल्ली को तोड़ा। मैं कहाँ पहुंच गई, इसके आनुवंशिक पदार्थ तक। समझ में आया कि अगर मुझे कवक कोशिका से आनुवंशिक पदार्थ निकालना है तो मुझे कौन से लाइसिंग एंजाइम का इस्तेमाल करना है। सेम, बिल्कुल सही है गुंजन जी, क्रिश जी, ठीक है। अब बात करते हैं पादप कोशिका की। तो पादप कोशिका की बेटा कोशिका भित्ति किसकी बनी जल्दी से बता दो। पादप कोशिका की कोशिका भित्ति बनी है किसकी, जल्दी, हाँ जी। फिर है यहाँ पे इसका प्लाज्मा झिल्ली, फिर है इसके अंदर इसकी केंद्रक झिल्ली, और सबसे बीच में क्या है बेटा, इसका भी आनुवंशिक पदार्थ। तो सबसे पहले तो बेटा मुझे क्या तोड़नी है, इसकी कोशिका भित्ति। कोशिका भित्ति किसकी बनी है, इसकी सेलुलोज की, यस बिल्कुल सही है। तो इसकी सेलुलोज की कोशिका भित्ति तोड़ने के लिए, सेल्यूलोज की कोशिका भित्ति तोड़ने के लिए मुझे कौन सा लाइसिंग एंजाइम चाहिए, मुझे चाहिए सेल्यूलेज। क्या चाहिए मुझे बेटा, सेल्यूलेज। कोशिका भित्ति तोड़ दी, बिल्कुल तोड़ दी मैडम। कहाँ पहुंच गई मैं, इसकी प्लाज्मा झिल्ली के पास। प्लाज्मा झिल्ली, हाँ सेलुलोज हेमीसेलुलोज राइट रास, उसके लिए मुझे सेलुलोज से काम मेरा चल जाएगा, ठीक है। फिर मैं कहाँ पहुंच गई, इसकी प्लाज्मा झिल्ली, फिर इसकी केंद्रक झिल्ली। तो इसकी प्लाज्मा और केंद्रक झिल्ली तोड़ने के लिए बेटा मुझे कौन सा एंजाइम चाहिए, सेम प्रोटीन और लिपिड की बनी हुई है, तो यहाँ पे भी मुझे क्या चाहिए बेटा, लाइपेज चाहिए जो कि लिपिड को तोड़ देगा, और क्या चाहिए, प्रोटीएज चाहिए जो कि प्रोटीन की झिल्ली को भी तोड़ देगा। समझ में आया, हाँ या नहीं, क्लियर। तो मुझे अगर अपना आनुवांशिक पदार्थ पादप कोशिका से निकालना है तो मुझे कौन कौन से लाइसिंग एंजाइम की जरूरत पड़ेगी, मुझे पड़ेगी सेलुलेज, लाइपेज और प्रोटीएज की। कितना सिंपल है नहीं, हम ऐसे ही डरे जा रहे थे मैडम बहुत टफ बहुत टफ, कुछ टफ नहीं है भैया, जिंदगी में सब आसान है, बस पढ़ने का तरीका आना चाहिए। रटेंगे नहीं अपन, जितना रटोगे उतना फंसोगे। बोलते ना रटंत विद्या आवत नहीं, पहले तो वो आती नहीं है, आवत है तो जावत नहीं, और अगर आ जाए तो फिर जाती नहीं है, ये सब थोड़ी दिक्कत है, है ना। फिर आ गई बेटा जंतु कोशिका। अब ये तो जग जाहिर बात है कि जंतु कोशिका में कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती है। हाँ जी या ना जी, हाँ जी या ना जी, क्लियर है ना? हाँ जी मैडम, है ना। जंतु कोशिका में कोशिका भित्ति पाई नहीं जाती है। यहाँ पर केवल क्या मिलेगी आपको, यहाँ पर मिलेगी आपकी प्लाज्मा और केंद्रक झिल्ली, है ना। और इस प्लाज्मा और केंद्रक झिल्ली को तोड़ने के लिए, जो कि किसकी बनी है, लिपिड और प्रोटीन की, आपको क्या चाहिए बेटा, आपको चाहिए सिंपल लाइपेज ले लो मैडम, और प्रोटीएज ले लो। ये भी कोई पूछने वाली बात है, हैं? कैसी बात कर रही हूँ मैडम, आपको इतना नहीं आता? बिल्कुल आता भैया, तुम ही लोगों से सीख रहे। क्लियर? क्लियर? लाइसिंग एंजाइम्स चाहिए हमें सबसे पहले, बहुत सिंपल है ना। सबसे पहले बेटा आपको अनुवांशिक अभियांत्रिकी अगर करनी है तो आपको चाहिए डीएनए। डीएनए से निकालोगे ना जीन, तो डीएनए तक पहुँचने के लिए आपको चाहिए लाइसिंग एंजाइम्स। लाइसिंग एंजाइम्स कौन से चाहिए वो इस पर निर्भर करता है कि आप डीएनए निकाल किससे रहे हो। जीवाणु कोशिका से निकाल रहे हो मैडम, लाइसोजाइम से काम चल जाएगा। कवक कोशिका से निकाल रहे हो, पहले काइटिनेज लगाओ, उसके बाद मैडम लाइपेज और प्रोटीएज लगा देना। पादप कोशिका से निकाल रहे हो, पहले सेलुलेज लगाओ, फिर लाइपेज और प्रोटीएज लगा देना। अरे मैडम जंतु कोशिका से निकालना है, लो किसी की जरूरत नहीं, सिंपल लाइपेज और प्रोटीएज लगा दो, आप पहुँच जाओगे उसके कहाँ तक, डीएनए तक। समझ में आया? ठीक है। अब इसके अलावा कुछ और भी लाइसिंग एंजाइम्स की यहाँ पर जरूरत पड़ती है, वो हम बात करेंगे आगे। क्लियर है यहाँ तक? यस। चलिए, दूसरे एंजाइम कौन से थे बेटा? दूसरे एंजाइम्स हैं आपके न्यूक्लिएज। दूसरी category of enzymes is nuclease. Nuclease क्या करते हैं बेटा? ये न्यूक्लिक अम्ल को काटते हैं। न्यूक्लिक अम्ल क्या है बेटा? न्यूक्लिक अम्ल हो सकता है आपका डीएनए या हो सकता है आपका आरएनए, ये इसको काटते हैं। ठीक है। अब न्यूक्लिक अम्ल डीएनए आरएनए। अब न्यूक्लिएज आपके तीन तरीके के हैं। न्यूक्लिएज कितने तरीके के हैं? We have three types of nuclease. One is exonuclease. क्या है ये आपके? एक्सो न्यूक्लिएज। दूसरे हो गए बेटा आपके एंडोन्यूक्लिएज। ये क्या हो गए? एंडोन्यूक्लिएज। और तीसरे हो गए बेटा आपके रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज, जिनको हम बोलते हैं प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लिएज। क्या बोलते हैं बेटा इनको हम? प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लिएज। बूझे? बूझे कि बुझ गए? बिहार में बूझना मतलब समझे, ठीक है। तो मैं बस इतना पूछ रही हूँ, बूझे या बुझ गए? बूझे या बुझे? बुझे मतलब मैडम नींद आ रही है, हमें कुछ समझ में नहीं आ रहा, हमारे पल्ले ना पड़ रहा। और बूझे मतलब मैडम समझ गए, ठीक है। चलिए, तो मुझे बताओ, बूझे लिख रहे हो तो बी के बाद डबल ओ लगाना, और बुझे लिख रहे हो तो बी के बाद यू लगा देना, ठीक है। बूझे मतलब B double O J H E, बूझे मतलब मैडम समझ गए, बूझे। और बुझे मतलब मैडम बुझ गए, नहीं आ रहा समझ।
ठीक है, ये हो गया बुझे। और बूझे मतलब मैडम सब समझ में आ रहा है, सब कुछ, सब कुछ, आप बस बोलती जाओ, हमारे दिमाग में बिल्कुल ऐसे बैठा जा रहा है, ठीक है, हाँ डन। तो बूझे या बुझे, बूझे <laughs> ठीक है। बोरिंग चैप्टर राइडर, यार मेरे को तो बड़ा मजा आता है इस चैप्टर को पढ़ाने में भी पढ़ने में भी। हाँ, एक्सोन्यूक्लियस क्या होते हैं? ये रहा तुम्हारा DNA, this is your DNA. Exo मतलब बाहर, हाँ, तो एक्सोन्यूक्लियस क्या करते हैं बेटा, ये इस डीएनए को यहां से काटेगा बाहर से, ठीक है, ये इसको इसके टर्मिनल एंड यानी कि सिरे से काटता है, तो ये डीएनए को सिरे से काटेगा, कहां से काटेगा? सिरे से, उसको शीर्ष से काटेगा। सिंपल, एक्सो मतलब बाहरी बाहर काम करके चला जाएगा मैडम ये। एंडोन्यूक्लियस क्या होता है बेटा? एंडो मतलब अंदर, तो ये रहा आपका डीएनए, ये डीएनए को अंदर से काटेगा, मतलब यहां से काट दिया, ठीक है, तो ये डीएनए को कहां से काटेगा? ये डीएनए को अंदर काटेगा, ठीक है। अब तीसरा हो गया बेटा आपका प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियस। ये क्या करता है? ये डीएनए को एक प्रतिबंधित स्थल से काटता है। कहां से काटता है? एक प्रतिबंधित स्थल से। प्रतिबंधन मतलब रेस्ट्रिक्टेड स्थल से, मतलब एंडोन्यूक्लियस को अगर मैं डालूंगी डीएनए के साथ तो ये डीएनए को काटता चलेगा, इसको कोई मतलब नहीं है कहां से काटना है, इसको बस काटने से मतलब है, ठीक है। वहीं बेटा प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियस क्या करेगा? ये भी डीएनए को काटेगा, एंडो है तो अंदर से ही काटेगा, लेकिन अंदर भी ये कहां से काटेगा इसकी वो स्थल बहुत ही प्रतिबंधित है कि मैं यहां से काटूंगा तो यहीं से ही काटूंगा, ये नहीं कि कहीं से भी कुछ भी। और वो जिस स्थल से काटता है डीएनए को, जिस प्रतिबंधित स्थल से काटता है, उस प्रतिबंधित स्थल को हम क्या बोलते हैं बेटा? या पैलिंड्रोम, मतलब ये पैलिंड्रोम पर काटता है, ठीक है। अब पैलिंड्रोम क्या होते हैं बेटा? पैलिंड्रोम पर हम बात करते हैं। पैलिंड्रोम होते हैं आपके, जैसे आप सबने सुना है नाम Nitin, N I T I N, N I T N, ठीक है। और मैडम, मरे जाते हो तुम लोग, मैडम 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 मैडम, कान खा जाओ मैडम मैडम मैडम, तो क्लास नहीं है, ऑनलाइन है तो लिख लिख के मैडम तुम आंखें खा जाओ madam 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 madam, है ना। तो ये क्या है बेटा, ऐसे ही आपकी एनसीईआरटी में एक एग्जाम्पल दिया है, Malayalam, M A L A Y A L A M. तुम यहाँ से पढ़ो चाहे यहाँ से पढ़ो, दोनों तरफ से आप मलयालम ही पढ़ोगे, नितिन ही पढ़ोगे और यहाँ पे मैडम ही पढ़ोगे, ठीक है। इनको बेटा हम बोलते हैं पैलिंड्रोम्स, ठीक है। कनक, यस ट्रू। तो पैलिंड्रोम्स क्या होते हैं? पैलिंड्रोम्स हम अगर डीएनए के केस में बात करें तो एक एग्जाम्पल है आपका G A A T T C. G हमेशा ट्रिपल बॉन्ड से सी से जुड़ेगा, ए हमेशा डबल बॉन्ड से टी से जुड़ेगा, टी से जुड़ेगा, सी से जुड़ेगा, सी से, और ये जी से जुड़ेगा। तो तुम यहाँ से यहाँ पढ़ लो जी ए टी टी सी, यहाँ से sorry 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 A A होगा, यहाँ से पढ़ लो तो जी ए ए टी टी सी। तो चाहे तुम इसको फाइव डैश से थ्री डैश पढ़ लो, ये भी फाइव डैश से थ्री डैश है और ये भी फाइव डैश से थ्री डैश है। बस आपको पढ़ने का क्रम सही रखना है। अगर आप इसको थ्री डैश से फाइव डैश पढ़ रहे हो तो आपको इसको भी थ्री डैश से फाइव डैश ही पढ़ना पड़ेगा। इनको बेटा हम बोलते हैं पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस ऑफ न्यूक्लियोटाइड्स। तो ये न्यूक्लियोटाइड के न्यूक्लियोटाइड के पैलिंड्रोमिक अनुक्रम है। क्या है बेटा ये न्यूक्लियोटाइड के पैलिंड्रोमिक अनुक्रम है, पैलिंड्रोमिक सीक्वेंसेस हैं न्यूक्लियोटाइड के पैलिंड्रोमिक अनुक्रम, यानी कि पैलिंड्रोमिक सीक्वेंसेस। ठीक है, तो प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियस ऐसे एंडोन्यूक्लियस है, मतलब ये न्यूक्लिक अम्ल को अंदर से काटेंगे और ऐसी जगह से काटेंगे बेटा जो कि एक फिक्स्ड अनुक्रम है। ये बेटा आपका इको आर वन का पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस है, NEET में आ चुका क्वेश्चन है ये आपका, so I am making star over here. ठीक है, ये हमेशा जी ए टी टी सी को जी और ए के बीच से ही काटेगा, फिक्स है। और जब बेटा ये इसको जी और ए के बीच से काटेगा तो यहाँ पर जो भी आपके सिरे बनेंगे वो कुछ इस तरीके से बनेंगे। ठीक है, और यहाँ पर दूसरा वाला कैसे बन जाएगा, A A T T C G. ठीक है, तो इनको बेटा हम बोलते हैं चिपचिपे सिरे या स्टिकी एंड्स। इनको हम क्या बोलते हैं, चिपचिपे सिरे, या इंग्लिश में हम इनको स्टिकी एंड्स बोलते हैं। क्यों बोलते हैं हम इनको स्टिकी एंड्स? क्योंकि यहाँ पर बेटा जब भी वो सामने वाला आएगा तो A A T T C G, hydrogen sorry hydrogen bond बन जाएंगे इनके बीच में। ठीक है, ठीक है, और यहाँ पर अगर दूसरा वाला कोई डीएनए आएगा तो ये भी A A T T G C. ठीक है, तो इस तरीके से बेटा ये ऐसे उड़न खटोले से उड़ते रहते हैं। जब भी इनका कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड इनके पास आएगा, ब्लंट एंड से बता दूंगी राज, जब भी इनका कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड इनके पास आएगा तो ये एकदम से हाइड्रोजन बॉन्ड बना करके उनसे चिपक जाएंगे। ठीक है, तो इनको बेटा हम बोलते हैं स्टिकी एंड्स या चिपचिपे सिरे। एक और तरीके के एंड्स बनते हैं जिनको हम बोलते हैं ब्लंट एंड्स, जो आपकी एनसीईआरटी में नहीं दिया है। उसमें बेटा क्या होता है, जैसे सपोज ये जी ए ए जी है, या सॉरी जी ए ए सी है, जी इसी का एग्जाम्पल लेते हूँ, मुझे ऐसे तो याद नहीं है। G A T T C, G A A T T C suppose. तो यहाँ पर बेटा ये बीच से काटेगा, तो बीच से काटने पर दो अलग-अलग भाग हो जाएंगे, इनको हम ब्लंट एंड्स बोलते हैं, ठीक है। ये मुझे एग्जाम्पल याद नहीं है, मैं एक बस ऐसी रफ तुम्हें बता रही हूँ, इनको हम बोलते हैं ब्लंट एंड्स। ये फिलहाल आपकी एनसीईआरटी में नहीं दिए गए हैं, आपकी एनसीईआरटी में केवल चिपचिपे सिरे दिए गए हैं जिनको हम स्टिकी एंड्स बोलते हैं। और स्टिकी एंड्स में क्या होता है, दो हवा में लटकते हुए सिरे बन जाते हैं, ठीक है। समझ में आया, क्लियर है। ये आपके इको आर वन का पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस है, NEET में पूछा जा चुका है, स्टार में यहाँ पर बना चुकी हूँ, ठीक है, क्लियर है बेटा। तो ये हो गए बेटा आपके प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियस। अब प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियस भी तीन तरह के होते हैं, टाइप वन, टाइप टू और टाइप थ्री। हम जिनका इस्तेमाल करते हैं वो है बेटा आपके टाइप टू। हम टाइप वन और टाइप थ्री का इस्तेमाल नहीं करते हैं क्योंकि इनका इस्तेमाल करने के लिए हमें काफ़ी कुछ मतलब एटीपी भी चाहिए, हमें आ, मतलब क्या मैग्नीशियम आयंस भी चाहिए, हमें और भी बहुत सारी सैम चाहिए, ठीक है, एस आ, ये मतलब ऐसी काफ़ी सारी हमें यहाँ पे चीज़ें चाहिए होती हैं। लेकिन आपका जो टाइप टू प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियस है उसमें हमें ये सब नहीं चाहिए, हमें सिंपल एटीपी चाहिए, मैग्नीशियम आयन चाहिए और हम लगा देंगे, ठीक है, क्लियर है बेटा। ये हो गया आपके प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियस। सबसे पहला प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियस जो ढूंढा गया था वो था आपका हिंड टू, ठीक है, हिंड टू सर्वप्रथम ढूंढा गया प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियस है, ठीक है। अब आप कहोगे मैडम हिंड टू क्यों, हिंड वन क्यों नहीं? पहले हम यहाँ बात करते हैं हिंड टू का मतलब क्या है या इको आर वन का मतलब क्या है, इनका हम नामकरण कैसे करते हैं। तो रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस का नामांकन कैसे हम इनका नामकरण करते हैं उस पर हम बात करते हैं। सपोज बेटा एक आपका उदाहरण है Eco R one, Eco R one, यहाँ पे ई का मतलब है, मैंने क्या बोला, एस्चेरिशिया, एस्चेरिशिया, ठीक है, कोलाई, ये इसका जीन जीनस और स्पीशी हो गया। आर वाई बेटा इसका स्ट्रेन है और वन इसका क्रम, जिस क्रम में इसको खोजा गया, ठीक है। दूसरा बेटा एग्जाम्पल हम ले लेते हैं हिंड टू, हिंड टू, इसमें एच का मतलब हो गया इसका जीनस हीमोफिलस, I N का मतलब हो गया इसका स्पीशी इन्फ्लुएंजा, डी का मतलब बेटा इसका स्ट्रेन हो गया आर डी स्ट्रेन, और टू मतलब इसके खोज का क्रम, ठीक है, इसके खोज का क्रम।
अब जैसा मैंने बोला था कि प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियस केवल और केवल किसमें पाए जाते हैं? जीवाणुओं में पाए जाते हैं, ठीक है। किसमें पाए जाते हैं? जीवाणु में। तो जीवाणु, कौन से जीवाणु से इसको निकाला है मैडम? इको आर वन हमने इकोलाई से निकाला है, तो इकोलाई में ई एस्चेरिचिया उसके जीनस का नाम है, कोलाई में बेटा सीओ उसके आ, इसका आ, कोलाई उसकी स्पीशी का नाम है, उसके स्पीशी के दो लेटर्स, आर उसका प्रभेद कौन सा स्ट्रेन है, ठीक है। और वन टू थ्री फोर ये हम हमेशा रोमन नंबर्स में लिखते हैं, और इसका मतलब होता है बेटा कि आपने ए उस ई कोलाई में से इसको कौन से क्रम में निकाला, पहले नंबर पे निकाला आर वन, दूसरे पे निकाला are to, तीसरे पे निकाला आर थ्री, ठीक है। एक ही जीवाणु से हम कई सारे प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियस निकाल सकते हैं। अब आप कहोगे मैडम इसको हमने टू क्यों लिखा, अगर हमने इसको खोजा था तो नंबर वन होगा ना, लेकिन बेटा इसमें हमने नंबर वन इसलिए नहीं लिखा क्योंकि जो हिंड वन है, हिंड वन बेटा एक एक्सोन्यूक्लिएज है, ये एंडोन्यूक्लिएज नहीं है। ये न्यूक्लिक अम्ल को उसके शीर्ष से काटता है, उसको सिरे से काटता है, ठीक है। अब क्योंकि बेटा ये जैव अणु को काटने का काम कर रहे हैं, अभी एक बच्चे ने लिखा, तो इसको इसलिए हम आणविक कैंची भी बोलते हैं, ठीक है। तो आपके जो प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लिएज हैं इनको बेटा हम आणविक, आणविक मतलब अणु को काट रहे हैं, है ना, इनको हम आणविक कैंची भी बोलते हैं, मॉलिक्यूलर सिजर्स बोलते हैं, ठीक है। ये अणुओं को काटने का काम करते हैं। समझ में आया? यस, यहां तक क्लियर है, ठीक है। अब ये जो बेटा मैंने कहा प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियस इसको काट रहा है, ये काट कहाँ रहा है? तो आपको पता है बेटा ये क्या है, ये आपके नाइट्रोजनी क्षार हैं, ठीक है, ये आपके नाइट्रोजनी क्षार हैं, और ये नाइट्रोजनी क्षार आपस में कैसे जुड़े हैं? नाइट्रोजनी क्षार आपस में कैसे जुड़े हैं बेटा? ये जुड़े हैं आपके पेंटोज शुगर से, पेंटोज शर्करा से, तो ये आपके शुगर फॉस्फेट बॉन्ड को काटते हैं। चलो इसको भी समझ लेते हैं। आपने न्यूक्लिक अम्ल का स्ट्रक्चर तो देखा होगा जेनेटिक्स में, ये आपकी पेंटोज शुगर है, one two three four five. मैंने मॉलिक्यूल, बायोमोलिक्यूल्स में भी ये पढ़ाया है, one two three four five, one two three four five. इसके ऑपोजिट में one two three four five, one two three four five, one two three four five, ठीक है। ये पेंटोज शुगर हो गई। अब ये पेंटोज शुगर आपस में कैसे जुड़े होते हैं बेटा? ये जुड़े होते हैं आपके एस्टर बॉन्ड से, और क्योंकि ऊपर भी फॉस्फेट मतलब ऊपर भी एस्टर बॉन्ड नीचे भी एस्टर बॉन्ड, तो इसको हम क्या बोलते हैं? फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड। हाँ या नहीं? बायोमोलिक्यूल्स में पढ़ा चुकी हूँ, इससे बहुत ज्यादा डिटेल में यहाँ पे नहीं बता रही हूँ, फिर भी काफी कुछ बता रही हूँ। इसको हम क्या बोलते हैं कि ये फॉस्फोडाइएस्टर बंध से जुड़े हुए हैं, ठीक है। और यहाँ पर बेटा हमने ये भी बताया था कि ये आपस में जो नाइट्रोजनी क्षार हैं, ठीक है, ये मैं एन लिख रही हूँ यहाँ पे फिलहाल नाइट्रोजनी क्षार को सिंपल, ये आपस में किससे जुड़े हैं? ग्लाइकोसिडिक बंध से, हाँ या नहीं? ये आपस में नाइट्रोजनी क्षार से किससे जुड़े हैं? ग्लाइकोसिडिक बंध से। मैं एन लिख रही हूँ सिंपल, सी है तो जी से जुड़ेगा, ए है तो टी से जुड़ेगा, है ना। और इनके बीच में बेटा कौन सा बॉन्ड होता है? इनके बीच में होता है हाइड्रोजन बॉन्ड, ठीक है। अगर सी है तो जी से ट्रिपल बॉन्ड से जुड़ेगा, ए है तो टी से डबल बॉन्ड से जुड़ेगा, टी है तो ए से डबल बॉन्ड से जुड़ेगा। क्लियर है? अब जब भी बेटा यहाँ पर बीच में आएगा कौन काटने के लिए? प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियस, तो वो कहाँ से काटेगा इसको? यहां से काटेगा, ठीक है। तो ये बेटा इसको हमेशा शुगर फॉस्फेट बंध से, यानी शुगर फॉस्फेट बॉन्ड को काटता है। किसको काटता है? शुगर फॉस्फेट बंध को। ये एनसीईआरटी में दिया हुआ है और ये इंपॉर्टेंट है। ये शुगर है ना, ये फॉस्फेट है ना, तो शुगर और फॉस्फेट के फॉस्फेट के बीच से ये इसको काट रहा है। तो ये क्या कर रहा है बेटा? ये शुगर फॉस्फेट बंध से इस न्यूक्लिक अम्ल को या न्यूक्लियोटाइड को काटने का काम कर रहा है। इसको हम क्या बोलते हैं? शुगर फॉस्फेट बॉन्ड से प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियस आकर के काटता है, ठीक है। क्लियर है? यस यस, बिल्कुल सही है गुंजन तिवारी, डन। आगे बढ़े बेटा, ये हो गया आपका न्यूक्लियस। तो हमने दो एंजाइम कर लिए, पहला हमने कर लिया आपका लाइसिंग एंजाइम्स, दूसरा बेटा हमने कर लिया आपका न्यूक्लियस, तीसरा बेटा अब आता है आपका एल्कलाइन फॉस्फेटेज। तीसरा क्या आता है बेटा आपका? एल्कलाइन फॉस्फेटेज। अब एल्कलाइन फॉस्फेटेज क्या करता है, इस पर हम, इस पर हम बात करते हैं। एल्कलाइन फॉस्फेटेज, फॉस्फेटेज ये बेटा जब भी आप डीएनए को काटते हो, ठीक है, आप इसके पहले दोनों स्ट्रैंड्स को अलग करोगे, फिर आप इसको काटोगे। काटने के बाद बेटा ये फाइव डैश सिरे से फॉस्फेट को हटाता है, फाइव डैश सिरे से फॉस्फेट समूह को हटाता है, ठीक है। क्यों हटाता है? ताकि ये वापस से डीएनए ना जुड़ जाए। अगर हमने फॉस्फेट तोड़ दिया तो दो शुगर आपस में नहीं जुड़ पाएंगे ना। दो शुगर को आपस में जोड़ने का काम कौन कर रहा है? फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड, है ना। तो दो शुगर को आपस में जोड़ने के लिए फॉस्फेट चाहिए ना। तो मैं पांच डैश सिरे से, कौन सा पांच डैश सिरा है ये, मैं यहां से बेटा एल्कलाइन फॉस्फेटेज लगा के फॉस्फेट समूह को हटा दूंगी, ताकि आगे अगर इसको कोई शुगर मिले तो ये उससे जुड़ ना जाए, है ना, क्योंकि जुड़ने के लिए इसको फॉस्फोडाइस्टर बंध बनाना है। मैंने फॉस्फेट ही हटा दिया, को, कोई बंध बंध नहीं बन पाएगा। क्लियर है? चलो आगे बढ़ते हैं बेटा। ये हो गया आपका अल्कलाइन फॉस्फेटेज। फिर हम बात करते हैं अगले एंजाइम की। चौथा एंजाइम है आपका लाइगेज।
कौन सा है आपका चौथा? लाइगेज। लाइगेज मतलब जो जोड़ने का काम करता है, ठीक है। तो ये दो डीएनए के खंडों को जोड़ता है, ठीक है। ये दो डीएनए के खंडों को आपस में जोड़ने का काम करता है। पांचवा आपका एंजाइम हो गया बेटा फॉस्फोराइलेज। कौन सा हो गया? फॉस्फोराइलेज। ये जब दो डीएनए के खंड आपस में जुड़ते हैं, ठीक है, तो उनको जोड़ते समय बेटा बीच में फिर से फॉस्फेट तो चाहिए ना। क्या करेगा फॉस्फेट? फॉस्फेट दोनों के साथ फॉस्फोडाइस्टर बंध बना लेगा। तो ये बेटा फॉस्फोराइलेज पांच डैश सिरे पर फॉस्फेट समूह को जोड़ता है। क्या करता है बेटा? ये फॉस्फेट समूह को जोड़ता है, जिससे कि लाइगेज अपना काम कर सके और एक पूरा डीएनए या रिकॉम्बिनेंट डीएनए बन सके। इसके बाद आता है बेटा आपका अगला, अगला कौन सा है आपका? Sixth is polymerase. Poly मतलब बहुत सारे, यस, पॉलीमर मतलब बहुलक। तो ये बेटा डीएनए के या डीएनए की प्रतिकृति बनाने में सहायक है। प्रतिकृतियां बनाने में, प्रतिकृतियां क्या होती हैं बेटा? प्रतिकृतियां हैं आपकी कॉपीज, एक जैसे कई सारे डीएनए बनाने हैं, प्रतिकृतियां बनाने में सहायता करते हैं, ठीक है। ये हो गया पॉलीमरेज। और लास्ट हो गया बेटा आपका रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज। क्या हो गया बेटा? Reverse transcriptase. अब आप सबको पता है बेटा कि डीएनए से अगर आप आरएनए बनाओगे तो इस प्रक्रिया को हम क्या बोलते हैं? ट्रांसक्रिप्शन। और ट्रांसक्रिप्शन के लिए जो एंजाइम लगता है उसको हम बोलते हैं ट्रांसक्रिप्टेज, ठीक है। लेकिन अगर मुझे आरएनए से डीएनए बनाना है, मुझे आरएनए से डीएनए बनाना है, तो ये उल्टा हो गया ना, ट्रांसक्रिप्शन का उल्टा हो गया, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन हो गया। तो रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन के लिए जो एंजाइम चाहिए वो हो गया बेटा आपका रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज। क्लियर हो गया। तो रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज क्या करता है बेटा? ये आरएनए से डीएनए का निर्माण करवाते हैं। जल्दी बताओ, एंजाइम वाला पार्ट क्लियर है? थम्स अप दे दो जल्दी से। यस राज, बिल्कुल सही है। एंजाइम वाला पार्ट क्लियर है? लाइक्स बहुत थोड़े हैं बेटा आज क्लास में, ऐसा क्यों? कोई दुश्मनी? जल्दी बता दो। यस डन, यहां तक समझ में आया सबको? हाँ जी, यहां तक सबको समझ में आया ना? अब तुम्हारे वो संवाहक और होस्ट करा देती हूँ, फिर अपन पांच मिनट का ब्रेक लेंगे, फिर आपकी टेक्निक होगी। डेढ़ घंटा मैंने कहा था ना, डेढ़ घंटा मुझे झेल लो, तो डेढ़ घंटे में तुम्हारे अभी सात मिनट छह मिनट बचे हैं, छह मिनट और झेल लो। छह मिनट में मैंने तुम्हें एक चीज और पढ़ानी है, चलो पौने दो घंटे झेल लेना, उसके बाद तो यूं हवा में निकल जाएगा चैप्टर, सच्ची बता रही हूँ। हाँ सच्ची। अनुलेखन बोलते हैं ट्रांसक्रिप्शन को। अच्छा ठीक है लकी, यार इतनी इतनी हिंदी थोड़ी कमजोर है, यहाँ पे हिंदी में थोड़ा हाथ तंग है हमारा, ये तुम बताते रहो। चलो तो एंजाइम्स क्लियर है। तो हमारा पहला टूल क्या था बेटा? हमारा पहला टूल था, अगर आपको जैव प्रौद्योगिकी में इतना ही शौक है कुछ काम करने का, तो भैया एंजाइम्स के बारे में पढ़ लो। पूरी जैव प्रौद्योगिकी का कोई भी अगर आपको प्रोसेस करना है तो आपको इन सात के अलावा किसी आठवें एंजाइम की जरूरत फिलहाल जनरली तो नहीं है, कुछ स्पेशल टेक्निक करो तो और हो सकती है। डन। अब एंजाइम्स तो मिल गए, एंजाइम की मदद से आपने कुछ कुछ काम कर लिया, ठीक है। अब आपको क्या चाहिए बेटा? पीवाईक्यू का अलग सेशन चल रहा है, आपको पता है ना बेटा अविनाश, पीवाईक्यू के अलग से एक सेशन आ रही है, सीरीज आ रही है, रात को आठ बजे आपको बायो के पीवाईक्यूज मिलते हैं ना हर चैप्टर के। अब आपको चाहिए संवाहक, तीसरा चाहिए आपको होस्ट। होस्ट क्या होता है बेटा? मैंने कहा इकोलाई के अंदर हमने सारे एक्सपेरिमेंट किए हैं, हमने कोई भी जीन उठा के वो क्या करेगा, हमने इकोलाई में डाल दिया, हमने कोई भी जीन उठाया इकोलाई में डाल दिया। तो बेटा इकोलाई क्या है? एक परजीवी है, ठीक है। अब इकोलाई तक जीन गया कैसे? इकोलाई तक जीन जिसके भी थ्रू जाएगा उसको हम बोलते हैं संवाहक, ठीक है। तो अगली हेडिंग बेटा जो आती है इसमें आज की क्लास में, वो आती है आपकी संवाहक। तो संवाहक क्या है बेटा? ये डीएनए या आरएनए जो वांछित जीन को, वांछित जीन को परजीवी कोशिका में स्थानांतरित करते हैं, स्थानांतरित करने में सहायक, ठीक है। तो संवाहक क्या है बेटा? संवाहक ऐसे डीएनए या ऐसे आरएनए हैं जो आपके वांछित जीन को किसी भी परपोषी कोशिका के अंदर ले जाने का काम करेंगे, ठीक है। जैसे अभी हमने पीछे क्या देखा था, सिमियन वायरस, जो पॉल बर्ग अंकल थे उन्होंने सिमियन वायरस का एक सिमियन वायरस का एक जीन निकाला और उसको इकोलाई में डाला। पर कैसे डाला, किसकी मदद से डाला? उन्होंने बेटा उसको लैम्डा फेज की मदद से डाला। तो लैम्डा फेज क्या है वहां पे? संवाहक। वहीं बेटा हमने क्या देखा, आरडीएनए किसने बनाया था? स्टैनली कोहेन, हर्बर्ट बॉयर ने उन्नीस सौ बहत्तर में। उसमें उन्होंने एक प्रतिजैव प्रतिरोधी जीन को डाला, किसके अंदर? इकोलाई के अंदर। पर कैसे डाला? सैल्मोनेला टाइफिम्यूरियम जीवाणु के प्लाज्मिड के साथ जोड़ करके डाला। पीसीआर रिएक्शन के बारे में भी बताऊंगी इनोसेंट बॉय। सबर नाम की चीज सुनी है? नहीं सुनी है तो सुन लो, थोड़ा सा रखो फिर बताऊंगी, ठीक है। तो यहाँ पर बेटा जो संवाहक है वो क्या था आपका? आर आरडीएनए जो सबसे पहले बना था उसमें संवाहक क्या था बेटा आपका? साल्मोनेला टाइफीमीरियम बैक्टीरिया का प्लाज्मिड। ठीक है, तो संवाहक है क्या ये बेटा? कोई डीएनए या आरएनए ही है, कोई न्यूक्लिक अम्ल ही है जो कि आपके वांछित जीन को बिठा करके अपने साथ किसी और परपोषी कोशिका में डाल रहा है। एक संवाहक के या एक आदर्श संवाहक की क्या-क्या विशेषताएं होनी चाहिए, ये इंपॉर्टेंट है। आदर्श संवाहक आप किसे बोलेंगे? ठीक है, तो आदर्श संवाहक होने के लिए कुछ इस तरीके की विशेषताएं होनी चाहिए। सबसे पहला बेटा उसमें एक ओआरआई स्थल होना चाहिए, ओआरआई स्थल होना चाहिए। ओआरआई क्या होता है बेटा? ओआरआई का मतलब होता है ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन, मतलब यहां से प्रतिकृति की शुरुआत होगी। क्या होगी बेटा? यहां से प्रतिकृति की शुरुआत, या प्रतिकृति यहां से प्रारंभ होगा, यहां से प्रतिकृति बननी शुरू होगी, पहला। ठीक है, तो आदर्श संवाहक के पास कम से कम एक ओआरआई ओआरआई स्थल होना चाहिए। दूसरा बेटा इसके पास एक आरओपी स्थल होना चाहिए। आरओपी का मतलब क्या है बेटा? Repli, protein replication, protein of replication, protein of replication. ठीक है, मतलब प्रतिकृति की प्रोटीन या प्रतिकृति बनाने वाली प्रोटीन उसके पास एक होनी चाहिए। ठीक है, जब तक ये प्रतिकृति बनाने वाली प्रोटीन नहीं आएगी तब तक प्रतिकृति की शुरुआत नहीं होगी। ठीक है, उसके पास कम से कम एक आरोपी स्थल होना चाहिए। तीसरा बेटा उसके पास कम से कम एक रेस्ट्रिक्शन साइट होनी चाहिए, यानी उसके पास कम से कम एक प्रतिबंधन स्थल होना चाहिए, है ना, एक प्रतिबंधन स्थल होना चाहिए, मतलब उसके पास कम से कम एक पैलिंड्रोम होना चाहिए, एक पैलिंड्रोम अनुक्रम होना चाहिए। ठीक है, उसके पास कम से कम एक क्लोनिंग मार्कर होना चाहिए। मार्कर, सेलेक्टेबल मार्कर को हम क्या बोलते हैं बेटा हिंदी में, जल्दी से बताना, मिस एक्सेप्शन हो या चली गई? हाँ बताओ जरा, और क्या है? क्लोनिंग वेक्टर, उसके पास कम से कम एक क्लोनिंग साइट होनी चाहिए, क्लोनिंग स्थल, क्लोनिंग स्थल तो प्रतिबंधन स्थल हो गया, इसी को बेटा हम क्लोनिंग स्थल भी बोल देते हैं। ठीक है, सेलेक्टेबल मार्कर को हिंदी में क्या बोलते हैं? प्रतिबंधन या क्लोनिंग स्थल। सेलेक्टेबल मार्कर को बेटा क्या बोलते हैं जल्दी से बता दो मुझे। वर्ण योग्य चिन्हक, थैंक यू बेटा। उसके पास कम से कम एक वर्ण योग्य चिन्हक होना चाहिए, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं एक सेलेक्टेबल मार्कर होना चाहिए।
और बेटा इसकी एक और खासियत कि ये आकार में छोटे होने चाहिए, आकार में छोटे होने चाहिए, क्योंकि जितने बड़े होंगे उनको संभालना उतना मुश्किल होगा। तो एक संवाहक, एक आदर्श संवाहक के क्या क्या बेटा मतलब क्वालिटीज होनी चाहिए, ये होनी चाहिए पांच, ठीक है। कम से कम उसके पास एक ओआरआई स्थल होना चाहिए। ओआरआई स्थल वो स्थल होता है जहां से ओआरआई मतलब ओरिजिन, जहां से शुरुआत होगी किसकी, प्रतिकृति बनने की। दूसरा, उसके पास एक कम से कम आरोपी स्थल होना चाहिए। आरोपी स्थल वो स्थल जहां पे प्रोटीन बनेगा, वो प्रोटीन जो रेप्लिकेशन यानी कि प्रतिकृति बनाने के लिए जरूरी है। तीसरा, उसके पास कम से कम एक प्रतिबंधन या क्लोनिंग स्थल होना चाहिए, वो स्थल जहां पे पैलिंड्रोमिक अनुक्रम है, मतलब जहां पर आके के प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियस कट करेगा, ठीक है। जब तक पुनर्योगज को अपुनर्योगज से अलग कर सके, अपुनर्योगज से पुनर्योगज से अलग कर सकें। अभी मैं समझाऊंगी, ये वाला पॉइंट ही थोड़ा सा परे हो जाता है और यही से बेटा आपकी NEET में क्वेश्चन आता है, आ चुका है, कई बार आ चुका है। और पांचवा सबसे last but not the least, आकार में छोटे होने चाहिए, बहुत ज्यादा बड़ा आकार होगा तो उनको हैंडल करना मुश्किल हो जाना, ठीक है। अब बेटा सबसे कॉमन संवाहक जो आपकी एनसीईआरटी में बनाई है, एनसीईआरटी है, इसको फिलहाल हम हटाते हैं। हाँ, इसमें एक एनसीईआरटी में लाइन दी हुई है कि आज की डेट में बेटा हमारे पास 900 से अधिक प्रतिबंधन एंजाइम है, जिनको हमने लगभग 230 जीवाणुओं के प्रभेदों से निकाला हुआ निकाला है, ठीक है। हिंड टू सबसे पहला बेटा निकाला गया है, है ना, और विशिष्ट क्षारक अनुक्रम को हिंड टू की पहचान अनुक्रम कहते हैं, और इसको बेटा हमने सबसे पहले आइसोलेट किया था। इसके बाद फिर और क्या है, इको आर वन का नाम कैसे दिया वो देख लो, Escherichia coli R Y R Y thirteen इसका प्रभेद था, ठीक है। बस ये सब मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ। ये लाइन इंपॉर्टेंट है कि कम से कम आज की डेट में 900 से ज़्यादा प्रतिबंधन एंजाइम ढूंढे जा चुके हैं और इनको हमने लगभग जीवाणु के 230 स्ट्रेन से यानी कि प्रभेदों से निकाला है, ठीक है। मतलब एक एक एंजाइम, एक एक जीवाणु से हमने कई कई सारे प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियस निकाले हैं, ठीक है। चलो आगे आ जाते हैं बेटा, ये पैलिंड्रोमिक अनुक्रम सब पढ़ा चुकी हूँ, इको आर वन का मैं काम बता चुकी हूँ, ठीक है। ये कुछ अन्य आपके वो हैं, हिंड थ्री, इको आर टू, ये जब आपको पीडीएफ मिलेगा ना, हिंड टू का है G T T G T C G A C, जो आप बोल रहे थे ना मैडम ब्लंट एंड्स क्या होते हैं, G T C G A C, ये G T C G A C, तो ये बेटा जी और सी के बीच से काटता है, तो इससे जो एंड मिलेगा इसको हम ब्लंट एंड्स बोलते हैं, और ये आपका हिंड टू का प्रतिबंधन स्थल है, तो ये आपको पीडीएफ में मिल जाएगा, ठीक है। चलो आगे आ जाते हैं, कहाँ गया वो संवाहक, अरे यार पीबीआर तीन सौ बाईस, हम्म, आ जाओ यहाँ पे, ठीक है। तो ये बेटा आज की डेट में एक आर्टिफिशियल संवाहक बनाया गया था, बिल्कुल एग्जाम के लिए यूजफुल अब नहीं है, हिंदी टू पूछा जा सकता है, देख लेना एक बार। आज की डेट में बेटा जो संवाहक जो हम पढ़ते हैं, जो आपके एनसीईआरटी में दिया है, वो है बेटा पीबीआर 322, ठीक है। पीबीआर 322 में पहली बात तो पीबीआर 322 का क्या मतलब है हम उसके बारे में पढ़ेंगे। ये मैं पीबीआर 322 बना रही हूँ, यहीं पे बना देती हूँ ना। ये है आपका पीबीआर 322। सबसे पहले तो आपको इनका मतलब पता होना चाहिए, NEET पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट। जहां जहां स्टार बना रही हूं देख लेना, आए हुए क्वेश्चन है। यहाँ पे पी का मतलब है बेटा प्लाज्मिड, ठीक है। इस प्लाज्मिड को किसने बनाया था? बी और आर, मतलब अंकल जी का नाम था बॉलीवर, नमस्ते अंकल, और रॉड्रिग्यूज, नमस्ते अंकल, बॉलीवर और रॉड्रिग्यूज। और 322 मतलब प्रयोग की संख्या, ठीक है। मतलब उन्होंने 322 बार जाकर के जब प्रयोग किया तब जाकर के बेटा उनका ये पीबीआर 322 बना, ठीक है। उससे पहले उन्होंने 321 बार कोशिश की और वो हारते गए, कुछ कुछ ना कुछ कमी निकलती जा रही थी, निकलती जा रही थी। 322वीं बार जब उन्होंने जाके प्रयोग किया तब जाके बेटा ये पीबीआर 322 फाइनल बना। अब हमें देख लो, इनसे हमें एक सीख मिलती है। क्या? हम एक बार कोई चीज पढ़ते हैं, स्पेशली मैं बात करूं फिजिक्स की, है ना, फिजिक्स में एक बार एक टॉपिक पढ़ते हैं, क्वेश्चन लगाते हैं, नहीं बनता, चलो थोड़ा हिम्मत हार जाते हैं, फिर हम दोबारा कोशिश करते हैं, चलो एक और बार ट्राई करते हैं। दो तीन बार जब ट्राई करने पर नहीं बनता तो हम उस चैप्टर को या उस क्वेश्चन को छोड़ देते हैं। मैम सुनिए, ब्रेक दो <laughs> देते हैं, रुको, है ना, फिर हम उसको छोड़ देते हैं, ठीक है, कि नहीं यार ये अपने परे है, ये नहीं आएगा हमें समझ में। इनसे कुछ सीखो। 321 बार हार मानने के बाद भी इन्होंने हिम्मत नहीं हारी और 322वीं बार प्रयास किया और 322वीं बार में इनको ये समझ में आ गया, इनका ये बन गया, है ना। तो जो हम बेटा दो तीन बार में हिम्मत हार जाते हैं, हो सकता है चौथी बार लगाओ तो शायद समझ में आ जाए, है ना। तो इसलिए बेटा हिम्मत नहीं हारनी, इससे हमें ये सीख मिलती है। पीबीआर 322 के बारे में पढ़ते हैं, चलो तब तक ब्रेक ले लेते हैं, बच्चों के बड़े अरमान है, मैडम ब्रेक दे दो। बिल्कुल देंगे भैया, क्यों नहीं देंगे ब्रेक, ये बताओ हमें, ब्रेक नहीं देंगे तो कहाँ जाएंगे, हैं। चलो ब्रेक ले लेते हैं, 5 मिनट का बहुत है, चलो स्टार्ट।
हाँ जी, वॉइस प्रॉब्लम, वॉइस प्रॉब्लम, टपलू झपलू कौन है ये टपलू झपलू? फोन कहाँ छूट गया मेरा? रुको फोन ले आओ एक मिनट। हम्म, चलो स्टार्ट करें।
हम्म। मैम एक बार जीन क्लोनिंग बता दो। अभी बताएंगे बेटा, अभी बताएंगे, रुक जाओ। पॉलीमरेज पे आने तो दो मुझे, पीसीआर में बता दूंगी, ठीक है। चाय पी लो, इतनी गर्मी में और भी दोपहरी में पौने चार बजे कौन चाय। अच्छा हाँ, चार बजे चाय का टाइम तो होता है लोगों का। स्टार्ट मैम, ओके हरीश, बस मैं तुम्हारे इसी स्टार्ट का इंतजार करी, तुम बोलो तो मैं शुरू करूं। इस पीबीआर तीन सौ बाईस में बेटा सबसे पहली बात तो क्या क्या अपन उस पर बात करते हैं। मैं चित्र बना लूँ पहले? हाँ जी, तो एम्पीसिलिन प्रतिरोधी जीन है ये ए एम पी आर, जिसके ऊपर Prashant Pawar P S T one और पी वी यू वन दो प्रतिबंधन स्थल हैं, जो कि इकोनॉमिक्स की क्लास अटेंड करने गए। किसकी क्लास अटेंड करने गए? इकोनॉमिक्स की, है ना। जगह है बीच में कि नहीं है? हाँ है। इको क्लेवन, इतना सुंदर बना था सर्कल एक ही बार में। इको आर वन क्लावन, क्लास थी हिंदी मीडियम में, हिंद थ्री। वहाँ पे जाके इनने टीचर का नाम पूछा, सर सर आपका नाम क्या है? तो टीचर का नाम था ब्राह्मण सलमान। क्लास अटेंड करके खुशी खुशी आए घर पे। घर आके दोनों में चर्चा हुई अमर और प्रशांत पवार में कि भैया चलेंगे क्या दोबारा इनकी क्लास अटेंड करने। तो ओ आर आई स्थल था एक, ठीक है। ओ आर आई स्थल पे जाके उन्होंने बोला, अच्छा ओ आर आई नहीं, पहले आर ओ पी स्थल आएगा, एक बीच में फिर दो दो दो। उसने कहा मैं रस्सी से लटक के मर जाऊंगा पर दोबारा नहीं जाऊंगा। पी वी यू टू, और यहाँ से क्लास शुरू हुई थी सात पैंतीस पे, ठीक है। चलिए तो बेटा बात कुछ इस प्रकार है कि अमर और प्रशांत पवार, याद करने की एक ट्रिक है, यहाँ से क्वेश्चन आता है इसलिए, ठीक है। अमर और प्रशांत पवार दो दोस्त थे, अमर और प्रशांत पवार दो दोस्त थे। यहाँ पे मैं, ये दोनों गए बेटा, कॉमर्स के स्टूडेंट थे जो कि इकोनॉमिक्स की ट्यूशन लेते थे, तो इकोनॉमिक्स की क्लास अटेंड करने के लिए गए, ठीक है। और क्लास थी हिंदी मीडियम में, क्योंकि ये तुम्हारी तरह हिंदी मीडियम के बच्चे थे।
जब क्लास अटेंड करने गए तो बच्चे पूछते मैडम आपका नाम क्या है, सर आपका नाम क्या है? तो यहाँ पे सर ने नाम पूछा, सर से नाम पूछा गया। तो टीचर का नाम था क्या? टीचर का नाम था ब्राह्मण सलमान। प्लीज़ कोई भी इसको गलत तरीके से ना ले, केवल याद करने के लिए ट्रिक है, वो भी मेरी नहीं है, मैंने चुराई हुई है किसी की, ठीक है। तो टीचर का नाम क्या था? ब्राह्मण सलमान। क्लास बेटा स्टार्ट करने गए तो क्लास की ओरिजिन यानी कि शुरुआत कितने बजे थी? क्लास की शुरुआत थी सात बज के पैंतीस मिनट पे, ठीक है। सात बज के पैंतीस मिनट पे क्लास शुरू होनी थी। क्लास अटेंड करके आए, फिर दोनों के बीच में डिस्कशन हुआ क्या करना है, अच्छा लगा टीचर, पढ़ेंगे क्या दोबारा इनकी क्लास है? तो पवार बोला कि मैं दोबारा नहीं जाऊंगा, ठीक है। पवार क्या बोला, मैं तो दोबारा नहीं जाऊंगा, मैं रस्सी यानी कि रोप से लटक के मर जाऊंगा पर दोबारा नहीं जाऊंगा, ठीक है। जबकि अमर बोला भाई मैं तो जाऊंगा, मुझे तो बहुत अच्छी लगी, ठीक है। चलो तो यहाँ पे बेटा इसको याद करने का ट्रिक देखिएगा। अमर, ये वाला जो पूरा जीन है, ये वाला पूरा जीन है एम्पिसिलिन रेजिस्टेंट। तो मैंने क्या बोला, एक आदर्श संवाहक के पास एक ओआरआई स्थल होना चाहिए जो इसके पास था, एक आरओपी स्थल होना चाहिए जो इसके पास था, उसके पास कम से कम एक क्लोनिंग स्थल होना चाहिए, ठीक है। पीयूष सर का ट्रिक है, सॉरी मैंने पीयूष सर से तो नहीं लिया है, और मैं ये ट्रिक कब से पढ़ा रही हूँ यार, पिछले सात आठ साल से पढ़ा रही हूँ, है ना। मैंने पीयूष सर से तो नहीं लिया है, किसी और से मैंने लिया है, लेकिन बहुत कॉमन है ये, ठीक है, बहुतों में चलता है। तो अमर और प्रशांत पवार, प्रशांत पवार दो दोस्त थे, ठीक है। तो ये बेटा जो मैंने क्या बोला, इसके पास एक ओआरआई स्थल होना चाहिए, एक आरओपी स्थल होना चाहिए, एक इसके पास क्लोनिंग स्थल होना चाहिए। तो इसके पास तो कई सारे क्लोनिंग स्थल हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात। अब आपको कहोगे मैडम आठवां भी तो है, तो आठवां क्लोनिंग स्थल इसलिए नहीं है क्योंकि बेटा आप आरओपी को नहीं काट सकते। अगर आप यहाँ काटोगे तो आरओपी कट जाएगा, आरओपी कट जाएगा तो यहाँ से प्रतिकृति बन ही नहीं पाएगी क्योंकि यहाँ पे प्रोटीन बनाने वाला कोई नहीं है, ठीक है। तो आपका ये आठवां क्लोनिंग स्थल नहीं है, इसके पास क्लोनिंग स्थल केवल और केवल सात है, ठीक है। और मैंने क्या बोला, इसके पास कम से कम वर्णयोगी चिन्हक एक होना चाहिए, तो इसके पास बेटा दो वर्णयोगी चिन्हक है, ठीक है। एक हो गया एम्पिसिलिन रेजिस्टेंट जीन और दूसरा हो गया बेटा आपका टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंट जीन। एम्पिसिलिन और टेट्रासाइक्लिन दो प्रतिजैव हैं, क्या है ये बेटा, एंटीबायोटिक्स हैं। एम्पिसिलिन और टेट्रासाइक्लिन ये क्या है बेटा, ये दोनों एंटीबायोटिक्स हैं, एंटीबायोटिक्स पता है ना, जो हम जीवाणुओं को मारने के लिए खाते हैं, प्रतिजैव हैं, ठीक है। तो इनके पास इन दोनों प्रतिजैवों के लिए प्रतिरोधी जीन है। मतलब अगर आप किसी जीवाणु में जिसके अंदर ये वाला पीबीआर 322 वाला प्लाज्मिड उपस्थित है, इसको अगर आप एम्पिसिलिन के माध्यम में डालोगे तो ये नहीं मरेगा, टेट्रासाइक्लिन के माध्यम में डालोगे तो भी नहीं मरेगा। क्यों? क्योंकि इसके पास एम्पिसिलिन और टेट्रासाइक्लिन दोनों के लिए प्रतिरोधी जीन है, ठीक है। चलिए फिर बेटा इसके पास और क्लोनिंग सेल, और ये साइज में भी छोटा है, तो ये बेटा उन्होंने बनाया अपने लैब में। अब यहां से जो क्वेश्चन बनता है जरा उस पर देखिएगा। ये एम्पिसिलिन प्रतिरोधी जीन है, मतलब इतना बड़ा जीन का टुकड़ा अगर इसमें उपस्थित है तो तो ये एम्पिसिलिन माध्यम में नहीं मरेगा, प्लस इतना बड़ा जीन का टुकड़ा अगर इसके पास है तो ये टेट्रासाइक्लिन के माध्यम में भी नहीं मरेगा। ये चीज क्लियर है। इस जीन के टुकड़े की उपस्थिति की वजह से ये एम्पिसिलिन के माध्यम में नहीं मरेगा और इस जीन की उपस्थिति की वजह से ये टेट्रासाइक्लिन के माध्यम में भी नहीं मरेगा। जल्दी जल्दी मुझे साथ साथ थम्स अप देते जाओ, क्योंकि एक साथ मैं दोबारा नहीं समझाऊंगी, ठीक है। अभी बताते जाओ जितना समझ में आता जा रहा है। यस, जल्दी बोलो, क्लियर है यहां तक? इसके पास एक ओ आर आई स्थल है, मतलब यहां से ओरिजिन होगा, यहां से शुरुआत होगी रेप्लिकेशन की, जो प्रतिकृति है वो यहां से बननी शुरू होगी, ठीक है। इस ओ आर आई स्थल से एक प्रोटीन बन के जाएगा आरओपी, ठीक है, सॉरी आरओपी स्थल से एक प्रोटीन बन के आएगा, है ना, प्रोटीन ऑफ रेप्लिकेशन। ये प्रोटीन जब बन के आएगा ओ आर आई स्थल पे तो प्रतिकृति बनने की शुरुआत होगी, और प्रतिकृति बनने की शुरुआत होगी। अब प्रतिकृति, आप अपना कोई भी क्लोनिंग जो स्थल है, यहाँ पे जो क्लोनिंग स्थल है ना, ये P S T one, P V one, Eco R one, ये बेटा वो पैलिंड्रोम अनुक्रम है जहां पर आप अपने कोई भी वांछित जीन को लगा सकते हो, ठीक है। आप पैलिंड्रोम अनुक्रम इसको काटोगे किसी भी प्रति से, रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस से, वो इसको काटेगा, काटने के बाद यहाँ पे आप अपना वांछित जीन लगा सकते हो। फिर बेटा आप इसमें जो भी आपको कलाकारी करनी है करो, है ना, ठीक है। तो यहाँ पे बेटा इस पूरे जीन की वजह से ये एम्पिसिलिन माध्यम के लिए प्रतिरोधी है, इस पूरे जीन की वजह से ये टेट्रासाइक्लिन माध्यम के लिए प्रतिरोधी। आपको दो ही चीजें याद रखनी है, एक अमर और प्रशांत पवार, यानी कि एम्पिसिलिन रेजिस्टेंट जीन जो है, एम्पिसिलिन प्रतिरोधी जीन पर दो क्लोनिंग स्थल हैं, एक पी एस टी वन और दूसरा पी वी you one, ठीक है। वहीं बेटा टेट्रासाइक्लिन प्रतिरोधी जीन पर दो क्लोनिंग स्थल हैं, एक बैम एच वन और दूसरा सेल वन, ठीक है। ये इतना आप पहले याद रखो। अब यहां से क्वेश्चन कैसे आता है वो समझिएगा। यहां से क्वेश्चन कुछ इस तरीके से आता है कि मैंने एक वांछित जीन को पीबीआर 322 के पीएसटी स्थल पर लगाया, ठीक है। मैंने एक वांछित जीन को, ये पीबीआर 322 है, अच्छा अगली स्लाइड पे आ जाओ। मैंने एक वांछित जीन को पीबीआर 322 के पी एस टी वन अनुक्रम पर लगाया, मतलब यहाँ लगाया, ठीक है। ये कौन सा अनुक्रम था? पी एस टी वन का क्लोनिंग स्थल था, ठीक है। तो मैंने अपने वांछित जीन को पी एस टी वन क्लोनिंग स्थल पर लगाया, ठीक है। मतलब ये क्या बन गया बेटा? ये बन गया रिकॉम्बिनेंट डीएनए, ठीक है। ये क्या बन गया? रिकॉम्बिनेंट डीएनए, क्योंकि मैंने इस पीबीआर में अपना वांछित जीन लगा दिया, ठीक है। कहाँ लगाया? पी एस टी वन क्लोनिंग स्थल पर। उसके बाद बेटा इस प्लाज्मिड को मैंने इकोलाई, ये इकोलाई है, ये इसका खुद का डीएनए है, और इसके अंदर बेटा मैंने इस वांछित जीन को पी, पीबीआर तीन सौ बाईस के साथ मिला करके लगा दिया, ठीक है। ये मैंने इसके अंदर अपना रिकॉम्बिनेंट डीएनए डाल दिया। अब क्वेश्चन ये आएगा, मुझे बस आप इतना बता दो कि ये वाला जो इकोलाई है ये एम्पिसिलिन माध्यम में और टेट्रासाइक्लिन माध्यम में कौन से माध्यम में जीवित रहेगा? टेट्रासाइक्लिन माध्यम में। मैं इसमें से किसी भी माध्यम में अगर डालती हूँ, आप लोग मुझे शॉर्ट में टेट बताना या एएमपी बताना, आप मुझे बस इतना बताइए कि कौन से माध्यम में ये वाला इकोलाई जीवित रहेगा जिसके अंदर मैंने अपना वांछित जीन पी एस टी वन स्थल पे लगाया है। जल्दी बताओ फिर मैं समझाऊंगी। हाँ जी, पहले इससे मुझे समझ में आ जाएगा ना आपको कितना आता है। हाँ मैम, अलग सर को बोलो NEET बैच 2024 हिंदी में लाओ। बेटा बिल्कुल आएगा, क्यों नहीं आएगा ये बताओ, आने वाला है और जो आएंगे इसी मंथ आज आपके। अच्छा 2024 का तो बेटा अभी नहीं आएगा, रुक जाओ, 2024 का तो एक बार 2023 का एग्जाम हो जाए तब आएगा। अच्छा अभी भी आएगा, इस महीने भी लॉन्च होगा, दोनों में जिंदा रहेंगे। कोई कह रहा है एम्पिसिलिन में जिंदा रहेगा। आ जाओ, चलो अब बात करते हैं। आपको ये पता है कि ये वाला जो है ये एम्पिसिलिन प्रतिरोधी जीन है, ठीक है, और इस पूरे जीन के उपस्थित होने की वजह से ये एम्पिसिलिन के लिए प्रतिरोधी था, मतलब एम्पिसिलिन माध्यम में नहीं मरेगा। जबकि जो दूसरा वाला भाग है ये टेट्रासाइक्लिन प्रतिरोधी और इसके ऊपर कौन कौन से साइट है, बैम एच वन और सेल वन। यहाँ क्या है, पी एस टी वन और पी वी यू वन, है ना। मैंने क्या बोला, ये पूरा जीन होगा तो तो ये एम्पिसिलिन के माध्यम में जिंदा रहेगा, अगर और ये पूरा जीन है तो ये टेट्रासाइक्लिन के माध्यम में जिंदा रहेगा। मैंने अपना क्लोनिंग स्थल मतलब या मैंने अपना वांछित जीन कहाँ लगाया, इस पीएसटी वाले भाग पर लगाया। अब पीएसटी कौन से रेजिस्टेंट जीन के ऊपर उपस्थित है, एम्पिसिलिन प्रतिरोधी पर। तो भैया अगर मैंने अपना वांछित जीन एम्पिसिलिन प्रतिरोधी पर लगा दिया है तो सीधी बात है कि एम्पिसिलिन प्रतिरोधी अब ये नहीं रहेगा, हाँ जी, नहीं बेटा आकाश, मैंने आपका कमेंट देखा नहीं। तो एम्पिसिलिन प्रतिरोधी अब ये नहीं रहेगा। एम्पिसिलिन प्रतिरोधी नहीं रहने की वजह से एम्पिसिलिन माध्यम में बेटा ये मर जाएगा और टेट्रासाइक्लिन माध्यम में जीवित रहेगा। समझ में आया? यस। मैंने क्या बोला था, ये पूरा जीन रहेगा तो ही ये एम्पिसिलिन माध्यम में जिंदा रहेगा, लेकिन इसमें से मैंने एक छोटा सा भाग काट के अलग कर दिया, उसके बदले मैंने अपना दूसरा वांछित जीन लगा दिया, जिसकी वजह से अब ये एम्पिसिलिन प्रतिरोधी नहीं रहा, और एम्पिसिलिन प्रतिरोधी नहीं रहने की वजह से एम्पिसिलिन माध्यम में ये मर जाएगा। समझ में आया सबको? जल्दी से थम्स अप दे दो मुझे, फिर मैं अगला क्वेश्चन सॉल्व कराऊं यहाँ से। बस इतना ही आता है और यहाँ से कुछ नहीं आता। अगला क्वेश्चन सॉल्व कराऊं, सबको समझ में आ गया? यस। अगला क्वेश्चन बेटा मेरा कुछ इस प्रकार है कि अगर मैं अपने वांछित जीन को, वांछित जीन को पीबीआर 322 में, पीबीआर 322 में इस स्थल पे लगाती हूँ, ये स्थल है बेटा बैम एच वन का, तो ये बता दो बेटा इस पीबीआर 322 को मैंने जिस भी इकोलाई में डाला, ये इकोलाई का अपना क्रोमोसोमल डीएनए, इसके अंदर बेटा मैंने इस पीबीआर 322 को डाल दिया, जहां पर मेरा वांछित जीन कहाँ लगा था, ये वांछित जीन लगा था बैम एच वन साइट पे। तो बस मुझे इतना बता दो ये कौन से माध्यम में जीवित रहेगा। क्वेश्चन ध्यान से सुनिएगा, ये कौन से माध्यम में जीवित रहेगा, किसमें जिएगा, ये किसमें मरेगा मैं वो पूछ ही नहीं रही हूँ। आंसर जरा ध्यान से सुनिए, मतलब दीजिएगा, क्वेश्चन ध्यान से सुनिएगा कि कौन से माध्यम में ये वाला इकोलाई जो है ये जीवित रहेगा, कौन से माध्यम में ये जीवित रहेगा। एम्पिसिलिन, यस, समीर कुमार सागर बोल रहे हैं मैडम एम्पिसिलिन, कशिश, समीर, ब्यूटी कुमारी, ओहो यस, मुस्कान, सबको आ गया, देखा ये बात है ना, ये एम्पिसिलिन माध्यम में जीवित रहेगा। कितना सिंपल था ये, हाँ यहीं से बेटा आपका ये क्वेश्चन बनता है पीबीआर 322 पर। क्लियर है? दूसरा क्वेश्चन बेटा यहाँ पर जो बनता है वो इस पीबीआर 322 की संरचना से बनता है। आपको पता होना चाहिए कौन सा कहाँ पे कौन सा जीन उपस्थित है, तो बस ये याद रखिएगा। घड़ी में साढ़े सात यहाँ बजते हैं, ठीक है, तो साढ़े सात बजे ओरिजिन मतलब शुरुआत हो रही है, तो ओ आर आई साइट कहाँ है जहाँ पे घड़ी में सात पैंतीस बजता है। उसके बाद एम्पिसिलिन रेजिस्टेंट जीन है जिसके ऊपर पी एस टी वन और पी बी आर, क्योंकि अमर और प्रशांत पवार दो दोस्त है ना, तो पी एस टी वन और पवार पी वी वन, जो कि इकोनॉमिक्स की क्लास अटेंड करने गए, क्लास हिंदी मीडियम में थी, वहां पे जाके टीचर का नाम पूछा, टीचर का नाम था ब्राह्मण सलमान, और आए वापस तो आप पवार को इतनी गंदी लगी क्लास की मैं मर जाऊंगा, पर मैं रस्सी से लटक के मर जाऊंगा, मैं दोबारा उसकी क्लास में नहीं जाऊंगा, है ना। अमर ने बोला भैया मैं तो जाऊंगा, सीधी बात है।
ठीक है, तो ये बेटा इसको याद करने की ट्रिक है। तो पहला क्वेश्चन तो इसकी संरचना से बनता है, ठीक है, ये आपको पता होनी चाहिए। दूसरा क्वेश्चन बेटा इसमें प्रतिरोधी जीन से बनता है कि कहाँ पर आप अपना कौन सा वांछित जीन लगाओगे और उस वांछित जीन को लगाने से वो किसके लिए जीवित रहेगा, किस लिए, मतलब कौन से प्रतिजैव के लिए प्रतिरोधी रहेगा, कौन से प्रतिजैव के लिए प्रतिरोधी नहीं रहेगा। सीधी सी बात है, समझ में आया? ठीक है, तो यहाँ पर क्या हुआ, इस वाले केस में क्योंकि ये एम्पिसिलिन में मर जाएगा, टेट्रासाइक्लिन में जीवित रहेगा, मतलब ये टेट्रासाइक्लिन प्रतिरोधी रहेगा, एम्पिसिलिन प्रतिरोधी नहीं रहेगा। यहाँ पर बेटा ये एम्पिसिलिन प्रतिरोधी रहेगा लेकिन टेट्रासाइक्लिन प्रतिरोधी नहीं रहेगा। समझ में आया? एक और क्वेश्चन कर लें इसी बात पे जल्दी से, चलो एक क्वेश्चन और कर लेते हैं। एक क्वेश्चन और बेटा ये है कि यदि पीबीआर 322 में आपने वांछित जीन लगाया, कहां पर वांछित, सॉरी वांछित यहां लगेगी बिंदी, वांछित जीन लगाया पीवीयू वन क्लोनिंग स्थल पर, है ना, पीवीयू वन क्लोनिंग साइट पर, तो किस माध्यम में यह जीवित रहेगा? या क्वेश्चन देखिएगा ध्यान से, कौन से माध्यम में मरेगा, कौन से माध्यम में जीवित रहेगा, ये जरूर ध्यान से सुन लेना या पढ़ लेना जल्दी जल्दी। यदि आप अपना वांछित जीन पीबीआर 322 में पीवीयू वन क्लोनिंग स्थल पर लगाते हैं तो ये किस माध्यम में मर जाएगा? दोनों में जीवित रहेगा? नहीं श्री, बिल्कुल नहीं रहेगा। टेट्रासाइक्लिन में मर जाएगा। मैंने पूछा है किसमें मरेगा? दीपक बोल रहे हैं एम्पिसिलिन, ज्यादातर बच्चे बोल रहे हैं टेट्रासाइक्लिन का है भैया। यही बात आ गई ना, मैंने इसीलिए पहले ही तुम लोगों को याद कराया भैया। एम्पिसिलिन प्रतिरोधी के लिए अमर और प्रशांत पवार, इन दोनों में कहीं पे लगाऊंगी तो एम्पिसिलिन प्रतिरोधी नहीं रहेगा, इन दोनों में कहीं पर लगाऊंगी तो टेट्रासाइक्लिन प्रतिरोधी नहीं रहेगा। मैंने पीवीयू वन पर लगाया तो एम्पिसिलिन प्रतिरोधी नहीं रहेगा लेकिन टेट्रासाइक्लिन प्रतिरोधी रहेगा। मैंने पूछा बेटा किसमें मरेगा, तो मरेगा किसमें बेटा? ये मरेगा एम्पिसिलिन में। और जीवित किसमें रहेगा? जीवित रहेगा बेटा ये आपके टेट्रासाइक्लिन में। हाँ या नहीं? सारा गुड़ गोबर कर दिया, मेरी मेहनत पर पानी फेर दिया। समझ में आया? टेट्रासाइक्लिन में जीवित रहेगा, एम्पिसिलिन में मर जाएगा। क्लियर? चलो ये हो गया बेटा आपका पीबीआर 322। पीबीआर 322 के अलावा भी हम बेटा कल कई अन्य संवाहक पढ़ते हैं, ठीक है। अन्य संवाहक कौन कौन से हैं? तो अन्य संवाहक में बेटा सबसे पहले आते हैं आपके जीवाणु भोजी, जिनको हम बोलते हैं बैक्टीरियोफेजेस, ठीक है। यदि मुझे अपने किसी वांछित जीन को जीवाणु में डालना है, किसमें डालना है? जीवाणु में। तो जीवाणु में अपने वांछित जीन को डालने के लिए मैं जीवाणु भोजी यानी कि बैक्टीरियोफेजेस का इस्तेमाल करूंगी। बैक्टीरियोफेजेस वो विषाणु जो जीवाणुओं को संक्रमित कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा बेटा अगर मुझे पादप में डालना है तो एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियंस, एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियंस एक जीवाणु है जिसके अंदर टीआई प्लाज्मिड पाया जाता है। यहाँ पे टीआई का मतलब क्या है? This is tumour inducing, जो उसके अंदर अर्बुद कॉज करता है, मतलब अर्बुद, अर्बुद ट्यूमर में क्या होता है, बहुत जल्दी जल्दी कोशिकाएं कोशिकाएं वृद्धि करने लग जाती हैं, ठीक है। तो कोशिकाओं का गुणन बहुत जल्दी होने लग जाता है ना, ट्यूमर अर्बुद है ना, गांठ बन जाती है वहां पे, क्योंकि वहां पे कोशिकाएं बहुत जल्दी जल्दी विभाजन कर रही हैं। तो ये एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियन एक जीवाणु है जिसके अंदर बेटा एक टीआई प्लाज्मिड पाया जाता है जो कि कई सारे द्विबीजपत्री, कई सारे द्विबीजपत्री यानी कि डाइकॉट प्लांट्स में द्विबीजपत्री, इनको हम बोलते हैं डाइकॉट प्लांट्स में अर्बुद कॉज करता है, है ना, ट्यूमर कॉज करता है। ये लाइन आ चुकी है NEET में कि जो टीआई प्लाज्मिड है एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियंस का, ये सभी द्विबीजपत्री पादपों में अर्बुद कॉज करता है? नहीं, ये कई सारे द्विबीजपत्री पादपों में अर्बुद कॉज करता है, सभी में नहीं करता, कई सारों में करता है, ठीक है। तो ये बेटा इंपॉर्टेंट है। हमने क्या किया, इसका टीआई प्लाज्मिड लेकर के वहां पर अपना वांछित जीन लगा करके इसको पादपों में डाल दिया। यदि मुझे किसी जंतु कोशिका में डालना है तो बेटा मैं रेट्रोवायरस, रेट्रोवायरस यानी कि ऐसे पश्च विषाणु, ऐसे विषाणु जिनके पास आरएनए होता है, क्या होता है इनके पास? आरएनए जेनेटिक मटेरियल है, इनका इस्तेमाल करती हूँ बेटा मैं जंतु कोशिकाओं में यदि मुझे कोई बदलाव करना है उसके लिए, ठीक है, उसके लिए मैं रेट्रोवायरस यानी कि पश्च विषाणु का इस्तेमाल करती हूँ, ठीक है। क्लास अब बहुत लंबा नहीं बचा है, आ जाओ नेक्स्ट है बेटा आपका, नेक्स्ट is your, ये पीछे क्यों आ रहा है, इसको मैं बाद में सही कर दूंगी। चलो नेक्स्ट है आपका परजीवी। अब परजीवी क्या है? परजीवी है आपका होस्ट सेल। क्या है? होस्ट सेल। जिस कोशिका के अंदर आपको ये सब कुछ, हमने अब तक परजीवी क्या पढ़ा है, अब तक हमने इकोलाई पढ़ा है, है ना, हम कोई भी बदलाव करके इकोलाई में डाल रहे थे, कोई भी बदलाव किया हमने इकोलाई में डाल दिया, तो इकोलाई क्या है आपका? परजीवी है, ठीक है। यस, पूरे टॉपिक को क्लियर कीजिए। क्या क्लियर नहीं किया? एजुकेशन विद एनसीईआरटी बायो, बेटा मैंने सब कुछ आपका क्लियर किया है, आप इसके बाद एनसीईआरटी पढ़ना, आपको सब समझ में आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे पुनर्योगज और अपुनर्योगज मैं आगे बता दूंगी, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे रुको, आ जाओ, वो मैं समझ गई बच्चा क्या बोल रहा है, मैम आप क्लियर करो। यहाँ लो, ये पीबीआर 322, यहीं आ जाओ। चलो पुनर्योगज अपुनर्योगज, मैंने क्या बोला था बेटा, मैंने बोला था कि हम ये बना क्यों रहे हैं, हम ये वर्ण योग्य चिन्हक का इस्तेमाल कर रहे हैं ना, एम्पिसिलिन रेजिस्टेंट और टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंट का हम इस्तेमाल क्यों कर रहे हैं, ये क्या कर रहे हैं, ये बेटा वर्ण योगी चिन्हक है, यानी कि ये सेलेक्टेबल मार्कर है, ठीक है। सेलेक्टेबल मार्कर मतलब जिनकी मदद से, मार्कर मतलब जो मार्क कर रहा है, मार्क कर रहा है मतलब चिन्ह बना रहे हैं सेलेक्ट करने के लिए, ठीक है। यहाँ पर बेटा क्या होता है, ये आपका एक साधारण इकोलाई है, ठीक है, एक इकोलाई, ये आपका ये इकोलाई वन हो गया, ये इकोलाई टू हो गया, ये इकोलाई थ्री हो गया, ठीक है, ये तीन आपके इकोलाई हो गए। आपने अपने पीबीआर 322 को, ये आपका पीबीआर 322 हो गया, ठीक है, ये आपके इकोलाई हो गए, इकोलाई वन, इकोलाई टू और इकोलाई थ्री। इसके अंदर आपने पीबीआर 322 डाला, ठीक है, इसमें आपने अपना पीबीआर 322 डाला, इसमें आपने अपना पीबीआर 322 डाला, इसमें नहीं डाला, ठीक है। तो किसमें आपने पीबीआर 322 डाला, वो क्या हो गया बेटा, ये हो गए आपके रिकॉम्बिनेंट, सॉरी ये हो गए आपके ट्रांसफॉर्मेंट्स, ठीक है। ये दोनों कोशिकाएं क्या हो गई आपकी, ट्रांसफॉर्मेंट्स। ट्रांसफॉर्मेंट्स मतलब जिसके अंदर आपका ये पीबीआर ट्रांसफॉर्म हो गया, ट्रांसफर हो गया, तो ये दोनों कौन से हो गए, ट्रांसफॉर्मेंट्स, ठीक है। और ये क्या हो गया बेटा, ये हो गया आपका नॉन ट्रांसफॉर्मेंट, क्योंकि इसके अंदर पीबीआर 322 नहीं गया। इसकी कोई मुझे हिंदी बता दो, स्थानांतरित कोशिकाएं हो गई if I am not wrong, ये आपकी अस्थानांतरित कोशिकाएं हो गई, ठीक है। एडुकेशन वाला क्लियर है, ये वाला क्लियर हुआ। अब ये तो हो गया बेटा, इसकी मदद से आपने क्या चुन लिया, क्योंकि ये सिलेक्टेबल मार्कर है ना, ये हमने कैसे चुना, ये ट्रांसफॉर्मेंट्स हैं, क्योंकि ये दोनों बेटा एम्पिसिलिन और टेट्रासाइक्लिन माध्यम में कैसी रहेंगी, जीवित रहेंगी। क्या रहेंगी बेटा, ये उसमें जीवित रहेंगी, ये बेटा मर जाएंगी, ठीक है, ये मर जाएंगे क्योंकि इसके अंदर पीबीआर 322 नहीं गया, तो चाहे आप इसको एम्पिसिलिन में डालो मर जाएंगे, इनको अगर आप टेट्रासाइक्लिन में डालो मर जाएंगे। लेकिन ये बेटा ऐसे हैं जिनको अगर आप एम्पिसिलिन में डालोगे तो भी जिंदा रहेंगे, टेट्रासाइक्लिन में डालोगे तो भी जिंदा रहेंगे। इनको हम बोलते हैं स्थानांतरित कोशिकाएं, स्थानांतरित कोशिकाएं, और ये हो गई आपकी अस्थानांतरित।
ठीक है, तो इनको तो हमने बेटा ये मर गई, इनको तो हमने अलग कर दिया। अब ये जो स्थानांतरित कोशिकाएं हैं इनके अंदर बेटा हमने क्या किया, अब इनके अंदर हमने अपना आर डीएनए डाला। आर डीएनए मतलब रिकॉम्बिनेंट डीएनए। इनके अंदर हमने क्या डाला, रिकॉम्बिनेंट डीएनए, जिसमें बेटा इसी प्लाज्मिड में मैंने क्या कर दिया, मैंने अपना वांछित जीन लगा दिया। ठीक है, वांछित जीन मैंने कहाँ लगाया, यहाँ पे मैंने लगाया पी एस टी वन पर। तो पी एस टी वन पर क्योंकि बेटा मैंने लगाया, तो अब जो भी इकोलाई है, ये आपका इकोलाई वन हो गया, ये आपका इकोलाई टू हो गया। ठीक है, इन इकोलाई वन और इकोलाई टू में ये एक, ये दूसरा, इसमें बेटा पहले वाले में ये पहुंच गया जो आपने आरडीएनए बनाया था वो, दूसरे वाले में आरडीएनए नहीं पहुंचा। तो जिसमें आरडीएनए पहुंच गया मतलब ये कैसा हुआ, ये पुनर्योगज हो गया। ये कैसा कोशिका हो गई, ये पुनर्योगज कोशिका हो गई, यानी कि ये रिकॉम्बिनेंट सेल हो गया, है ना। और ये अपुनर्योगज हुई, यानी कि ये क्या हो गई आपकी नॉन रिकॉम्बिनेंट, है ना। ये क्या हो गई आपकी नॉन रिकॉम्बिनेंट। तो ये बेटा एम्पिसिलिन के माध्यम में मर जाएंगी, ये एम्पिसिलिन में मर जाएंगी, है ना। जबकि दूसरी वाली बेटा ये एम्पिसिलिन और टेट्रासाइक्लिन दोनों में ही जीवित रहेंगी। तो सेलेक्टेबल मार्कर या वर्णयोगी चिन्हक का क्या मतलब हुआ, एडुकेशन वाला बायो समझ में आ गया बेटा। सेलेक्टेबल मार्कर का क्या मतलब हुआ, सेलेक्टेबल मार्कर हमको क्यों चाहिए थे, जिसकी मदद से हम स्थानांतरित को अस्थानांतरित से, और जो स्थानांतरित हैं बेटा इन स्थानांतरित में भी हम पुनर्योगज को अपुनर्योगज से अलग कर सकें। समझ में आया? ठीक है, एडुकेशन वाला एनसीईआरटी बायो समझ में आ गया। ये बेटा इस्तेमाल था हमारे वर्णयोगी चिन्हक का। चलिए अब आ जाते बेटा परपोषी कोशिका पे। तो परपोषी कोशिका में अगर हम बात करें तो परपोषी कोशिका कोई भी हो सकती है जिसके अंदर भी आप अपने इस पुनर्योगज को डाल रहे हो। अब तक हमने इकोलाई देखा, ठीक है, यस। अब यहाँ पर बेटा जो परपोषी कोशिका है, इस परपोषी कोशिका के अंदर हम कैसे अपने आरडीएनए को डाल सकते हैं, ये इंपॉर्टेंट। या हम इसको कैसे सक्षम बनाते हैं, तो जो आपके इनको हम सक्षम बनाएंगे, हमें जीवाणु कोशिका को सक्षम बनाना है, ठीक है। जीवाणु कोशिका आपकी परपोषी कोशिका है और इसको हमें सक्षम बनाना है, इसको हमें इस लायक बनाना है, ओके बेटा एडुकेशन वाला, ताकि वो हमारे आरडीएनए को ले सके, है ना। तो ये बेटा आपका इकोलाई है।
इस ई कोलाई को बेटा मुझे कहाँ डालना है, इस ई कोलाई के अंदर मुझे अपने इस डीएनए को डालना है, रिकॉम्बिनेंट डीएनए को डालना है, ठीक है। इस ई कोलाई में मुझे अपने रिकॉम्बिनेंट डीएनए को डालना है। तो इसको डालने के लिए बेटा मैं क्या करूँगी, इसको डालने के लिए सबसे पहले तो मैं नॉर्मली आपका डीएनए कैसा होता है, निगेटिवली चार्ज होता है, और आपकी जो ये मेम्ब्रेन है ये भी निगेटिवली चार्ज है, ठीक है। तो निगेटिव निगेटिव एक दूसरे को रिपेल करते हैं, एक दूसरे से नफरत करते हैं, तो ईजिली आपका ये डीएनए अंदर नहीं जाएगा। इसको अंदर पहुंचाने के लिए बेटा मैं क्या करूंगी, सबसे पहले इसको कैल्शियम आयन से, जिसको हम कैटायन बोलते हैं, ठीक है, डाइवेलेंट आयन बोलते हैं, द्वि समथिंग, क्या बोलते हैं डाइवेलेंट आयन को, जल्दी बता दो, या डाइवेलेंट कैटायन से इसको बेटा हम ट्रीट कराएंगे, डाइवेलेंट कैटायन से हम इसका उपचार कराएंगे, ठीक है। जिसके, जिससे क्या होगा बेटा, इसकी पूरी झिल्ली पर यहाँ पे कैल्शियम आयन डिपॉजिट हो जाएगा। कैल्शियम आयन डिपॉजिट होने की वजह से ये झिल्ली कैसी हो जाएगी, पॉजिटिव चार्ज हो जाएगी। डीएनए आपका निगेटिव है, तो पॉजिटिव निगेटिव एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे, जिसकी वजह से बेटा आपका जो डीएनए जो पहले दूर दूर भाग रहा था ये अब पास आ जाएगा, ठीक है। जैसे ही ये पास आ जाएगा, ये रिकॉम्बिनेंट डीएनए ना, जैसे ही बेटा ये पास आएगा, हम दूसरे स्टेप में क्या करेंगे, दूसरे स्टेप में हम इसको ताप प्रघात, जिसको हम बोलते हैं हीट शॉक, ठीक है, हीट शॉक टेक्निक देंगे। हीट शॉक में हम क्या करते हैं बेटा, पहले जीरो डिग्री, फिर बयालीस डिग्री, फिर जीरो डिग्री, इस तरीके से बेटा हम दोनों को साथ में रखते हैं। ये आपका इकोलाई हो गया, ठीक है, बयालीस डिग्री पे, फिर ये हो गया आपका इकोलाई। और यहाँ पे आपका डीएनए पास में घूम ही रहा है अब इसके, क्योंकि हमने डाइवेलेंट से इसको ट्रीट कराया था, तो डाइवेलेंट से ट्रीट करने के वजह से क्या हुआ, आपका डीएनए बेटा इसके पास आ गया, ठीक है। और डीएनए पास आने की वजह से हमने क्या किया, जैसे ही हमने इसको अलग-अलग टेम्परेचर पे हीट किया, वैसे ही ये डीएनए इसके अंदर आ जाएगा, ठीक है। क्यों अंदर आ जाएगा उसकी बात करते हैं। इसको अलग-अलग टेम्परेचर से हीट करने की वजह से बेटा यहाँ पर छोटे-छोटे छेद बन जाते हैं, ठीक है, टेम्पररी अस्थायी रूप से छोटे-छोटे छेद बन जाते हैं। पहले जीरो डिग्री, फिर एकदम से एकदम से ठंडा, फिर एकदम से गर्म, फिर एकदम से ठंडा, जिसकी वजह से इसकी जो कोशिका झिल्ली है इसमें छोटे-छोटे छेद बन जाते हैं और उन छेद से ये डीएनए अंदर आ जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से हमने अपने वांछित जीन को कहाँ पहुंचा दिया, आपके जीवाणु के अंदर। पहली चीज समझ में आई। इसके अलावा और भी कई सारे तरीके हैं जिससे हम इसको अंदर डाल सकते हैं। उसमें बेटा एक तरीका है आपका जीन गन, ठीक है, दूसरा है आपका जीन गन, जिसको हम बेटा जीन गन बायोलिस्टिक भी बोलते हैं, जीन गन या गम क्यों लिख दिया मैंने, इतने क्या गम है जो छुपाए नहीं छुप रहे। इसको हम बायोलिस्टिक भी बोलते हैं, ठीक है, इसका इस्तेमाल बेटा हम कहाँ करते हैं? इसका इस्तेमाल करते हैं हम पादप कोशिकाओं में। अगर मुझे अपने वांछित जीन को पादप कोशिकाओं में डालना है तो बेटा मैं जीन गन का इस्तेमाल करूंगी। बस इतना ही याद रखना अभी आपको, और यहाँ पे कुछ नहीं पढ़ना है। तीसरी टेक्निक हो गई बेटा आपकी सूक्ष्म अंतःक्षेपण, जिसको हम बोलते हैं माइक्रो इंजेक्शन। माइक्रो इंजेक्शन ये बेटा हम जंतु कोशिकाओं में अगर हम मुझे स्थानांतरण करना है अपने वांछित जीन का, तो बेटा मैं सूक्ष्म अंतःक्षेपण का इस्तेमाल करूंगी, ठीक है। और एक और हो गई बेटा आपकी डिसार्म्ड पैथोजन। डिसार्म्ड पैथोजन का मतलब क्या होता है? पैथोजन मतलब जो भी बीमार करने वाला कारक है, ठीक है। आर्म्स मतलब होता है हथियार, डिसार्म मतलब उसको, उससे उसके हथियार छीन लेना, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको क्या बताया, मैंने बताया एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमीफेशियंस के पास क्या है बेटा, इसके पास एक टीआई प्लाज्मिड है, ठीक है। टीआई प्लाज्मिड क्या कर रहा है, ये कई सारे द्विबीजपत्री पादपों में ट्यूमर अर्बुद कॉज कर रहा है। हमने क्या किया, इस टीआई प्लाज्मिड के एक छोटे से भाग में अपना वांछित जीन लगा दिया। हमने इससे इसकी पादपों को बीमार करने की क्षमता को छीन करके उस जगह पे हमने हमारा वांछित जीन लगा दिया, ठीक है। तो इस वजह से बेटा ये अब अपना बीमारी उसे नहीं कॉज कर पाएगा, ये अब अंदर जाके हमारा काम करेगा, ठीक है। तो हमने क्या किया, डिसआर्म मतलब हमने इससे इसके हथियार छीन लिए, और उस हथियार को छीनने के बाद हमने वहां पर, यस, गोल्ड और टंगस्टन धातु का उपयोग होगा, बिल्कुल होगा बेटा। जो जीन गन में हम जिस बुलेट का इस्तेमाल करते हैं, यहाँ पे जो बुलेट्स होती हैं बेटा, वो बुलेट्स गोल्ड या टंगस्टन की होती है, ठीक है। वैसे तो मैं काफ़ी कुछ ऐसे पढ़ाती हूँ कि जो हम गन चलाते हैं उसकी जो स्पीड होती है वो 1400 फीट पर सेकंड की होती है, ठीक है। अगर आप स्पीड ज़्यादा बढ़ाओगे तो वो आर पार हो जाएगा, स्पीड कम रखोगे तो टकरा के वापस आ जाएगा, लेकिन फिलहाल उसकी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ये पढ़ लेना, ये एनसीईआरटी में दिया है, ठीक है। तो जीन गन है ना, गन है ना, बंदूक है, बंदूक में से बुलेट निकलेगी, उस बुलेट के ऊपर बेटा, ये बुलेट है ना, तो बुलेट के टिप पर आपका यहाँ डीएनए लगा होगा, ठीक है। तो ये डीएनए उस गोल्ड या टंगस्टन की बुलेट से हम उसको निकालते हैं। गोल्ड या टंगस्टन क्यों? क्योंकि बेटा ये आ, क्या बोलते हैं, इनर्ट होते हैं, ये जल्दी रिएक्ट नहीं करते, तो डीएनए के साथ इनका कोई रिएक्शन नहीं होता, डीएनए जाके सीधा पादप कोशिका के डीएनए से जाकर के मिल जाता है। क्लियर है? तो डिसार्म्ड पैथोजन में हमने जो बीमारी कॉज करने वाला जो भी जीवाणु था या जो भी था, हमने उससे उसके हथियार छीन करके वहां पर बेटा हमने अपना वांछित जीन लगा दिया। क्लियर है? चलो यहाँ पे खत्म होता है बेटा आपका परजीवी। अब लास्ट टॉपिक हम शुरू करते हैं इस चैप्टर का, that is पुनर्योगज डीएनए तकनीक की प्रक्रिया। ठीक है, पुनर्योगज डीएनए, अभी तक हमने जो भी पढ़ा, अब अपना अब हमने जो कुछ भी पढ़ा है ना उसको हम यूं फट से खत्म करने वाले हैं, ठीक है।
पुनर्योगज डीएनए तकनीक के, के लिए कौन कौन से उपकरण चाहिए हमने पढ़ लिए। हमें एक होस्ट चाहिए, परजीवी चाहिए, एक हमें संवाहक चाहिए, एक हमें बहुत सारे एंजाइम्स चाहिए, ठीक है। अब बेटा पुनर्योगज डीएनए क्या होता है वो भी हमने देख लिया। एक प्लाज्मिड के साथ हमने हमारा कोई भी वांछित जीन लगा दिया, तो दो जब टुकड़ों को हम जोड़ देते हैं वो अपना रिकॉम्बिनेंट डीएनए बन गया या पुनर्योगज डीएनए बन गया। अब इस पूरे डीएनए की प्रक्रिया में कौन कौन से स्टेप होते हैं? सबसे पहला बेटा क्या होता है आपका, आइसोलेशन ऑफ जेनेटिक मटेरियल, आनुवांशिक पदार्थ का पृथक्करण, ठीक है। फिर हम क्या करते हैं, cutting of DNA at a specific site, विशिष्ट स्थल पर डीएनए को काटना। फिर बेटा हम क्या करते हैं, फिर हम इसको, इसको हम कॉपी करते हैं ना, इसको हम एम्पलीफिकेशन, एम्पलीफिकेशन क्या बोलते हैं हम इसका, आ, हिंदी एम्पलीफिकेशन की हिंदी क्या होगी यार, पानी पी लो एक मिनट रुकना। हाँ एम्पलीफिकेशन की हिंदी बता दो तब तक कोई मुझे। हम्म जल्दी बोलो। एम्पलीफाई करना मतलब उसको बढ़ाना, हाँ उसका गुणन, जल्दी बताओ। इसमें आपका फ्यूचर है और हमारा भी, पढ़ना बाद मत करना, ठीक है। जल्दी से यार मुझे इसकी हिंदी बता दो प्लीज़ यार, मुझे हिंदी में थोड़ा इसमें मेरा हाथ तंग है। हिंदी क्या है इसकी? एम्पलीफाई करना मतलब उसको बढ़ाना ना, यस जल्दी बताओ। एम्पलीफाई करना मतलब विस्तारण, यस। तो वांछित जीन का पीसीआर प्रक्रिया द्वारा या पीसीआर तकनीक द्वारा विस्तारण, ठीक है। फिर उसके बाद बेटा हम क्या करते हैं, हम उसको इंसर्ट करते हैं होस्ट सेल में, तो परजीवी कोशिका में निवेश, रिकॉम्बिनेंट डीएनए का निवेश। निवेश करने के बाद बेटा हम क्या करते हैं, इसके बाद हम क्या करेंगे, छह स्टेप होते हैं। परजीवी कोशिका में, मैम थोड़ा सा लेट हो गया, क्यों लेट हो गया बेटा? हाँ, परजीवी कोशिका में निवेश करने के बाद हम उस परजीवी कोशिका में Obtaining of foreign gene product. तो मेरे को हिंदी इसकी बता दो यार, एनसीईआरटी में हेडिंग डली हुई है, बताओ। फॉरेन जीन प्रोडक्ट का प्रोडक्ट क्या हो गया अपना उत्पाद, तो बाह्य जीन उत्पाद, बाह्य जीन उत्पाद प्राप्त करना। और प्राप्त करने के बाद बेटा डाउनस्ट्रीम प्रोसेसिंग को बताओ जल्दी हिंदी में क्या बोलते हैं, जल्दी। पृथक्करण एवं क्या बोलेंगे यार, हिंदी मुझे इसकी थोड़ी परेशान कर रही है। डाउनस्ट्रीम प्रोसेसिंग को अनुप्रवाह संसाधन, यस अनुप्रवाह संसाधन। चलो जल्दी से एक बार समझ लो, तुम्हारा ये चैप्टर खत्म है। हाँ जी हाँ जी हाँ जी। सबसे पहले बेटा हमने क्या किया, आनुवांशिक पदार्थ का पृथक्करण। जो भी आनुवांशिक पदार्थ है, है ना, जो भी डीएनए है या जो जो भी आनुवांशिक पदार्थ है जिससे हम अपना वांछित जीन निकालने वाले हैं, पहले तो हमने उस आनुवांशिक पदार्थ का पृथक्करण किया। आ जाओ, तो सबसे पहली हेडिंग डालेंगे हम आनुवांशिक पदार्थ का पृथक्करण। अब मैं ना साथ में इंग्लिश भी लिख देती हूँ ताकि अगर हिंदी में गड़बड़ हो तो भैया अंग्रेजी देख लेना, मेरी अंग्रेजी में गड़बड़ नहीं होगी। ऑब्टेनिंग ऑफ जेनेटिक मटेरियल, ठीक है। आनुवांशिक जीन बेटा मैं किस किस से निकाल सकती हूँ? मैं जीवाणु कोशिका से निकाल सकती हूँ, है ना, आनुवांशिक पदार्थ। मैं कवक कोशिका से निकाल सकती हूँ, मैं पादप कोशिका से निकाल सकती हूँ, या फिर मैं किससे निकालूंगी, जंतु कोशिका से। और इसको निकालने के लिए मुझे कौन से एंजाइम चाहिए, जल्दी बताओ। इसके लिए मुझे चाहिए लाइसिंग एंजाइम्स, ठीक है। कौन कौन से लाइसिंग एंजाइम्स चाहिए, मुझे नहीं लगता मुझे दोबारा पढ़ाने की जरूरत है। हाँ, अगर मुझे जीवाणु कोशिका से निकालना है लाइसोजाइम से मिल जाएगा, कवक कोशिका से निकालना है तो बेटा मैं किस में से निकालूंगा, मतलब मैं किसका इस्तेमाल करूंगी, मैं काइटिनेज, प्रोटीएज और लाइपेज का इस्तेमाल करूंगी। पादप कोशिका से निकालना है तो सेल्यूलेज, लाइपेज और प्रोटीएज का इस्तेमाल करूंगी, और जंतु से निकालना तो सिर्फ लाइपेज और प्रोटीएज का इस्तेमाल करूंगी, ठीक है। जब बेटा मैं इसको निकाल लूंगी, ये मिल गया मुझे इसका फॉरेन जीन, मतलब इसका आनुवांशिक पदार्थ। अब इस आनुवांशिक पदार्थ में सिर्फ डीएनए तो नहीं है ना, मैंने अभी सिर्फ न्यूक्लियस तो को तो काटा है। न्यूक्लियस को काट के, केंद्रक झिल्ली को काट के बेटा अंदर आनुवांशिक पदार्थ है, है ना। तो ये केंद्रक झिल्ली है, इसको मैंने डाइजेस्ट किया, डाइजेस्ट करने के बाद मैं पहुंच गई इसके डीएनए तक, डीएनए बाहर निकला, तो डीएनए के साथ साथ क्या निकलेगा, यहाँ पे आरएनए भी निकलेगा और यहाँ पे बेटा हिस्टोन प्रोटीन्स भी निकलते हैं, हाँ या नहीं, बिल्कुल ठीक है। तो इन सबको, मुझे तो सिर्फ डीएनए चाहिए ना, मुझे आरएनए और हिस्टोन प्रोटीन्स नहीं चाहिए। तो मैं क्या करूंगी बेटा, मैं इसको एक टेस्ट ट्यूब में डाल दूंगी, एक टेस्ट ट्यूब में डाल दूंगी, ठीक है। और टेस्ट ट्यूब में बेटा मैंने और क्या डाला, डीएनए तो डाल दिया, डीएनए के साथ साथ बेटा मैंने यहाँ पे राइबोन्यूक्लियस डाला और बेटा मैंने यहाँ पे डाला प्रोटीएज। राइबोन्यूक्लियस आरएनए का पाचन करेगा और प्रोटीएज हिस्टोन प्रोटीन का पाचन करेगा। ठीक है, अब बेटा इसके अंदर क्या बचा? अब इसके बाद इसके अंदर केवल और केवल क्या बचेगा? डीएनए बचेगा, क्योंकि मैंने आरएनए और प्रोटीन दोनों का पाचन कर दिया। अब इसके अंदर क्या बचेगा? केवल और केवल डीएनए बचेगा। अब इस डीएनए को निकालने के लिए मैं क्या करूंगी, इसके बाद में बेटा इसमें ये जो डीएनए बचा, जो केवल डीएनए, यहाँ पे मैं लिख देती हूँ, यहाँ पे ये अपना डीएनए ऐसा एक है ना, ये ऐसा कुछ डीएनए यहाँ पे उपस्थित है। ठीक है, अब इसमें बेटा ये जो केवल डीएनए बचा, इस डीएनए को बाहर निकालने के लिए मैं एक ग्लास रॉड का इस्तेमाल करूंगी। किसका? एक कांच की रॉड का, ग्लास रॉड का इस्तेमाल करूंगी। और ग्लास रॉड से यूं घुमा घुमा के घुमा घुमा के पूरा डीएनए लपेट के मैं बाहर ले आऊंगी। तो मैं ये डीएनए को लपेट करके पूरा इस ग्लास रॉड से बाहर ले आऊंगी। ठीक है, और ये पूरा डीएनए मेरा एक तरफ इकट्ठा हो जाए उसके लिए बेटा मैं इसके अंदर एक लिक्विड डालूंगी जिसका नाम है एकदम ठंडा इथेनॉल, चिल्ड इथेनॉल, एकदम ठंडा इथेनॉल इसमें डालूंगी जो कि डीएनए को एक जगह जमा देगा। और फिर मैं उस ग्लास रॉड की मदद से यूं घुमा घुमा के उस डीएनए को बाहर ले आऊंगी। और इस तकनीक को बेटा हम बोलते हैं स्पूलिंग। क्या बोलते हैं बेटा हम इसको? स्पूलिंग। पहला इंपॉर्टेंट पार्ट। ठीक है, तो सबसे पहले अगर मुझे आरडीएनए तकनीक का इस्तेमाल करना है तो सबसे पहले मैं क्या करूंगी, अनुवांशिक पदार्थ को अलग करूंगी। अनुवांशिक पदार्थ को किसी भी कोशिका से निकालने के लिए मैं उस कोशिका के अनुसार लाइसिंग एंजाइम का इस्तेमाल करूंगी। जो मेरा अनुवांशिक पदार्थ निकलेगा, अकेला डीएनए नहीं निकलेगा, उसके साथ आरएनए हिस्टोन प्रोटीन भी निकलेगा। आरएनए और हिस्टोन प्रोटीन को पचाने के लिए मैं राइबोन्यूक्लियस और प्रोटीएस का इस्तेमाल करूंगी जो कि आरएनए हिस्टोन प्रोटीन को पचा देगा। फिर केवल डीएनए बचेगा। डीएनए को एक जगह जमा करने के लिए मैं एकदम ठंडा इथेनॉल उसमें डाल दूंगी, डीएनए एक जगह इकट्ठा हो जाएगा और उसको बेटा मैं ग्लास रॉड की मदद से बाहर खींच लूंगी। और इस प्रक्रिया को हम क्या बोलते हैं, स्पूलिंग। इंपॉर्टेंट, क्लियर। तो आनुवांशिक पदार्थ का पृथक्करण हो गया। आनुवांशिक पदार्थ के पृथक्करण के बाद मैं उसको विशिष्ट स्थल पे काटूंगी। तो ये मुझे डीएनए मिल गया, ठीक है। तो इसको मैं लिख रही हूं, डीएनए को विशिष्ट स्थल पर काटना, ये दूसरा स्टेप है, है ना। डीएनए को विशिष्ट स्थल पर काटना। अब इसको विशिष्ट स्थल पर काटने के लिए बेटा मैं जिस तकनीक का इस्तेमाल करती हूँ वो है जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस।
तकनीक या टेक्निक, ठीक है। इस जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में मैं क्या करती हूँ, सबसे पहले ये देखो, इसमें मैंने सबसे पहले तो बेटा एक प्लेट ली, ठीक है। इस प्लेट में बेटा मैंने एगरोज जेल भर दिया। क्या भर दिया इस पूरे में मैंने? एगरोज जेल। ये जो एगरोज जेल है बेटा, आपको इस एगरोज जेल का स्रोत पता होना चाहिए। ये एक सीवीड है। सीवीड मतलब वीड तो समझते हो ना, खरपतवार। आपके पादपों के अलावा जो फालतू के पादप लग जाते हैं उनको हम सीवीड्स बोलते हैं, मतलब उनको हम वीड्स बोलते हैं, खरपतवार, है ना। आपने गेहूं की खेती की, की, उस गेहूं की खेती में गेहूं के पौधों के साथ कुछ और फालतू की घास भी उगाई, तो वो फालतू की घास क्या है बेटा? खरपतवार है, है ना। इसी तरीके से समुद्र में भी कुछ खरपतवार उगते हैं, ठीक है, जैसे कि आपके, मैं लिख देती हूँ सीवीड्स, समुद्री खरपतवार से बेटा हमने इसको लिया। और कौन से खरपतवार हैं ये? समुद्री खरपतवार में भी आपका जेलिडियम और ग्रेसिलेरिया, लिखने की जरूरत है नहीं वैसे, जेलिडियम ग्रेसिलेरिया, ठीक है। ये सीवीड हमने एग्रो जेल कहाँ से निकाला? इसका स्रोत है आपका समुद्री, ओहो, खरपतवार, ये आपके जेल का स्रोत है, ठीक है, जेलिडियम और ग्रेसिलेरिया, पहली चीज। इसी के अंदर बेटा मैंने कुछ छोटे छोटे से कुएं बना दिए, ठीक है, मतलब जहाँ पे एगरोज जेल नहीं है, बाकी पूरे में एगरोज जेल है, यहाँ पे एगरोज जेल नहीं है। यहाँ पे बेटा मैंने एक रॉड लगाई जो कि निगेटिवली चार्ज्ड है, दूसरी तरफ मैंने एक रॉड लगाई जो कि पॉजिटिवली चार्ज्ड है, ठीक है, निगेटिव और पॉजिटिव। अब इस जेल के अंदर बेटा मैंने अपने डीएनए को डाल दिया। किसको डाला मैंने? डीएनए को डाल दिया। मैंने कुछ रंग गलत बना दिया, ठीक है, हम कुछ इस तरह से, ये आपकी एगरोज जेल की प्लेट हो गई वाइट कलर की, ठीक है। इसके अंदर मैंने ये छोटे छोटे कुएं बना दिए, इलेक्ट्रोड बना दिया निगेटिव और पॉजिटिव, और इसके अंदर बेटा हमने क्या डाला, अपना डीएनए और प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियस। इस इन कुओं के अंदर हमने क्या डाला, ये कुएं हैं जिसमें हमने क्या डाला, डीएनए के टुकड़े, जो भी हमने आनुवांशिक पदार्थ निकाला था, प्लस प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम, ठीक है। इसमें हमने क्या डाल दिया, एंजाइम के साथ हमारे डीएनए। अब प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियस डला है, डीएनए भी डला है, तो डीएनए प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियस क्या करेगा, इस डीएनए को काटेगा। कहाँ काटेगा, अपने पैलिंड्रोमिक अनुक्रम पर, ठीक है। कहाँ काटेगा, पैलिंड्रोमिक अनुक्रम पर। तो यहां से आपका एक क्वेश्चन बनता है कि ये आपका एक सीधा डीएनए है। कैसा डीएनए, लीनियर चेन डीएनए, लीनियर मतलब सीधा, और दूसरा बनता है आपका ये सर्कुलर डीएनए, वृत्ताकार। दो तरीके के डीएनए से क्वेश्चन बनता है। आप एमटीजी करेंगे आपको ये क्वेश्चन मिलेगा।
यहाँ पर यदि मैंने सीधे डीएनए को क्लोनिंग स्थल इस पर तीन है, कितने क्लोनिंग स्थल है? तीन, एक दो तीन। अगर मैंने एक प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियस से क्लोनिंग स्थल पर कटवाया, ठीक है, तो यहाँ पर इस डीएनए के कितने टुकड़े होंगे? तो एक टुकड़ा, दो टुकड़ा, तीन और चार। समझ में आया? ये आपको क्वेश्चन मिलेगा आपकी एमटीजी में कि एक सीधे डीएनए को यदि मैंने एक एंजाइम से कटवाया जिसके वहां पर चार, तीन क्लोनिंग स्थल थे, तो उस डीएनए के कितने टुकड़े होंगे? तो तीन जगह से काटेगा ना, तो चार टुकड़े होंगे। है एमटीजी में? मोहम्मद अहाद बोल रहे हैं मैडम है। यहीं बेटा अगर मैंने सर्कुलर डीएनए को, अगर मैंने इस पर तीन प्रतिबंधन स्थल हैं, एक दो तीन, तो इस डीएनए के कितने टुकड़े होंगे? तो इसके टुकड़े होंगे एक दो तीन। समझ में आया क्वेश्चन? यस, समझ में आया या नहीं? जल्दी बताइए। ये आपका एक लीनियर चेन डीएनए है, सीधा डीएनए है, जिस पर एक प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियस के तीन क्लोनिंग स्थल हैं। तो अगर मैंने उसको उस प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियस से कटवाया तो उस लीनियर चेन डीएनए के कितने टुकड़े होंगे? चार टुकड़े होंगे। वहीं अगर कोई वृत्ताकार डीएनए है, उसको अगर मैंने एक क्लोनिंग स्थल, तीन क्लोनिंग स्थल पर अगर बेटा वहां पर आ, आ, मैंने उस क्लोनिंग स्थल पर प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियस से कटवाया तो उसके कितने टुकड़े होंगे? उसके तीन टुकड़े होंगे। यहां तक क्लियर है? चलो अब डीएनए डाला अंदर, प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियस भी डाले, दो चीजें डाली मैंने इस कुएं में, और फिर बेटा प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियस है तो काम करेगा, ठीक है, काम करेगा मतलब वो काटेगा, काटेगा तो ये डीएनए के टुकड़े बेटा आगे की तरफ मूव करेंगे। ये डीएनए के टुकड़े आगे की तरफ जैसे जैसे कटते जाएंगे, जो बड़ा टुकड़ा है वो पीछे रह जाएगा, जो छोटे टुकड़े हैं वो आगे आगे भागेंगे, ठीक है, बड़ा टुकड़ा पीछे रह जाएगा, छोटे छोटे टुकड़े आगे की तरफ भागेंगे, है ना, जितने ज्यादा टुकड़े हैं। और यहाँ पे तो एक उसको एक भी अपना प्रतिबंधन स्थल नहीं मिला तो यहाँ पे उसने डीएनए को नहीं काटा, लेकिन नहीं काटा फिर भी डीएनए निकल के बाहर आ गया। क्यों ऐसे क्यों? क्योंकि डीएनए भी आपके निगेटिवली चार्ज होते हैं और यहाँ पर इलेक्ट्रोड भी आपका कैसा है, ये भी निगेटिव है, तो निगेटिव निगेटिव एक दूसरे से नफरत करते तो डीएनए पॉजिटिव की तरफ भागेगा। लेकिन जो जितना छोटा होगा उतना हल्का होगा, उतनी तेज भागेगा, जो जितना भरा मतलब बड़ा होगा, भारी होगा, उतना धीरे चल पाएगा। तो इस तरह से डीएनए अपने टुकड़े होते होते भागने लग जाएंगे, ठीक है। जैसे जैसे वो आगे भागेंगे, डीएनए हमें दिखाई नहीं देते, ठीक है, डीएनए हमें हमारी आंखों से दिखाई नहीं देते, तो उनको हम देख पाए इसके लिए बेटा हम उनको एथिडियम ब्रोमाइड से स्टेन करते हैं। एथिडियम ब्रोमाइड से हम उसको स्टेन करते हैं, जिसकी वजह से बेटा वो हमें नारंगी रंग की पट्टियों के रूप में दिखाई देते हैं। ठीक है, नारंगी ये पट्टियां दिखाई दे रही हैं। अब इस नारंगी पट्टी प्लस हम एथिडियम ब्रोमाइड के साथ बेटा हम इसमें पराबैंगनी किरणें भी डालते हैं। इन पराबैंगनी किरणों और एथिडियम ब्रोमाइड की स्टेनिंग की वजह से बेटा हमें नारंगी रंग की पट्टी दिखाई देती है। अब मुझे इसका कौन सा टुकड़ा निकालना है कैसे पता लगेगा? सपोज मैंने इको आर वन से कटवाया, सपोज मैंने इको आर वन से कटवाया, तो मुझे ये पता है कि इको आर वन से काटने पर जी सी इस तरीके का सीक्वेंस यहाँ पे कटा हुआ मिलेगा। तो मैं क्या करूंगी, मैं यहाँ पर इसका ऑपोजिट स्ट्रैंड लेके घूमूंगी, A A T T C G, ये बेटा मैं इसके ऊपर लेके घूमूंगी। इसको मैं बोलती हूँ प्रोब, इसको मैं क्या बोलूंगी, मॉलिक्यूलर प्रोब। ये प्रोब मैं इसके ऊपर लेके घूमूंगी और जहां कहीं भी इसको इसका कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड दिखेगा ये जाकर के उससे चिपक जाएगा और इसको बेटा मैं बाहर निकाल लूंगी, है ना। इस पीस को मैं काट करके बाहर निकाल लूंगी जिसके अंदर मेरा वांछित जीन है। ये क्या है बेटा मेरा, ये है मेरा वांछित जीन, ठीक है। इसी वांछित जीन को निकालने के लिए मैंने ये इतनी लंबी प्रक्रिया की। इस वांछित जीन को निकालने के बाद मैं इसको बिल्कुल अलग कर दूंगी इस किससे, इसको मैं डीएनए की तरह ही बना देती हूँ, ठीक है। इसको मैंने बिल्कुल अलग कर दिया किससे, आपके इस जेल से। और इस प्रक्रिया को बेटा हम कहते हैं छालन या इल्यूजन। इस प्रक्रिया को हम क्या बोलते हैं, इल्यूजन या छालन। समझ में आया? तो सबसे पहले मैंने क्या किया, मैंने अनुवांशिक पदार्थ को पृथक किया। अनुवांशिक पदार्थ को पृथक करने के बाद मैंने उसमें से जो वांछित जीन है उसको अलग किया। वांछित जीन को अलग करने के बाद मैंने क्या किया बेटा, उसका एम्प्लीफिकेशन किया, यानी कि मैंने उसकी बहुत सारी कॉपीज बनाई। तो तीसरे में मैंने क्या किया, वांछित जीन की आ, का विस्तारण, ठीक है। तो तीसरे में बेटा हम क्या करेंगे, तीसरा स्टेप क्या है हमारा, वांछित जीन का विस्तारण। तीसरा स्टेप है वांछित जीन का विस्तारण, और ये विस्तारण बेटा हम करते हैं पीसीआर तकनीक से, ठीक है। पीसीआर तकनीक, यहाँ पे बेटा हम इसको पीसीआर को बोलते हैं पॉलीमरेज श्रृंखला अभिक्रिया, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन। ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से आपका क्वेश्चन आता है और 2019 में भी आया, 2020 में भी आया, ठीक है। ये आपका एक 2021 सॉरी 2022 में भी आया यहाँ से क्वेश्चन, है ना। तो ये आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको हम बोलते हैं पॉलीमरेज। कैरी बी म्यूलिस ने बेटा ये बताई थी तकनीक, श्रृंखला अभिक्रिया, पॉलीमरेज श्रृंखला अभिक्रिया। सबसे पहले तो NEET में जो क्वेश्चन आया वो बता देती हूँ बेटा यहाँ से। सबसे पहले यहाँ से जो NEET में क्वेश्चन बनता है वो ये कि पॉलीमरेज श्रृंखला अभिक्रिया में होने वाले क्रम बता दो या होने वाले स्टेप्स के सही क्रम बता दो। तो यहाँ पे सबसे पहले होता है बेटा आपका डीनेचुरेशन, जिसको हम बोलते हैं विकृतीकरण, विकृतीकरण, ठीक है। फिर होता है बेटा एनीलिंग, जिसको हम बोलते हैं तापानुशीलन, तापानुशीलन। और तीसरा होता है बेटा आपका एक्सटेंशन, जिसको हम बोलते हैं प्रसार। ये ही आपका सबसे ज़्यादा पूछा गया क्वेश्चन है कि पॉलीमरेज श्रृंखला अभिक्रिया में होने वाली क्रियाओं का सही क्रम बता दो। तो इसको विस्तारण नहीं, प्रवर्धन। धन्यवाद मिस एक्सेप्शन। तो ये विस्तारण नहीं है, ये प्रबंधन है। बाकी लोग ना बता रहे मुझे, देख रहे हो, सब मेरा बुरा चाहते हैं। थैंक यू मिस एक्सेप्शन मेरा अच्छा चाहने के लिए। प्रवर्धन पीछे भी सही कर दूं, अभी कर दूंगी, चलो जब आगे बढ़ेंगे तब, है ना। चलिए, तो सबसे पहले बेटा यहाँ पे कुछ चीज़ें आपको याद रखनी है जो यहाँ से NEET में क्वेश्चन पूछते हैं। विस्तारण बेटा होता है, ये तो अब नहीं पूछते हैं, पहले पूछा करते थे, नब्बे से चौरानवे डिग्री सेल्सियस पे। तापानुशीलन होता है आपका चालीस से पैंसठ डिग्री सेल्सियस पे, और प्रसारण होता है आपका लगभग बहत्तर डिग्री सेल्सियस पे, ठीक है। डीनेचुरेशन, ठीक है। एक्सटेंशन में बेटा जब आप प्रसार करते हो तो यहाँ पे आपको एक एंजाइम चाहिए पॉलीमरेज, ठीक है, और यहाँ पे हम इस्तेमाल करते हैं डीएनए पॉलीमरेज का। अब आपको पता है जैव अणु हम पढ़ चुके हैं कि सामान्य जो आपके एंजाइम है वो लगभग 25 से 40 डिग्री पे काम करते हैं, ठीक है, ठीक है, 25 से 40 डिग्री पे नॉर्मल एंजाइम्स काम करते हैं। बहत्तर डिग्री पे बेटा आपके नॉर्मल एंजाइम्स काम नहीं करते हैं, मर जाएंगे, लेकिन कुछ ऐसे जीवाणु हैं जो कि हाई टेम्परेचर पे जिंदा रहते हैं, है ना। तो हाई टेम्परेचर पे जो जीवा-, जीवाणु जिंदा रहेंगे तो उनके अंदर रहने वाले एंजाइम्स भी हाई टेम्परेचर पे काम करेंगे, है ना। तो यहाँ पे डीएनए पॉलीमरेज बेटा जो हम निकालते हैं, ये हम निकालते हैं एक बैक्टीरिया से जिसका नाम है टैक पॉलीमरेज, ठीक है। टैक पॉलीमरेज डीएनए पॉलीमरेज है जो हम निकालते हैं किससे, आपके थर्मस एक्वेटिकस से, थर्मस एक्वेटिकस से। ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो सबसे पहले इसकी आपको क्रम पता होना चाहिए, क्रम है इसके D A E, denaturation annealing extension, ठीक है। और कौन से एंजाइम, मतलब कौन से जीवाणु से हम बेटा ये एंजाइम निकालते हैं, टैक पॉलीमरेज थर्मस एक्वेटिकस से। थर्मस एक्वेटिकस एक ताप स्थायी जीवाणु है। क्या है बेटा ये, एक ताप स्थायी एंजाइम है, ठीक है। तापस्थायी एंजाइम क्यों है? क्योंकि ये हाई टेम्परेचर पे भी जिंदा रहता है, ठीक है। और ये आपका एक थर्मो एसिडोफाइल है जो हाई टेम्परेचर पे जीने वाला बैक्टीरिया है। तो इस बैक्टीरिया के अंदर एक तापस्थायी क्या पाया जाता है, एंजाइम पाया जाता है, जो कि हाई टेम्परेचर पे स्टेबल रहता है, टूटता नहीं है, ठीक है। अब इनमें होता क्या है बेटा, आप जरा इसको समझ लो। जो आपका डीनेचुरेशन है, डीनेचुरेशन में हम जैसे ही टेम्परेचर बढ़ाते हैं, ये देखो ये आपका डबल स्टैंडर्ड डीएनए है, ठीक है, फाइव डैश से थ्री डैश, थ्री डैश से फाइव डैश। इस पे बेटा जैसे ही हमने नब्बे से चौरानवे डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर लगाया, तो यहाँ पर बीच में ये जो बॉन्ड होगा, double bond, triple bond, double bond, double bond, double bond, triple bond, है ना, ए टी सी जी के बीच में डबल और ट्रिपल बॉन्ड होंगे, वो हाइड्रोजन बॉन्ड्स हैं, है ना। तो इस हाई टेम्परेचर बेटा हाइड्रोजन बॉन्ड्स टूट जाएंगे, ठीक है। और हाइड्रोजन बॉन्ड्स टूटने की वजह से बेटा आपको एक डीएनए से दो अलग अलग लड़ियां मिल जाएंगी, ठीक है। दोनों अलग अलग करने वाला कौन सा बैक्टीरिया होता है मुझे याद नहीं बेटा, लैक्टोबैसिलस होता है, फिलहाल यहाँ ध्यान देते हैं, ठीक है। तो दोनों लड़ियां इसकी अलग हो जाएंगी, दो अलग रज्जू मिल जाएंगे। ये हो गया बेटा आपका पहला निष्क्रियकरण या जिसको हमने बोला विकृतीकरण, ठीक है। यहाँ पे हमने उसका क्या किया, हमने उसका टेम्परेचर बढ़ाया और हमने उसको उसके हाइड्रोजन बॉन्ड्स को थोड़ा वीक बॉन्ड होते हैं, है ना, अलग कर दिया। फिर ये जो बेटा आपको ये एक रज्जू मिली, ये दूसरी रज्जू मिली, इसके ऊपर हमने उपक्रामक लगाए जिसको हम बोलते हैं प्राइमर्स, ठीक है, डीएनए या आरएनए प्राइमर्स कुछ भी लगा दो। ये प्राइमर्स लगाने पर बेटा ये हमने छोटे छोटे प्राइमर्स लगा दिए, ठीक है। ये हमने ये प्राइमर्स हमने लैब में बनाए हैं आर्टिफिशियली, ठीक है। इनको प्राइमर्स क्या है, जो भी डीएनए है उसका कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड है छोटा सा, न्यूक्लियोटाइड का एक छोटा सा अनुक्रम है जो हमने इसके विपरीत लगा दिया। विपरीत लगाने के बाद बेटा हमने यहाँ पर डीएनए पॉलीमरेज लगाया। डीएनए पॉलीमरेज कौन सा लगाया, क्योंकि हमने थर्मस एक्वेटिकस से निकाला है। कहाँ से निकाला है, थर्मस एक्वेटिकस से। तो थर्मस का टी और एक्वेटिकस का ए क्यू है ना, तो यहाँ से टी, यहाँ से ए क्यू, तो इसका हमने नाम क्या रख दिया, टैक पॉलीमरेज, है ना। तो ये जो टैक पॉलीमरेज है बेटा, ये टैक पॉलीमरेज क्या करेगा, ये पूरे इसको पॉलीमर करा देगा, मतलब ये न्यूक्लियोटाइड के क्रम को बढ़ा देगा, प्रसार करा देगा। और एक डीएनए की रज्जू पर आपको उसके विपरीत रज्जू मिल जाएगी, दूसरे डीएनए की रज्जू पर आपको इसकी विपरीत रज्जू मिल जाएगी, तो आपको एक डीएनए से दो डीएनए मिल जाएंगे। कितने मिल जाएंगे बेटा, दो डीएनए मिल जाएंगे। इसी तरीके से अगर आप बार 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 इस साइकिल को चलाओगे, डीएई डीएई डीएई, बार बार विकृतीकरण, तापानुशीलन, प्रसार अगर आप बार बार करेंगे तो बेटा आपको एक साइकिल में दो डीएनए मिलेंगे, दो में चार मिलेंगे, तीन में आठ मिलेंगे, चार में सोलह मिलेंगे। इस तरीके से बेटा अगर आप लगभग तीस बार, तीस अगर आप इसकी चक्र कराते हैं तो तीस साइकिल के बाद लगभग आपको इसकी एक बिलियन कॉपीज मिलेंगी डीएनए की, एक बिलियन प्रतिकृतियां मिलेंगी।
यस, तो ये इसको याद करने का तरीका, इसका फॉर्मूला होता है बेटा टू एन स्क्वायर। ठीक है, छोड़ो, आगे बढ़ते हैं बेटा, कर लेना कैलकुलेट। नेक्स्ट बेटा आपका स्टेप क्या है, नेक्स्ट स्टेप है आपको, अब आपने क्या किया, इसको चौथे स्टेप में क्या किया आपने, तीन स्टेप हो गए। चौथे स्टेप में बेटा आपने जो भी आपका पीसीआर से आपने प्रवर्धन कर लिया, प्रवर्धन करने के बाद आपने जो भी आपका रिकॉम्बिनेंट डीएनए है उसको आपने परजीवी कोशिका में डाला। तो परजीवी कोशिका में डालने के लिए बेटा आप क्या करेंगे, चौथे स्टेप में आप अलग अलग संवाहक का इस्तेमाल करके, चौथे स्टेप में हमने क्या किया, परजीवी कोशिका में निवेश, परजीवी कोशिका में निवेश। और परजीवी कोशिका में निवेश आप कैसे करेंगे बेटा, ये आप करेंगे, हम पढ़ चुके हैं, ठीक है, ये हम पढ़ चुके हैं संवाहक की मदद से, ठीक है, संवाहक की मदद से। या फिर यहाँ पर आप क्या करेंगे, वो जो हमने एक टेक्निक देखी थी, कैल्शियम आयन से रिट्रीट करा के हम उसको ताप प्रघात कराएंगे, ये एक तरीका हो गया। या हम बेटा अगर हमें पादप कोशिका में डालना है तो हम जीन गन का इस्तेमाल कर सकते हैं, हमें जंतु कोशिका में डालना है तो हम पश्च विषाणु का इस्तेमाल कर सकते हैं, है ना, हमें या फिर माइक्रो इंजेक्शन यानी कि सूक्ष्म अंतःक्षेपण का इस्तेमाल कर सकते हैं, है ना। तो ये हो गया बेटा अलग अलग तकनीक जिससे कि आप परजीवी कोशिका के अंदर अपना आरडीएनए डालोगे। पांचवा स्टेप क्या है बेटा, पांचवा स्टेप है आरडीएनए से उत्पाद प्राप्त करना, ठीक है। एग्जैक्टली लैंग्वेज अपनी बदल रही है, देख लेते हैं इसमें लैंग्वेज क्या है, obtaining the foreign gene product, है ना, फॉरेन जीन प्रोडक्ट यानी कि बाह्य जीन उत्पाद प्राप्त करना, ठीक है। तो बाह्य जीन उत्पाद हम कैसे प्राप्त करेंगे, हमने ये अपना इकोलाई है, ठीक है, इस इकोलाई के अंदर हमने अपना जो भी रिकॉम्बिनेंट डीएनए डाला, ये आपने इसमें अपना रिकॉम्बिनेंट डीएनए डाल दिया। इस रिकॉम्बिनेंट डीएनए बस अब खत्म होने वाला है बेटा, मुझे 10 मिनट और चाहिए। ये आपने इसके अंदर अपना रिकॉम्बिनेंट डीएनए डाला। अब रिकॉम्बिनेंट डीएनए बना है तो डीएनए से आरएनए बनेगा, आरएनए से प्रोटीन बनेगा, तो रिकॉम्बिनेंट डीएनए का उत्पाद भी क्या होगा, रिकॉम्बिनेंट प्रोटीन, ठीक है। तो इस डीएनए से इसी सेल के अंदर प्रोटीन बनेगा, तो हमने इस प्रोटीन को निकाल लिया। अब प्रोटीन निकालने के बाद बेटा हम क्या करते हैं, अनुप्रवाह संसाधन, जो कि अपना लास्ट स्टेप है, अनुप्रवाह संसाधन यानी कि डाउनस्ट्रीम प्रोसेसिंग।
ठीक है, संसाधन, इसमें जरा मुझे हिंदी बता दो बेटा इसकी। डाउनस्ट्रीम प्यूरिफिकेशन, आइसोलेशन और प्यूरिफिकेशन की हिंदी बताओ जल्दी से मुझे। डाउनस्ट्रीम प्रोसेसिंग में क्या करते हैं बेटा, हम एक विलोडक का इस्तेमाल करते हैं। सामान्य विलोडक है आपका ये, ठीक है, साधारण विलोडक हॉज बायोरिएक्टर जिसको हम बोलते हैं, stirred type bioreactor, stirred type bioreactor. इसमें हम क्या कर रहे हैं बेटा, इसमें हमने एक बायो, यहाँ से आपका क्वेश्चन बनता है, क्वेश्चन कुछ इस तरीके से बनता है बेटा। ये आपका एक बायोरिएक्टर है, ठीक है। सबसे पहला क्वेश्चन इसमें बनता है कि इसका तल घुमावदार क्यों है, प्लेन क्यों नहीं है, ठीक है। तो घुमावदार इसलिए बेटा, अगर इसका तल प्लेन होता तो हो सकता है कि कुछ चीज यहाँ पे कोनों में जमी रह जाती, ठीक है। घुमावदार होने की वजह से जब इसमें सारा मटेरियल घूमेगा तो ये सब बेटा यहाँ पे कुछ भी कोनों में जमा नहीं रहेगा, पहली बात, ठीक है। एक क्वेश्चन ये आ गया। दूसरा बेटा हमने क्या किया, इस बायोरिएक्टर में एक रॉड डाली, इस रॉड से आपके कुछ ब्लेड्स जुड़े हुए हैं, ठीक है, यहाँ पे आपके कुछ ब्लेड्स जुड़े हुए हैं, ठीक है। यहाँ तक आपका ये जो भी रॉ मटेरियल है वो यहाँ तक आपका भरा हुआ है, ठीक है। इसी के अंदर आप अपने और जीवाणु वगैरह जो भी जिसके भी अंदर बेटा आपके प्रोडक्ट्स बन रहे हैं उसको आप यहाँ पे डालते जा रहे हो, ठीक है। यहाँ पर आप अंदर पीएच मेंटेन करेंगे, टेम्परेचर मेंटेन करेंगे, एंजाइम्स मेंटेन करेंगे जिसमें ये सारे काम होंगे। यहाँ पर बेटा एक छोटा सा आउटलेट होगा जिससे उत्पाद आपके थोड़ी थोड़ी मात्रा में बाहर निकलते जाएंगे। यहाँ से आप अपना कच्चा माल अंदर डालते जाएंगे और यहाँ पर बेटा एक मोटर लगा होगा जो कि इसको घुमाता रहेगा, ठीक है। मोटर है तो ये रॉड घूमेगा, रॉड घूमेगा तो ये ब्लेड घूमेंगी। एक ब्लेड बेटा इसमें ऊपर है, तो आप कहेंगे मैडम हमने माल तो यहीं तक भरा है, फिर हमने ऊपर ब्लेड क्यों लगाया? तो ऊपर बेटा हमने ब्लेड इसलिए लगाया कि जो भी यहाँ पर झाग बनेगा ये उस झाग को तोड़ेगा, झाग को जमने नहीं देगा, क्योंकि अगर झाग जम गया तो बेटा फिर ऑक्सीजन की सप्लाई अंदर मुश्किल हो जाएगी। तो ऑक्सीजन की सफिशिएंट मात्रा में अंदर सप्लाई हो सके इसकी वजह से बेटा हम इस झाग को तोड़ने का काम करते हैं। तो ये जो ऊपर ब्लेड लगाया ये क्या करता है, झाग तोड़ता है। ये क्लियर है। अब बेटा हमने बायोरिएक्टर, हमने इससे क्या किया, हमने अपने फॉरेन जीन प्रोडक्ट को और ज़्यादा और ज़्यादा और ज़्यादा और ज़्यादा बनाया, ठीक है। और ज़्यादा जब हमारा बन जाएगा, खूब सारा उत्पाद बन जाएगा। ये मैंने डाउनस्ट्रीम प्रोसेसिंग जल्दी लिख दिया, रुको, ये तो फॉरेन जीन प्रोडक्ट है। इसके थ्रू हम क्या कर रहे हैं, अपने फॉरेन जीन प्रोडक्ट को हमने क्या बोला, हमने ये बोला कि आपके आर डीएनए से आर प्रोटीन बनेगी, उस आर प्रोटीन को बेटा हम इस बायोरिएक्टर की मदद से हम ज्यादा मात्रा में अपना उत्पाद बना पाएंगे। और उसके बाद बेटा आता है आपका अनुप्रवाह संसाधन। अनुप्रवाह संसाधन है आपका लास्ट स्टेप, डाउनस्ट्रीम प्रोसेसिंग। अनुप्रवाह संसाधन में बेटा हम क्या करते हैं, यहाँ पर जो भी आपने प्रोटीन बनाया डाउनस्ट्रीम प्रोसेसिंग, इस प्रोटीन को पहले तो आप अलग करेंगे, ठीक है। जो भी आपका उत्पाद बना उस उत्पाद को पहले तो आप सेपरेट करेंगे और सेपरेट होने के बाद आप उसको प्यूरिफाई करेंगे, यानी कि आप उसको साफ करेंगे। तो यहाँ पर सेपरेशन एंड प्यूरिफिकेशन, जो भी आपका बेटा आ, उत्पाद बना उसको पहले तो आपने पृथक किया और पृथककरण के बाद आपने उसको साफ किया। प्यूरिफिकेशन की हिंदी क्या है? साफ। हिंदी में एक्चुअली इसको कुछ और बोलते हैं, ठीक है। उसको आपने बिल्कुल पृथक्करण और शोधन, thank you बेटा Sonam Patel, thank you so much बेटा। पृथक्करण करने के बाद आपने उसको सेपरेट कर दिया और साफ कर दिया, प्यूरिफाई कर दिया, शोधन कर दिया, ठीक है। प्रोटीन आपकी बिल्कुल साफ हो गई। इसके बाद बेटा क्या होगा, इसके बाद हम इसकी टेस्टिंग करते हैं। हम लिखेंगे क्वालिटी कंट्रोल टेस्टिंग, ठीक है। जो भी उत्पाद आपका बना उस उत्पाद को आपने अलग करके उसको साफ कर दिया। साफ करने के बाद हमने उसकी टेस्टिंग की। टेस्टिंग में हमने ये देखा कि ये कुछ नुकसान तो नहीं पहुंचाएगा, ठीक है। हमने उसके ट्रायल्स किए। उसके बाद हमने उसको क्या करते हैं, क्लिनिकल ट्रायल्स करते हैं। हम उसमें जो भी हमने उत्पाद बनाया, ज़्यादातर बेटा हम इससे वैक्सीन्स बनाते हैं, हम इससे मेडिसिन्स बनाते हैं, तो हम उनको क्या करते हैं, छोटे छोटे टेस्टिंग करते हैं। पहले हमने एक चूहे में डाल के देखा, फिर हमने दस चूहों में डाल के देखा, उनको कुछ नहीं हुआ। फिर हमने खरगोश में डाला, खरगोश को कुछ नहीं हुआ। हमने बंदरों में डाला, बंदरों को कुछ नहीं हुआ। तब जा करके हम उसको इंसान पे लाते हैं कि एक इंसान को लगा के देखते हैं। इंसान को एक को कुछ नहीं हुआ, फिर हम दस इंसानों में लगा के देखते हैं। अगर किसी में कुछ होता है तो हम उसको वहीं रोक करके उसमें क्या सही हम कर सकते हैं वो करते हैं। इसी बीच में हम बेटा उसमें कुछ प्रिजर्वेटिव्स भी ऐड करते हैं। प्रिजर्वेटिव्स मतलब उसको लंबे समय तक रखने के लिए, है ना। एक हमने बनाया कोई भी केमिकल, वो दो दिन में खराब हो गया। एक केमिकल हमने घर में हम एक चटनी बनाते हैं, चार दिन चल जाएगी ज़्यादा ज़्यादा फ्रिज में रख दो तो, है ना। एक हम मार्केट से शेजवान चटनी लाते हैं जो छः महीने चलती है, तो वो क्यों? क्योंकि बेटा इलेवेंथ भी होगी पूरी, एक बार ट्वेल्थ के कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स करा दूं जो बच्चे बहुत डिमांड कर रहे थे बायोटेक की, इसलिए देव अभी हमने इलेवेंथ रोका है, इसके बाद इलेवेंथ ही कराऊंगी। ये हो जाए आज और कल में बायोटेक हो जाएगी, नेक्स्ट वीक एवोल्यूशन और हेल्थ एंड डिजीज हो जाएगा, उसके बाद हम वापस से ट्वेल्थ में आ जाएंगे, ठीक है। यस, जिसको बात करनी है भैया इस चैप्टर मतलब इस वीडियो के, जब वीडियो खत्म हो जाएगा तो कमेंट्स में प्लीज मुझे बता दीजिएगा, आपकी जो भी डाउट्स है मैं वहाँ पे कमेंट्स में आपको आंसर कर दूंगी, है ना। फिर हम उसको लंबे समय तक जो भी हमने केमिकल बनाया उसको लंबे समय तक रखने के लिए हम उसमें कुछ प्रिजर्वेटिव्स ऐड करते हैं। अलग अलग जो भी हमने उत्पाद बनाए हैं उनके पृथक्करण का और उनके टेस्टिंग का और प्रिजर्वेटिव्स उसमें कौन सा ऐड होगा, वो लगभग अलग अलग प्रक्रियाएं होती हैं। क्लियर हो गया चैप्टर? अब बस मैं आपसे इतना कहूंगी, अब आप एक बार एनसीईआरटी रीड कर लेना, मेरा वीडियो चाहो तो एक और बार देख लेना, उसके बाद एनसीईआरटी रीड कर लेना, सब कुछ डन, ठीक है। एमटीजी लगा लेना, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगा लेना, कहीं भी मैम यहाँ <laughs> सेटिंग सेटिंग चल रहा है, क्या ही बोलूँ मैं उसके लिए, है जिसको पढ़ना है वो पढ़ रहा है, मैं देख रही हूँ कमेंट्स में। हाँ मैम मैं आपके घर के बाहर खड़ा हूँ, ठीक है, बेल बजाओ, हाँ ठीक है, डन है यहाँ तक, सबको समझ में आया पक्का? सेशन को लाइक कर दो जिस किसी ने नहीं किया है, ठीक है। कमेंट्स में मुझे बता देना अगर आपको कोई भी दिक्कत हो तो, ठीक है। आप लोग कमेंट्स में मुझे अपने प्रॉब्लम बताओ, मैं पूरी कोशिश करूंगी आपको उसका जवाब दूं। थैंक यू सो मच बेटा, thank you so much. And please NCERT पढ़ो और फिर एमटीजी लगाओ, पीवाईक्यूज लगाओ, डन है आपका, सब कुछ डन है, ठीक है। बात करनी है तो कमेंट्स में करो बेटा, मैं जवाब दूंगी, ठीक है। मेरी तरफ से ये चैप्टर डन है। कल बेटा बारह बजे क्लास होगी और उसमें हम इसके उपयोग वाला यानी कि नेक्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे, मुश्किल से दो घंटे में खत्म हो जाएगा, ठीक है, ढाई घंटा मान लो, आज की फिर भी तीन घंटे की हो गई, ठीक है। चलो ध्यान रखना बेटा अपना, हम मिलेंगे कल बारह बजे, तब तक प्लीज़ एनसीईआरटी पढ़ के रखना, हो सके तो अगला चैप्टर भी एक बार रीड कर लेना ताकि जब मैं पढ़ाऊँ तो बहुत टाइम बहुत अच्छे समझ में आ जाए। फर्स्ट टाइम क्लियर हुआ है, थैंक यू, ठीक है। चलो bye bye, take care, like कर दो सेशन को जिसने।